नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम SSC GD के जो टॉप 122 क्वेश्चंस हैं उसको करने वाले हैं। सबसे पहली चीज, कुछ चीजें मैं बेसिक सी बता दूं जो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जरूरी हैं, वो ये है कि इस वीडियो में हम कोई कट ऑफ नहीं, कट ऑफ को जिक्र नहीं करेंगे कि कट ऑफ कितनी जाएगी, ठीक है। सबसे पहले जो कट ऑफ देख के आए होंगे या मैंने कहीं डाला होगा कि कट ऑफ एनालिसिस से दूर रहो, उनके लिए ये है कि अगर आपने ये एग्जाम निकाल लिया है या आपको नंबर 170 आए, 150 आए, 160 आए, उससे कोई मतलब नहीं। हम ये वीडियो क्यों कर रहे हैं, ताकि आने वाला जो SSC CGL का एग्जाम है, ठीक है, या CHSL का एग्जाम है या CPO का एग्जाम है, उसके लिए जो आपके SSC के रिसेंट अच्छे प्रश्न है वो किए जाने जरूरी थे, इस वजह से कर रहे हैं, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, पहले प्रश्न पे आते हैं। इसका PDF मैंने Telegram Channel पर डाल दिया, Telegram Channel की लिंक डिस्क्रिप्शन में, हिंदी अंग्रेजी दोनों में मिल जाएगा, हिंदी में भी मिल जाएगा, अंग्रेजी में अलग अलग भी मिल जाएगा, तो आप जाके देख लेना, ठीक है। तो चलो पहले प्रश्न पे आ जाते हैं और शुरू करते हैं इसको, क्वेश्चंस को बजाना, बजाना इन the sense solve करना होता है। 122 प्रश्न है तो थोड़ा टाइम लेके ही करेंगे, घबराना नहीं है। जैसे देखो पहला प्रश्न क्या दिया गया, पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रहा। क्या दिया गया, कहा गया आपसे कि P ratio Q, यहाँ पे पहले हाईलाइट कर दे रहा हूं, आपको दिया गया कि P ratio Q बराबर एक रेशियो तीन है, P ratio Q बराबर एक रेशियो तीन है और R ratio S बराबर two P ratio three Q है। तो आपको बताना क्या है, P R ratio Q S की वैल्यू निकालनी है। देखो इस प्रश्न में कुछ भी नहीं है, बस आपको बस दो तीन चीजें पता होनी चाहिए। P ratio Q अगर आपको दिया गया है, आपको अगर P ratio Q दिया गया है यानी P ratio Q बराबर एक रेशियो तीन है, तो हम यहां से P को वन और Q को तीन मान सकते हैं, ठीक है। अगर P को एक मानेंगे, Q को तीन मानेंगे, तो R ratio S कितना दिया गया है, two P ratio three Q, यानी two into one ratio three into Q, यानी थ्री इंटू थ्री, यानी कि ये कितना हो जाएगा टू रेशियो नाइन, यानी आर रेशियो एस की वैल्यू टू रेशियो नाइन हो गई। यानी हम यहां से कह सकते हैं कि आर बराबर टू हो गया और एस के लिए अगर बात करें तो एस बराबर नाइन। बोलो क्लियर हो गया। अब आपसे क्या पूछा गया था, आपसे कहा गया था कि P R ratio Q S की वैल्यू बतानी है। पी की वैल्यू हमने कहा एक गुणे आर की वैल्यू हमने कहा दो रेशियो क्यू की वैल्यू हमने कहा तीन है और गुणे एस की वैल्यू नौ, यानी यहां से कितना हो गया दो रेशियो सत्ताईस आपका उत्तर। क्लियर हो गया, हमने पी क्यू की वैल्यू पुट करी, हमारा आंसर आ गया। क्लियर हो गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। कहा गया बारह हजार रुपए की मूलधन राशि पर दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज वार्षिक रुपए से संयोजित होता है तो तैंतालीस सौ बीस रुपए है। ये देखो वार्षिक रूप, ये देखो एक मिनट रुक जाओ, हाँ ये बारह हजार रुपए की मूल मूलधन राशि पे, बारह हजार रुपए की मूलधन राशि पे, बारह हजार रुपए की मूलधन राशि पे दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित होता है, उसी अवधि के लिए साधारण ब्याज से तैंतालीस सौ बीस रुपए अधिक है। आपको वार्षिक ब्याज की दर बतानी है। यानी आपको बेसिकली क्या दिया गया है, आपको दिया गया है दो वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर। आपको एक चीज बता दूं कि अगर मूलधन पी हो, अगर मूलधन पी हो और रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी पी क्या है, प्रिंसिपल।
ठीक है। और अगर यहां से rate of interest, rate of interest R हो, आर क्या हो, रेट ऑफ इंटरेस्ट हो, तो यहां से जो चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का दो साल का अंतर होता है। देखो आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि अगर एक साल के लिए कोई चीज संयोजित होता है तो एक साल के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज समान होता है अगर ब्याज वार्षिक लगता है, क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज जो होता है वो ब्याज पे ही ब्याज होता है, तो उसमें कुछ यूनिक नहीं होता। तो पहले साल के लिए, पहले साल के लिए ब्याज पे ब्याज मिलेगा नहीं, क्योंकि पहले साल एक ही ब्याज मिलेगा, तो इसी वजह से पहले साल के लिए कंपाउंड इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट एक ही होता है। अगर दो साल के लिए बात करें तो अगर प्रिंसिपल पी हो और रेट आर हो तो मैंने जैसा कि बताया कितना होता है, P into R by hundred का होल स्क्वायर। ये होता है C I minus S I for two years. यानी अगर दो साल के लिए C I minus S I निकालना है, पी प्रिंसिपल है, आर रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो कितना हो जाएगा P into R by hundred का होल स्क्वायर। यानी हम यहां से कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, P into R by hundred का होल स्क्वायर, यानी कि प्रिंसिपल कितना है बारह हजार गुणे आर बाई हंड्रेड का होल स्क्वायर। हमने कहा ठीक है, हंड्रेड का होल स्क्वायर करेंगे डबल जीरो, ये आर स्क्वायर हो जाएगा। ये बराबर हमें कितना दिया गया तैंतालीस सौ बीस, तैंतालीस सौ बीस, एक जीरो दो जीरो, एक जीरो दो जीरो, एक और जीरो से एक और जीरो कट गया। यानी हमने कहा यहाँ से वन पॉइंट टू, क्योंकि देखो यहाँ पे बारह बच रहा है, यहाँ पे दस बच रहा है, यानी one point two R square बराबर तैंतालीस सौ बीस हो गया। यानी हम यहाँ से आर स्क्वायर बराबर कह सकते हैं बारह तिया छत्तीस, बारह छह बहत्तर, छत्तीस सौ। आर स्क्वायर बराबर छत्तीस सौ हो गया, तो आर बराबर कितना हो गया साठ। आर क्या था, रेट ऑफ इंटरेस्ट, यानी कि रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो गया सिक्सटी परसेंट। क्लियर हो गया। तो आपको बस ये याद रखना कि P into R by hundred का होल स्क्वायर बराबर होता है दो साल के लिए compound interest minus simple interest. Clear हो गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न आपसे कहा गया कि एक व्यक्ति क्यू से एस तक 45 की चाल से जाता है। देखो प्रश्न में क्या दिया गया कि एक व्यक्ति है क्यू से एस तक 45 की चाल से जाता है और एक निश्चित चाल से, एक निश्चित चाल से एस से क्यू तक वापस आ जाता है। यदि उसकी औसत गति, औसत गति 36 किलोमीटर प्रति घंटे हो तो जाने और आने की, चूंकि जाने को आपको, जाने की चाल आपको पता है, तो आने की चाल आपसे पूछी गई है। आपको दिया क्या गया है, आपको दिया गया है जाते हुए चाल, आपको निकालना है आते हुए चाल, आपको एवरेज चाल। देखो अगर मैं कहूं कोई व्यक्ति है, कोई व्यक्ति है वो इस दूरी को तय करता है, मान लो ये दूरी एस है, इसको ए स्पीड से जाता है और बी स्पीड से वापस आता है, तो उसकी एवरेज स्पीड जो होती है यानी कि औसत चाल होती है, होती है two A B upon A plus B. ये क्यों होती है ये जान लेते हैं। देखो अगर मैं कहूँ एस दूरी गया तो एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है, अगर मैं कहूँ आपसे कोई पूछे कि एवरेज स्पीड क्या होता है तो आप कहेंगे एवरेज स्पीड बराबर होता है total distance upon total time. अगर मान लो एस को ए स्पीड, देखो ए गया और ए आया, यानी कि टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड कितनी है टू ए बटे टू एस, हमने इस, उसको क्या क्या माना था यहाँ पे टू एस कर लेना क्योंकि हमने दूरी को एस माना था, तो टू एस यहाँ पे टू एस बटे एस को ए से गया होगा तो कितना टाइम लगा होगा एस बटे, और एस को बी से वापस आया होगा तो एस बटे बी। अगर इसको सॉल्व करोगे तो टू एस बटे, देखो यहाँ एस कॉमन ले लो, one upon A plus one upon B यानी ए प्लस बी बटे ए बी।
तो यहाँ से एस एस कट गया, यानी ए बी ऊपर आ जाएगा तो two A B upon A plus B. यहाँ से ये फॉर्मूला बनता है, क्यों बनता है वो आपको पता चल गया। अब देखो हमें निकालना क्या था, हमें दिया गया एवरेज स्पीड, हमें एवरेज स्पीड दिया गया। अब एवरेज स्पीड का फॉर्मूला हमें पता है क्या होता है, two A B upon A plus B, ये फॉर्मूला लगाना है, दैट्स इट. देखो अब आपको इस फॉर्मूले का यूज करते हुए बताना एवरेज स्पीड कितनी दी गई है, आपसे कहा गया एवरेज स्पीड 36 है, तो आपने कहा 36 बराबर टू इंटू जाने की स्पीड 45, आने की स्पीड हमें नहीं पता, एक्स मान लेते हैं, बटे पैंतालीस प्लस एक्स। छत्तीस से काटो नौ पचे पैंतालीस, नौ चौको छत्तीस, यानी आपका यहाँ से हो गया चार इंटू पैंतालीस प्लस एक्स बराबर चार इंटू पैंतालीस प्लस एक्स बराबर दस एक्स, यानी इधर आएगा तो छह एक्स हो जाएगा, या हम ऐसे कहें कि चार से दस को काट दो, चार से इसको काटोगे तो टू पॉइंट फाइव एक्स बचेगा, यानी टू पॉइंट फाइव एक्स बराबर पैंतालीस प्लस एक्स, यानी हम कह सकते हैं यहाँ से वन पॉइंट फाइव एक्स बराबर पैंतालीस, यानी एक्स बराबर तीस। समझ में आ गया? यानी हमसे क्या कहा गया था, देखो हमने क्या कहा, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला, एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है, टू टाइम्स ऑफ जाने की स्पीड गुणे आने की स्पीड बटे दोनों का सम। तो हमने कहा टू टाइम्स ऑफ पैंतालीस गुणे एक्स बटे पैंतालीस धन एक्स बराबर छत्तीस, यहाँ से एक्स को सॉल्व कर लिया, तीस आपका आंसर आ गया। ये फॉर्मूला कहाँ से आता है ये समझ में आ गया? अगर मैं कहूँ ये फॉर्मूला आपको समझ में आया तो आप बताएंगे जी बिल्कुल आया, two A B upon A plus B क्यों होता है, यहाँ से हमने निकालना भी सीख लिया, क्लियर हो गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। कहा गया एक धन है जो सत्ताईस सौ एक साल में हो जाता है और दो साल में छत्तीस सौ पैंतालीस हो जाता है compound interest, same rate of interest पे। तो कहा गया what is annual rate of interest. देखो एक चीज आपको पता होगी, अगर मैं एक चीज आपको बताने आऊं तो आपको कहोगे पता है। अगर मैं कहूं कि जैसे मान लो कोई मूलधन रहा होगा पी, एक साल के बाद आर परसेंट इंटरेस्ट मिला होगा तो P into one plus R by hundred हो जाता है। यानी अगर एक साल के बाद, एक साल के बाद मैं कहूं अमाउंट कितना हो जाएगा तो आप कहेंगे P into one plus R by hundred, जहां पे पी मूलधन था शुरू में और आर रेट ऑफ इंटरेस्ट था, तो एक साल बाद इतना हो जाएगा। आपको पता है पहले साल के अंत में जो मूलधन होता है यानी कि ये अमाउंट, वो दूसरे साल के लिए प्रिंसिपल बन जाता है। चक्रवृद्धि ब्याज का यही नियम है कि पहले साल के लिए जो अमाउंट होता है वो दूसरे साल के लिए प्रिंसिपल बन जाता है, पता है ना। तो ऐसे हम कहें कि अगर एक साल के अंत में, एक साल के अंत में यानी आफ्टर वन ईयर्स अगर कोई चीज सत्ताईस सौ हो जाता है तो दूसरे साल के लिए जो दूसरे साल इंटरेस्ट किस पे मिलेगा, दूसरे साल के लिए हमारा मूलधन सत्ताईस सौ हो जाएगा। पहले साल के लिए जो मिश्रधन होगा वो दूसरे साल के लिए मूलधन बन जाता है। क्यों? क्योंकि ब्याज पे ब्याज मिलता है, तो जो मूलधन रहा होगा उस पर कुछ ब्याज मिला होगा। मान लो मूलधन पी रहा और ब्याज मिला, मान लो कि ब्याज को बी लिख दे, तो पी प्लस बी मिलके सत्ताईस सौ। और हमें पता है कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या होता है, प्रिंसिपल पे भी ब्याज मिलता है, ब्याज पे भी ब्याज मिलता है, यानी ओवरऑल पी प्लस बी पे ही तो ब्याज मिलना है अगले साल के लिए। यानी कि जो पहले साल का मिश्रधन है सत्ताईस सौ, वो दूसरे साल के लिए मूलधन बन जाएगा, यानी अगला जो ब्याज मिलेगा वो सत्ताईस सौ, यानी सत्ताईस सौ पे अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट आ रहा हो तो सत्ताईस सौ into one plus R by hundred ये दूसरे साल के लिए अमाउंट बनेगा, जो कि दिया गया छत्तीस सौ पैंतालीस। इसी को सॉल्व करना, क्लियर हो गया। तो यहाँ सत्ताईस सौ किससे कट रहा है, अट्ठारह से नौ से काट दो तो ये हो जाएगा तीन सौ, नौ से इसको काटोगे तो चार सौ पांच, तीन से काट दो, तीन से ये सौ हो गया, तीन से कटेगा तो कितना हो जाएगा एक सौ पैंतीस।
यानी हम कह सकते हैं यहाँ से one plus R by hundred बराबर एक सौ पैंतीस बटे सौ, यानी आर बराबर कितना हो जाएगा पैंतीस। सिंपल सी बात है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो गया पैंतीस परसेंट। बोलो क्लियर। आप कहेंगे इसको अगर ना करना हो तो कोई बात नहीं। देखो आपको पता है कि पहले साल के अंत में सत्ताईस सौ रुपये हमारा बना था और इस पे कुछ ब्याज मिला, इस पे कुछ ब्याज मिला और ये छत्तीस सौ पैंतालीस हो गया। कितना ब्याज मिला होगा तब ये छत्तीस सौ पैंतालीस हुआ होगा? आप कहेंगे नौ सौ पैंतालीस। सत्ताईस सौ को अगर छत्तीस सौ पैंतालीस होना है तो नौ सौ पैंतालीस का ब्याज लेना पड़ेगा, और नौ सौ पैंतालीस का अगर आपको ब्याज लेना है तो आप कहेंगे कितना परसेंट हो जाएगा, गुणे में यहाँ सौ लगा दो, गुणे में सौ लगा दो, गुणे में सौ लगा दो। अगर गुणे में सौ लगाओगे तो ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो कट जाएगा। सत्ताईस से काटोगे सत्ताईस या इक्यासी, सत्ताईस पंचे एक सौ पैंतीस। बोलो क्लियर हो गया। तो ऐसे भी निकाल सकते हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं। कहा गया तीन संख्याओं का जो औसत है यानी रेशियो ऑफ थ्री नंबर्स वो है तीन रेशियो पांच रेशियो सात। देखो ऐसे प्रश्नों को जब करना हो ना तो आपको क्या काम करना है, आप सीधे सीधे करा करो कि अगर पहली संख्या तीन हो, दूसरी संख्या पांच हो, तीसरी संख्या सात हो, तो इनके स्क्वायर का सम कितना हो जाएगा, तीन तीन नौ, पांच पच्चे पच्चीस और सात सत्ते उनचास। इन तीनों का सम दिया गया है यानी उनचास और ये चौंतीस कितना हो जाएगा, उनचास और चौंतीस तिरासी, यानी तिरासी आपको दिया गया तेरह सौ अट्ठाईस। तो आपको सबसे बड़ी संख्या का मान बताना है। सबसे बड़ी संख्या क्या है, सबसे बड़ी संख्या यानी अब देखो तिरासी बराबर तेरह सौ अट्ठाईस दिया गया। गलती कहाँ करते हैं, हम कहते हैं तिरासी बराबर तेरह सौ अट्ठाईस, हम कह देते हैं तिरासी बराबर तेरह सौ अट्ठाईस तो सात बराबर कितना हो। आपको पता है स्क्वायर हुआ है, यानी अगर हमारी नंबर, अगर हमारी नंबर थ्री ना होके थ्री ये रही हो, अगर हमारी नंबर थ्री ना होके थ्री ये रही हो, पांच ना होके पांच ये रही हो, सात ना होके सात ये रही हो, तो ये नाइन ए स्क्वायर बना होगा, ये पच्चीस ए स्क्वायर बना होगा और ये उनचास ए स्क्वायर बना, यानी आपका तिरासी ए स्क्वायर की वैल्यू तेरह सौ अट्ठाईस आई। तो आपको इसी को सॉल्व करना है। यहाँ से ए स्क्वायर कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा सोलह। कैसे, सोलह होगा कि नहीं होगा, ए स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, सोलह तीन अड़तालीस और सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, चार एक सौ बत्तीस। तो यहाँ से ए स्क्वायर बराबर सोलह हो गया, यानी यहाँ से ए बराबर हो जाएगा चार। ए बराबर अगर चार हो गया तो आपसे सबसे बड़ी संख्या की वैल्यू पूछी गई थी, यानी किसकी वैल्यू पूछी गई थी, सात है। अगर ए बराबर चार है तो सात ए बराबर। <laughs> क्लियर हो गया। देखो मैं चाय पी लेता हूं, तब तक आप ये प्रश्न करो। कहा गया सत्ताईस लड़कों के एक समूह की औसत आयु सत्ताईस वर्ष है। देखिएगा प्रश्न को, बस ठीक है। कहा गया average age of group of सत्ताईस बॉयज इन सत्ताईस ईयर, ये बॉय हैविंग बीस ईयर्स लीव्स द ग्रुप, यानी ये क्या करता है, छोड़ देता है। एक नया लड़का ज्वाइन करता है इसकी जगह, यानी बीस वाला निकल गया, एक नया लड़का आया और नया लड़का के आने से एवरेज जो आयु थी वो एक साल से बढ़ गई। तो आपको नए बच्चे की आयु बतानी। देखो आपको पता है कि सत्ताईस वर्ष उनकी एवरेज आयु, अगर मान लो बीस वर्ष वाला लड़का जाता है, ठीक है, बीस वर्ष वाला लड़का जाता है और कोई लड़का नया आ जाता है, कितने लोग थे पहले ये बताओ, सत्ताईस लोग थे, कोई एक गया और कोई एक आया, तो इससे कोई फर्क पड़ेगा नहीं, यानी लोग तो अभी भी सत्ताईस रहेंगे। बोलो क्लियर है।
आपसे कहा गया कितने वर्ष वाला गया, यानी 27 में से 20 वर्ष वाला गया और कोई एक मान लो एम एज वाला आया। इससे क्या होता है, सबका आयु एक एक वर्ष बढ़ जाता है। कितने लोगों का, हम कह सकते हैं कि जो अगर 20 वाला व्यक्ति है जो गया, उसके जाने के बाद नए बच्चे के आने के बाद हमें पता है कि 20 वाला गया, हमने कहा जाओ, नया आया, हमने कहा आओ, और उसके बाद हमारा औसत कितने लोगों का, 27 लोगों का औसत कितने से बढ़ जाता है, एक से। यानी जो नया वाला है वो कितना ज्यादा लेके आता है, उन कितना ज्यादा लेके आता है। आपने कहा कि देखो कितना ज्यादा लेके आता है, उसके आने से 27 वर्ष टोटल आयु बढ़ जाती है। उसके आने से जो पहले आयु थी टोटल वो 27 बढ़ जाती है, तभी तो सबके हिस्से में एक एक बढ़ा, यानी एवरेज तभी तो बढ़ा। यानी कि जो गया उससे 27 ज्यादा रहा होगा तभी, यानी 20 को 20 ने बैलेंस कर दिया और 27 वर्ष वो नया लेके आया, यानी सबके हिस्से में एक एक बढ़ा दिया, यानी उसने टोटल आयु कितनी अटेन करी। हमने देखो यहाँ पे समझो, हमने कहा 20 वाला गया और नया के आने से 27 लोगों की आयु एक एक से बढ़ जाती है। कितने कितने से बढ़ जाती है, अब देखो औसत एक वर्ष बढ़ जाता है, यानी 27 लोगों पे एक एक वर्ष बढ़ाता है, यानी कि वो ओवरऑल 27 ईयर्स ज्यादा लेके आता है। यानी वो ओवरऑल कितनी आयु लेके आता है, 20 को बैलेंस करने के लिए 20 लाया और 27 सबका एवरेज एक एक बढ़ाने के लिए 27 लेके आया, यानी कि वो नई आयु जो नया बच्चा ज्वाइन करता है उसकी आयु कितनी है, 47 वर्ष। इसको बच्चा मैं मान रहा हूँ। समझ में आया? अगर ऐसे नहीं समझ आ रहा है मेरे भाई तो नई मेथड देख लो। नई मेथड क्या कहती है, नई मेथड क्या कहती है कि देखो 27 लोगों की औसत आयु 27 वर्ष थी, यानी कि इनकी टोटल आयु हो गई 27 का स्क्वायर, ठीक है। इसमें से 20 वाला निकला और कोई एक आ गया। अब 27 लोगों की औसत आयु अगर एक बढ़ जाती है, यानी कि 27 लोगों की अब औसत आयु 28 हो गई, ये तो हुई। अब इसी को x के लिए निकालना है, यानी आपने कहा x minus बीस बराबर सत्ताईस गुणे अट्ठाईस और माइनस सत्ताईस गुणे सत्ताईस। यहाँ पे सत्ताईस कॉमन ले लो, सत्ताईस कॉमन लोगे तो क्या बचेगा, सत्ताईस कॉमन लोगे तो ये कितना बचेगा, अट्ठाईस माइनस सत्ताईस यानी कि एक, सत्ताईस गुणे एक सत्ताईस, एक्स माइनस बीस बराबर सत्ताईस, तो यहाँ से एक्स बराबर कितना हो जाएगा, बीस प्लस सत्ताईस यानी कि सैंतालीस ईयर्स। क्लियर हो गया, ये सब समझ में आ गया। मेथड कई सारी समझ सकते हो। देखो कहा गया ए रेशियो बी बराबर बारह रेशियो पांच। देखो इस प्रश्न को थोड़ा मोटे मार्कर से करूंगा। आपको क्या दिया गया इस प्रश्न को हिंदी में आप कोई ना रोने लग जाना कि ए रेशियो बी दिया गया, बी रेशियो सी दिया गया, सी रेशियो डी दिया गया, तो आपको ए रेशियो सी निकाल। देखो हम ऐसे भी कर सकते हैं कि तुलनात्मक भी कर सकते हैं, अगर तुलनात्मक नहीं करना चाहते तो अपने पास मेथड तो है ही। क्या कहती है मेथड कि देखो हमने ये वाला उठाया, ठीक है, ए रेशियो बी आपको दिया गया, बी रेशियो सी दिया गया, यानी ए बी सी और सी के बाद डी दिया गया। ए रेशियो बी कितना दिया गया, बारह और पांच, बी रेशियो सी कितना दिया गया, पंद्रह और सोलह, सोलह, ठीक है, और सी रेशियो डी कितना दिया गया, चार रेशियो सात। देखो आपको देखो क्या कॉमन आ रहा है, ए रेशियो बी में ये बी कॉमन आ गया, A ratio B, B ratio C और C ratio B ratio C और सी रेशियो डी में सी कॉमन आता है। आप क्या काम करो, आप वैसे भी कर सकते हो, लेकिन पहले, अच्छा पहले ये देख लो, तो पांच अगर पंद्रह हो जाए और चार सोलह हो जाए तो हमारा रेशियो निकल जाएगा। तो पांच को पंद्रह बनाने के लिए तीन से मल्टीप्लाई कर दो और चार को सोलह बनाने के लिए चार से मल्टीप्लाई कर दो, यानी हमारा ओवरऑल कितना हो गया, ए की जगह पे कितना हो गया बारह गुणे तीन, यानी हम यहाँ लिखते हैं ए बी सी डी। ए की जगह पे कितना हो गया छत्तीस, बी की जगह पे कितना हो गया पांच तिया पंद्रह, सी की जगह पे कितना हो गया सोलह और डी की जगह पे कितना हो गया सात चौको आठ, यानी ये रेशियो हो गया। अब आपसे ए रेशियो सी पूछा गया था, सोलह रेशियो छत्तीस रेशियो सोलह, तो चार नौ आई छत्तीस, चार चौको सोलह। एक तो ये मेथड हो गई, ये मैंने तुलनात्मक कर लिया, तुलनात्मक नहीं करना है। देखो देखो आपने क्या लिखना है, ए आपने लिखना है बी, आपने लिखना है सी, आपने लिखना है डी। ए के ए और बी का रेशियो बारह रेशियो पांच, हमने लिख दिया बारह रेशियो पांच। ये बी और सी का रेशियो पंद्रह रेशियो सोलह, पंद्रह रेशियो सोलह लिख दिया, और सी और डी का चार रेशियो सात। तो खाली स्थान जितने हैं उनको मार्क कर लो, ये खाली स्थान। आपको पता है आपके आसपास जमीन रहती है तो कौन कब्जा करता है, आप कब्जा करते हो नहीं करते हो? तो अगर पांच के आसपास जमीन है तो कौन कब्जा करेगा, पांच। सोलह के आसपास जमीन है सोलह, यहाँ पे चार के आसपास है चार कब्जा करेगा, और पंद्रह के आसपास पंद्रह। अब इनका खड़ा गुणा करना होता है, मतलब खड़ा गुणा मतलब बारह गुणे पंद्रह गुणे चार, पांच गुणे पंद्रह गुणे चार, पांच गुणे सोलह गुणे चार, पांच। अब यहाँ से आप एक, एक चीज देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे कुछ कटने वाली चीजें हैं। देखो गुणे में, सब में गुणे में पांच आ रहा है तो पांच पांच हटा दो हर जगह, पांच तीन आठ। और कुछ आ रहा है, आपने कहा क्या चार, देखो चार हर जगह आ गए तो चार को काट देते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं, चार को काटो, चार यहाँ हटाया, चार यहाँ हटाया, चार यहाँ हटाया और चार चौको सोलह हो गया। ठीक है, बस आपका काम हो गया, लिख दो फटाफट। यानी आपका कितना हो गया बारह तिया छत्तीस, खड़ा गुणा करना है पंद्रह सोलह और सात चौको अट्ठाईस। अब इन दोनों का रेशियो पूछा गया था छत्तीस सोलह, चार नौ आई छत्तीस, चार चौको सोलह, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया। कुछ लोग कह रहे थे धीरे पढ़ाओ, मैं कहा देखो भाई इससे धीरे क्या ही हो सकता है। ठीक है, सर्टेन सम ऑफ मनी है, यानी कुछ धन है जो डबल हो जाता है नौ साल पांच महीने में। डबल हो जाता है किसका, एक, एक बार यहाँ देख, डबल हो जाता है किसका, खुद का, नौ साल पांच महीने में सिंपल इंटरेस्ट पे, तो आपको एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना। देखो कोई चीज अगर दुगुना हो रहा है तो इसका मतलब वो सौ से बढ़ के दो सौ हुआ होगा, दुगने का मतलब यही तो हुआ, यानी सौ से दो सौ हुआ, यानी कि वो कितना बढ़ा सौ, यानी सौ पे सौ बढ़ना यानी सौ परसेंट बढ़ा। सौ परसेंट कितने साल में बढ़ता है, नौ ईयर पांच महीने। नौ साल पांच महीने को नौ पॉइंट पांच ना लिख देना, ये लिखा है नौ सही पांच बटे बारह वर्षों में, यानी सौ परसेंट नौ सही पांच बटे बारह वर्षों में बढ़ता है। कोई चीज नौ सही पांच बटे बारह वर्षों में सौ परसेंट बढ़ रहा है, नौ सही बारह बटे पांच कितना हो गया भैया, आप कहेंगे बारह नौ एक सौ आठ और पांच एक सौ तेरह बटे बारह, एक सौ तेरह बटे बारह वर्षों में सौ परसेंट बढ़ता है, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा सौ बटे एक वर्ष में जितना बढ़ता है उसी को तो कहते हैं कि देखो अगर आपसे पूछा जाए बारह नौ एक सौ आठ होता है, और पाँच एक सौ तेरह, एक सौ तेरह बटे बारह, ठीक है, हाँ ठीक है। तो आपसे निकालने का कहा गया था कितना, हाँ अगर एक सौ तेरह बटे बारह वर्षों में सौ परसेंट होता है, यानी एक वर्ष में कितना हो जाएगा, एक वर्ष में जो बढ़ेगा वही रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, यानी एक वर्ष में कितना परसेंट इंक्रीमेंट। तो आपने कहा सौ बटे एक सौ तेरह बटे बारह, तो बारह ऊपर चला जाएगा, यानी ये लिखा बारह सौ बटे एक सौ तेरह। अब आप देखो अगर हम कहें इसमें टेबल पढ़ें तो ये एक सौ तेरह एक कम एक सौ तेरह बचेगा कितना, सात और जीरो सत्तर, सत्तर के लिए कुछ जाएगा नहीं तो जीरो बढ़ाएंगे, ठीक है, और एक सौ तेरह छक्के समथिंग हो जाएगा छह सौ अठहत्तर, बाईस बचेगा एक सौ तेरह इक्यानवे, यानी कि दस दशमलव छह एक परसेंट हो जाएगा। क्लियर हो गया, क्योंकि एक जीरो भी बढ़ाना पड़ेगा, ये मैंने पॉइंट गलती से लगा दिया। हमने कहा एक सौ तेरह एक कम एक सौ तेरह, क्योंकि तीन डिजिट ले रहे हैं ना एक साथ, तो एक सौ तेरह एक कम एक सौ तेरह, ऐसे डिवाइड करके दिखा देता हूँ भैया, नहीं तो आप कहो कि क्या कर दिया। एक सौ तेरह एक कम एक सौ तेरह बचा सात, ठीक है, ये जीरो उठाया, ये जीरो, क्योंकि ये देखो तीन डिजिट ले लिया था ना, तो यहाँ जीरो लग जाएगा, फिर पॉइंट लगाएंगे, फिर जीरो बढ़ेगा, छह बार जाएगा तो ये अपना छह सौ अठहत्तर हो जाएगा, बाईस बचेगा दो सौ बीस होगा, एक सौ तेरह एक एक सौ तेरह दूना भी ले सकते हो, तो दस दशमलव छह एक के करीब आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया। देखो ये प्रश्न रिश्तेदारी का है, कहा गया ए ने कोई ए ने कोई साइकिल बी को बेची तीस परसेंट प्रॉफिट पे, बी ने सी को बेची दस परसेंट प्रॉफिट पे, और सी ने बारह सौ सतासी रुपए पे किए, इतना आपसे कहा गया। देखो इस प्रश्न को अगर मैं थोड़ा सा ध्यान से करवाऊं, हम तीन लोगों की बात हुई, ए, बी भाई साहब और सी भाई साहब। ए ने कोई साइकिल बी को तीस परसेंट लाभ पे बेची, कितने परसेंट पे, तीस परसेंट लाभ। बी ने सी को दस परसेंट लाभ पे बेची, दस परसेंट, यानी इस वस्तु का जो भी वस्तु रही होगी उसका दाम पहले तीस परसेंट बढ़ा और फिर दस परसेंट बढ़ा, यानी रिजल्टेंट कितना बढ़ा, रिजल्टेंट कितना बढ़ा तीस, कोई ऐसे भूल जाओ, देखो हम कहते हैं अगर ये तीस बढ़ा पहले, देखो कोई चीज थी तीस परसेंट पहले बढ़ा, कोई चीज थी वो पहले कितने परसेंट बढ़ी, तीस परसेंट, तो यानी कि अगर कोई चीज ए के लिए लागत मूल्य यानी ए का क्रय मूल्य ए रहा हो तो तीस परसेंट बढ़ने का मतलब कि दस से तेरह हुआ होगा, और उसके बाद बी ने इसको दस परसेंट बढ़ा दिया यानी दस रहा होगा तो ग्यारह, यानी बी के लिए क्रय मूल्य इतना और बी के लिए विक्रय मूल्य इतना, और ये बराबर आपका कितना दिया गया है, कितना दिया गया है, तेरह सौ सत्तासी, बारह सौ सत्तासी। इसको देखो ये सही करना पड़ेगा पीडीएफ में, मैंने एडिट करते टाइम जब कॉपी पेस्ट किया तो हिंदी में ट्रांसलेट करते टाइम यहाँ पे हिंदी में कर लेना, एक साइकिल को बी तीस परसेंट लाभ पे बेचता है, बी से दस परसेंट, और सी कितने रुपए का भुगतान करता है यहाँ पे बारह सौ सतासी कर लेना पीडीएफ में, ठीक, सी बारह सौ सतासी का भुगतान करता है। तो आपको कहा गया देखो बी के लिए क्रय मूल्य इतना हो गया, ए के लिए क्रय मूल्य हमने ए माना, बी के लिए क्रय मूल्य इसका तीस परसेंट ज्यादा, और फिर सी के लिए क्रय मूल्य इतना ग्यारह बटे तो सॉल्व कर लो, तेरह से कटोगे तेरह नौ एक सौ सत्रह, तेरह नौ एक सौ सत्रह, ग्यारह से कटेगा ग्यारह नौ नौ में सौ का गुणा यानी नौ सौ। क्लियर हो गया। आप ऐसे भी कर सकते थे या फिर ऐसे कह सकते थे कि तीस परसेंट और दस परसेंट का, तीस परसेंट और दस परसेंट का सक्सेसिव कितना हो जाएगा, तीस प्लस दस प्लस तीस गुणे दस बटे सौ यानी कि तीन, यानी तैंतालीस परसेंट। तो तैंतालीस परसेंट अगर कोई चीज बढ़ गई यानी एक सौ तैंतालीस परसेंट आपको दिया गया था बारह सौ सतासी, यानी यहाँ से एक परसेंट बराबर नौ आ जाएगा, एक परसेंट बराबर नौ, तो हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा नौ सौ। क्लियर, ऐसे भी कर सकते थे। देखो एक मिनट यार, इसको मोटा थोड़ा करते हैं ना। देखिएगा क्या कहा गया, कहा गया कि हजार रुपए पे दो वर्ष के लिए प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से संयोजित है। यहाँ पे दो चीजों पे फोकस करना है। पहले देखो हजार रुपए मूलधन दिया गया, ठीक है, दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज की बात की गई, अर्धवार्षिक रूप से यानी हाफ ईयरली लगता है, तो जो ब्याज मिलता है वो चार सौ चौसठ रुपए दस पैसे है। तो आपको वार्षिक ब्याज दर निकालनी है। देखो आपको एक फॉर्मूला पता है कि principal into one plus rate by hundred का होल स्क्वायर या whole power n, whole power n बराबर होता है अमाउंट, ठीक है। यानी हम यहाँ से कह सकते हैं principal into one plus rate by hundred के पावर एन बराबर, ओ सॉरी यहाँ प्रिंसिपल को हटा देते हैं, ठीक है। यानी हम कह सकते हैं कि one plus R by hundred के power n, one plus R by hundred के पावर एन बराबर हो जाएगा ए बाई पी, ठीक है। अगर आपको रेट निकालना है तो इस फॉर्मूले का यूज करना है। हमने कहा एक बात बताओ कि हजार रुपए थे, अभी चार सौ चौसठ रुपए का ब्याज मिलने के बाद वो कितना हो गए, एक चार छह चार रुपए दस पैसे। यानी ए की वैल्यू पता है हमें, पता है पी की वैल्यू, तो यहाँ पे हम वैल्यू पुट कर देते हैं। आपको दो साल दिया गया है, दो साल में कितने छमाही होंगे, चार, यानी कि एन बराबर चार दिया गया। एन कभी वर्ष नहीं होता, आप लोग कंफ्यूज हो जाते हो कि एन कितने वर्षों में कहा गया, नहीं वर्षों की बात नहीं होती, कितने टर्म्स में ब्याज मिला उसकी बात होती है। टर्म्स होते हैं कि यानी कितने छमाही आएंगे दो साल में, वो होता है। यानी one plus R by hundred के पावर चार दिया गया, एन बराबर चार है, तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि one plus R by hundred के power four is equal to amount कितना हुआ है, एक चार छः चार पॉइंट एक पॉइंट भूल जाओ और नीचे एक जीरो बढ़ा दो, ठीक है, ये क्लियर हो गया। अब आप देखो चौदह छह सौ इकतालीस किसके पावर चार, आपको पता है चौदह छह सौ इकतालीस एक सौ इक्कीस का स्क्वायर, एक सौ इक्कीस का स्क्वायर यानी कि ग्यारह के पावर चार, तो यहाँ चार जीरो है तो दस के पावर चार, यानी लिखा ग्यारह बटे दस के पावर चार, यानी one plus R by hundred के पावर चार बराबर ग्यारह बटे दस के पावर चार, यानी हम कह सकते हैं one plus R by hundred बराबर ग्यारह बटे दस, यानी कि यहाँ से आर बाई हंड्रेड बराबर एक बटे दस, यानी आर बराबर दस परसेंट। ये जो आया है ये कैसा आया, अर्धवार्षिक, यानी ब्याज की दर जो आई है आर बराबर दस, यानी आर बराबर जो दस आया है आपका मेरे मालिक, या सॉरी एक मिनट, जो आर बराबर दस आया है ना, एक मिनट यार, हाँ ये जो आर बराबर दस आया है ना आपका, आर बराबर दस जो आया है ये क्या है आपका, आर बराबर दस क्या है, ये अर्धवार्षिक है। क्या है, आर बराबर दस जो है ये वार्षिक ना होके यहाँ पे देखो ये अर्धवार्षिक है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपसे पूछा गया था, तो यहाँ से रेट ऑफ इंटरेस्ट बराबर आपका हो जाएगा टू इंटू टेन, यानी कि वार्षिक यहाँ पे हम लिख देते हैं कि ईयरली रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा टू इंटू टेन, यानी कि ट्वेंटी परसेंट। तो आपका आंसर ट्वेंटी परसेंट। अब देखो अगर हमें ये सॉल्व ना करना होता, अब देखो एग्जाम में तो आपको दिख गया कि ये ग्यारह के पावर फोर है और ये दस के पावर फोर है, यानी कि one plus R by hundred की वैल्यू सीधे ग्यारह बटे दस हो जाएगी, यानी आर, आर बाई हंड्रेड एक बटे दस, आर बराबर दस परसेंट, तो वार्षिक बीस परसेंट। ये तो प्रैक्टिस, प्रैक्टिस के साथ आ जाएगा। देखो अगर हमें ऑप्शन से करना होता तो कैसे करते, देखो मैं थोड़ी देर के लिए आपको ऑप्शन से सिखा। देखो आपको पता है कि अगर सिंपल इंटरेस्ट की दर भी पच्चीस परसेंट होती तो दो साल में, छमाही छोड़ो, छमाही पे जितनी ज्यादा टर्म्स बढ़ते जाएंगे उतना ज्यादा ब्याज बढ़ता जाएगा। अगर मेरे को सिंपल इंटरेस्ट होता पच्चीस परसेंट की वार्षिक ब्याज दर होती तो दो साल में पचास परसेंट मिलती, जबकि हमें मिला कितना है, देखो केवल छियालीस परसेंट मिला, तो ये तो हो ही नहीं सकता। दूसरे ऑप्शन पे आते हैं तीस परसेंट, तीस होता अगर सिंपल इंटरेस्ट भी होता तो साठ परसेंट मिलता, हमें छियालीस, ये भी नहीं हो सकता। पैंतीस की अगर हम बात करें तो पैंतीस दूना सत्तर, सत्तर परसेंट होता है, ये भी नहीं, हमें छियालीस परसेंट तक। अगर बीस देखें तो बीस दूना चालीस और चार चौवालीस परसेंट के करीब अगर वार्षिक लगता तो भी, मीन्स यही सबसे करीब आंसर था, तो ये आपको मार्क कर देना था, दैट्स इट, क्लियर. अगला प्रश्न देखो, प्रॉफिट एंड लॉस का प्रश्न, ठीक है, कुछ भी देखना नहीं है इसमें। कहा गया एक कुर्सी का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से दस प्रतिशत अधिक है, एक कुर्सी का क्रय मूल्य उसके अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से दस परसेंट अधिक है, सीधे लिख दो। अगर किसी का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से दस परसेंट अधिक है, ठीक है, यानी कि हमने लिखा अंकित मूल्य मार्केट प्राइस बराबर सीपी से दस परसेंट ज्यादा, यानी सीपी का ग्यारह बटे दस है, ठीक है। कहा गया ग्यारह रुपए की छूट देने के बाद कुर्सी को एक सौ बत्तीस रुपए में बेचा जाता है, यह है डिस्काउंट, ये क्या है डिस्काउंट, ये क्या है सेलिंग प्राइस। आपको पता है डिस्काउंट प्लस सेलिंग प्राइस बराबर होता है मार्केट प्राइस, यानी मार्केट प्राइस बराबर कितना हो जाएगा, मार्केट प्राइस या मार्केट प्राइस तो हो जाएगा ग्यारह प्लस एक सौ बत्तीस, यानी कि मार्केट प्राइस यहाँ से हमारा आ जाएगा एक सौ तैंतालीस। और मार्केट प्राइस जो है वो सीपी का ग्यारह बटे दस है, यानी कि सीपी का ग्यारह बटे दस एक सौ तैंतालीस है, ग्यारह से कटेगा तेरह, यानी यहाँ से हमारा सीपी बराबर हो जाएगा सीपी बटे दस बराबर तेरह, सीपी बराबर एक सौ तीस, यानी कि कॉस्ट प्राइस एक सौ तीस हो। अब कोई चीज कॉस्ट प्राइस एक सौ तीस है, बेची कितने में गई है एक सौ बत्तीस में, एक सौ तीस वाली चीज एक सौ बत्तीस में बेची गई, यानी कितने का प्रॉफिट दो का, तो दो एक सौ तीस का कितना परसेंट है, आप कहेंगे दो सौ बटे एक सौ तीस, ये कटेगा तेरह एक नम तेरह और ये सात सत्तर, तेरह पच्चीस पैंसठ, one point five three percent के करीब आपका प्रॉफिट हो जाएगा। सिंपल सी बात, ठीक है। इधर कहाँ चला गया प्रश्न, कहाँ चला गया प्रश्न, ये देखो, हम्म ये देखो अगले प्रश्न में कहा गया, क्वेश्चन नंबर बारह पे हम आ चुके हैं। कहा गया एस वन एक कार्य को सोलह दिन में कर सकता है, एस टू उसी कार्य को अस्सी दिन में कर सकता है, एस थ्री के सहायता से वो छह दिनों में पूरा करते हैं, तो एस थ्री अकेले कितने दिन में कर देगा। आपको दिया गया एस वन, आपको कौन दिया गया एस वन, आपको कौन दिया गया एस वन, एस वन कर सकते हैं सोलह दिन में, ठीक है, एस टू कर सकते हैं अस्सी दिन में, ठीक है, और एस वन एस टू और एस थ्री तीनों मिलके करें तो ये कितने दिन में करते हैं, छह दिन। मैंने हमेशा आपको बताया है कि जो दिन दिए रहे हैं सोलह, छह और आठ, इनका ले लिया करो एलसीएम। इनका एलसीएम लोगे तो सोलह और अस्सी का एलसीएम तो सीधे अस्सी हो जाएगा, और अस्सी और छह में दो कॉमन आ रहा है तो अस्सी तिया दो सौ चालीस, यही आपका एलसीएम हो जाएगा। यानी कि दो सौ चालीस जो आया यही एलसीएम हो गया। एलसीएम को ही टोटल वर्क मान लो, यानी टोटल वर्क बराबर दो सौ चालीस। अब देखो मैं कलर चेंज करता हूँ, कलर ब्लैक कर ले रहा हूँ, ठीक है। अगर एस एस वन सोलह दिन में दो सौ चालीस करता है यानी एक दिन में ये पंद्रह करता होगा, एस टू अस्सी दिन में दो सौ चालीस यानी एक दिन में तीन करता होगा, और S one S two S three छह दिन में दो सौ चालीस करते हैं यानी एक दिन में चालीस। आपको S one plus S two पता है कितना है, पंद्रह और तीन अट्ठारह, तो एस थ्री कितना हो जाएगा, अट्ठारह प्लस कितना चालीस, यानी एस थ्री बाईस हो गया। अब बाईस यूनिट ये पर डे करता है, दो सौ चालीस को कह रहा है अकेले करना है तो कितना दिन लगेगा, दो सौ चालीस बटे बाईस, यानी हम कह सकते हैं एक सौ बीस बटे ग्यारह। क्लियर हो गया। अगला प्रश्न देखो, तेरहवें प्रश्न पे आ चुके हैं। तेरहवें प्रश्न में कुछ खास नहीं दिया गया, p माइनस क्यू बराबर नौ दिया गया, p square plus Q square. देखो मैंने ये प्रश्न क्यों लिया, पी क्यू की वैल्यू अगर मैं p माइनस क्यू का होल स्क्वायर करूं तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, p square plus Q square minus two P Q, ये बराबर मिलेगा इक्यासी। हमें p square plus Q square की वैल्यू एक सौ सत्ताईस पता है, यानी एक सौ सत्ताईस माइनस टू पी क्यू। बस मैं आपको ये फॉर्मूला रिवाइज करवाने के लिए करवा रहा हूँ, यानी टू पी क्यू बराबर एक सौ सत्ताईस माइनस इक्यासी यानी कि छियालीस, यानी पी क्यू बराबर कितना हो जाएगा तेईस। ठीक है, तो वैल्यू वैल्यू पुटिंग पे ना जाना, आप सीधे सीधे ऑप्शन निकाल सकते हो। ठीक है, अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न शायद इधर कहीं कोने में घुस गया है, कहाँ चला गया भाई, ये देखो, यही सबसे बड़ी दिक्कत होती है कॉपी पेस्ट। दिनेश अकेले एक काम को छियानवे घंटों में पूरा कर सकता है। ठीक है, दिनेश कितने घंटों में पूरा कर सकता है, छियानवे। हमने लिख लिया दिनेश कितने घंटों में पूरा कर सकता है, छियानवे घंटे। दिनेश और राहुल, दिनेश और राहुल मिल जाए तो अड़तालीस घंटे में कर सकते हैं। अगर राहुल और तरुण, राहुल और तरुण मिलकर सोलह घंटे में कर सकते हैं, तो तरुण अकेले कितने दिन। मैंने आपको क्या बताया मेरे भाई कि जो दिन दिए गए हैं यानी छियानवे, अड़तालीस और सोलह, तीनों का ले लो एलसीएम। क्या लेना है, एलसीएम। अगर हम छियानवे, अड़तालीस, सोलह का एलसीएम लेंगे तो छियानवे, इसको मान लेंगे छियानवे यूनिट टोटल कार्य था। अगर छियानवे यूनिट टोटल कार्य था तो एक दिन में एक, अड़तालीस दिन में दो, पर डे करते हुए तो छियानवे करेंगे, सोलह अगर था तो छह एक दिन में। हमसे कहा गया in how many hours can Tarun अकेले काम कर सकता है, तरुण अकेले कितने दिन। देखो आपको पता है कि दिनेश, आपको पता है कि देखो दिनेश करता है एक यूनिट, और दिनेश और ये जो भी राहुल है ये मिलके दो यूनिट करते हैं, यानी राहुल कितना करता है, दिनेश एक यूनिट और दिनेश राहुल मिलके दो यूनिट, यानी राहुल एक यूनिट। अब राहुल का हमें पता चल गया एक यूनिट, राहुल प्लस तरुण छह यूनिट करते हैं, राहुल जिसमें से एक यूनिट करता है तो तरुण कितना करता है, पांच यूनिट। ये तरुण एक दिन में करता है पांच यूनिट। अब अगर छियानवे यूनिट करना है तो कितना टाइम लगेगा, छियानवे बटे पांच, यानी उन्नीस पॉइंट दो आवर्स लगेंगे। क्लियर हो गया। अगले प्रश्न पे आते हैं।
फोर टी बराबर फाइव यू, ये मैंने क्यों प्रश्न उठाया, इस वजह से उठाया कि फोर टी बराबर फाइव यू दिया गया है। तो यहां से ये जो प्रश्न पूछा गया था ना, ये थोड़ा यूनिक सा दिखा मुझे, इसी वजह से उठा लिया, बाकी इस प्रश्न में कुछ नहीं था। तो अगर ऐसा कुछ दिया जाए तो टी की वैल्यू जो यू के साथ लिखा है और यू की वैल्यू जो टी के साथ लिखा है, यानी आपका टी बराबर पांच हो गया और एस बराबर, और सॉरी टी बराबर पांच हो गया और यू बराबर चार हो गया। तो टी प्लस यू यानी कि पांच प्लस चार बटे टी की वैल्यू कितनी है, ये देखो नौ बटे पांच आपका उत्तर हो जाएगा। क्लियर। देखो ये प्रश्न देखो, कहा गया बारह संख्याओं का औसत कितना है, साठ है। बारह संख्याओं का औसत कितना दिया गया, साठ। बारह संख्याओं का औसत कितना दिया गया मेरे भाई, बारह संख्याओं का औसत साठ दिया गया। बारह संख्याओं का औसत साठ है। प्रथम पांच संख्याओं में से बारह घटा दिया जाए और अगली सात संख्याओं में क्या जोड़ दिया जाए, दस जोड़ दिया जाए, तो नया औसत क्या होगा। देखो अगर हमने कुछ चीजें करी हैं, कहा गया कलर चेंज कर लूं, चलो कलर चेंज करते हैं ताकि ये वीडियो और लंबी बने और आप लोग व्यूज मुझे बहुत ज्यादा दे दो। ठीक है, देखो बारह संख्याओं का औसत साठ है, तो देखो पहली पांच संख्याओं में से हमने क्या कर दिया, बारह घटा दिया। क्या क्या, बारह घटा दिया और अगली सात संख्याओं में दस जोड़ दिया। अब आपको फोकस किस पे करना है, हमने ओवरऑल क्या किया, अगर पांच संख्याओं में से बारह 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 घटाया, यानी ओवरऑल हम घटा कितना रहे, पांच गुणे बारह साठ घटा रहे, और सात संख्याओं में दस दस जोड़ रहे हैं, यानी ओवरऑल कितना जोड़ रहे हैं, सत्तर। यानी हमने ओवरऑल में से साठ घटाया और सत्तर जोड़ा, यानी ओवरऑल जो हमारा रिजल्टेंट है वो दस बढ़ रहा है, यानी पॉजिटिव दस है। यानी ये जो बारह संख्याएं हैं इस पे ओवरऑल अगर आप देखें तो ये दस बढ़ रहा है, यानी एवरेज में अगर दस बारह संख्याओं पे बढ़ रहा है तो एवरेज में कितना बढ़ेगा, दस बटे बारह, या हम कह सकते हैं पांच बटे छह, जो कि जीरो पॉइंट आठ तीन होता है। यानी एवरेज जो भी था उससे जीरो पॉइंट आठ तीन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। पहले कितना था साठ, तो अभी कितना हो जाएगा साठ दशमलव आठ तीन। क्लियर हो गया। अब देखो कहा गया एक कार्य है अपनी निर्धारित समय से बयालीस मिनट पहले चलना शुरू करती है। एक कार्य है अपने निर्धारित समय से बयालीस मिनट पहले चलना शुरू करती है, लेकिन दो सौ दस किलोमीटर दूर जाने के बाद समय पे पहुंचने के लिए अपनी सामान्य चाल वो दस किलोमीटर प्रति घंटे धीरे धीरे कर लेती है। कार्य की सामान्य चाल कितनी है ये पूछा गया। देखो अगर हम कहें, ठीक है, क्या कहा गया, एक कार ने एक कार ने अपनी निर्धारित समय से बयालीस मिनट पहले शुरू किया, लेकिन दो सौ दस किलोमीटर दूर अपने गंतव्य उसे दस मिनट, ठीक है। देखो कुछ चाल दो सौ दस किलोमीटर दूर जाना था उसे, ठीक है, कुछ कुछ चाल से जाती, मान लो एस से जाते तो कुछ टाइम लगता, यानी कि ये आपका दूरी हो गई, दूरी बटे स्पीड बराबर ये टाइम। हमने कहा कि बयालीस मिनट पहले शुरू कर दिया, चलो यानी बयालीस मिनट का मार्जिन यहाँ ले लिया, बयालीस मिनट यानी कि बयालीस बटे साठ घंटे पहले चलना शुरू कर दिया, यानी कि बयालीस घंटे साठ मिनट, बयालीस मिनट पहले चलना शुरू किया, लेकिन उसने अपनी सामान्य चाल दस बटे दस किलोमीटर कम कर दी, यानी कि अब दो सौ दस को कितने से जा रही है, एस माइनस दस। अब आप थोड़ा सा समझो, हम कहें पहले एस से जाती थी तो कुछ टाइम में पहुंच जाती थी, अब की बार बयालीस मिनट पहले शुरू कर दी, यानी बयालीस मिनट पहले शुरू करके उसी टाइम पे पहुंच रही है, यानी जब चाल को दस किलोमीटर घटा रही है तो आप देख पा रहे हो कि बयालीस मिनट उसे एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है। जब चाल को दस किलोमीटर प्रति घंटे से घटा रही है तो बयालीस मिनट पहले चलना पड़ रहा है, यानी बयालीस मिनट ज्यादा देना पड़ रहा है, समझ रहे हो। यानी हम कह सकते हैं कि दो सौ दस बटे एस माइनस टेन माइनस दो सौ दस बटे एस बराबर बयालीस, बयालीस मिनट मतलब बयालीस बटे साठ, यानी कि सात बटे दस घंटे। सात से काट दो तो बचा तीस बटे एस माइनस टेन माइनस तीस बटे एस बराबर एक बटे दस। सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, तीस तो कॉमन आ जाएगा, यानी कि ये तीस गुणे दस बटे S into S minus ten बराबर एक बटे दस, यानी यहाँ से हमारा हो गया तीन सौ, तीन सौ के बाद एक जीरो लग जाएगा, यानी तीन सौ बटे S into S minus ten बराबर एक बटे दस, या ये इधर चला जाएगा S into S minus ten बराबर तीन हजार, यानी एस बराबर साठ हो जाएगा, क्योंकि साठ गुणे पचास तीन हजार। क्लियर हो? इसका ट्रिक क्या हो सकता है, आप अगर अभी यहाँ पे किस पे ऑपरेट कर रहे थे, यहाँ पे ऑपरेट कर रहे थे आप आ, उस पे क्या कहते हैं टाइम पे, आप इसको स्पीड पे भी ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आपने अब देखो एग्जाम में आपको क्या काम करना है, एग्जाम में मैं यहाँ पे ब्लैक कलर ले रहा हूँ, आपने कहा बयालीस मिनट ज्यादा लग रहा है, बयालीस मिनट मतलब सात बटे दस घंटे ज्यादा लग रहा है। कब? अगर हम दो सौ दस को एस से न जाके एस माइनस टेन से जाते हैं, यानी आपको सीधे एग्जाम में यहाँ से शुरू करना है। फिर यहाँ से शुरू करने के बाद आपको पता चल रहा है कि हमें कुछ भी नहीं दिख रहा, हमें बस ये दिख रहा है कि ये, इस प्रश्न को देखो, यहाँ पे देखो, हम अगर यहाँ से सॉल्व करें, मैं थोड़ा सा इसको जूम करके सॉल्व करवाता हूँ। देखो अगर मैं कहूँ, बेसिक समझिएगा मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। कुछ टाइम मान लो कि अगर ए दूरी को एस से जाते हैं और ए दूरी को एस माइनस एक्स से जाते हैं, तो आप देखो अगर टाइम का डिफरेंस निकालेंगे तो ए इंटू एक्स बटे S into S minus X, यही तो बच रहा है, और ये बराबर टाइम बच रहा है। यानी आपको सॉल्व करने के लिए अगर आप यहाँ देखो तो आपको सीधे क्या दिखा था, दो सौ दस दूरी और गुणे चालों का डिफरेंस दस बटे चालों का difference S into S minus ten बराबर टाइम, यही तो था, बस इसी को सॉल्व करना था। यानी सात इंटू ये तीस, तो आपको सीधे दिया गया था तीन हजार बटे दस भी था, ठीक है, टाइम था ना, तो ये हो गया तीन हजार बराबर S into S minus ten, सीधे आपको दिया गया था एस बराबर साठ। ये इतनी लाइनें लिखनी थी आपको, ये दोनों लाइनें लिखनी थी, बस आपका एग्जाम निकल जाता, निकलने जाता मतलब एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व हो जाता। देखो तो अगर पी का पैंतीस प्रतिशत क्यू के साठ प्रतिशत, जब ऐसा कुछ दिया जाए कि इसका इतना परसेंट उसके उतने परसेंट के बराबर है, तो उसके बगल में लिख दिया पैंतीस परसेंट ऑफ पी बराबर साठ परसेंट ऑफ क्यू, और Q is Z by three percent of P. अब देखो ऐसे आप पांच से काट दो, सात हो गया, ये हो गया बारह, यानी सात पी बराबर बारह क्यू। तो मैंने आपको क्या बताया, पी की वैल्यू हो गई बारह और क्यू भाई साहब हो गए सात, क्यू भाई साहब हो गए सात, यानी पी बराबर हो गया बारह और क्यू बराबर हो गया सात। आपसे कहा गया कि Q is Z by three percent of P, क्यू कितना परसेंट है पी का, आप कहते हैं सात बटे बारह गुणे सौ, तो ये बराबर दिया गया जेड बटे तीन परसेंट। यानी कि आप अगर देखें तो आप कह रहे हैं, यहाँ से सॉल्व थोड़ा सा ये देखें, यानी आपने कहा कि क्यू पी का कितना परसेंट है, क्यू पी का कितना परसेंट है, आपने कहा सात बटे बारह गुणे सौ बराबर ये दिया गया जेड बटे तीन, तो यहाँ से जेड को सॉल्व करना है तो ये जेड तीन से कट जाएगा चार, यानी जेड बराबर सात सौ बटे चार यानी एक सौ पचहत्तर परसेंट हो जाएगा। क्लियर हो गया। या आपको यही दिया गया था, आप इसको करने की जरूरत नहीं थी, आपने कहा सात पी बराबर बारह क्यू, या हम कह सकते हैं कि हमें पी का पी को निकालना है, क्यू का कितना परसेंट है, तो आप यहाँ से क्यू को निकालना है, पी का कितना परसेंट है, तो आप कह रहे हैं क्यू बटे पी यहाँ से फाइंड कर लो, क्यू बटे पी बराबर कितना हो जाएगा सात बटे बारह परसेंटेज में निकाल लेना, गुणे सौ लगा दो, ये बराबर दिया गया था जेड बटे तीन, सॉल्व कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा। कोई धनराशि है जो चौदह वर्षों में स्वयं की साढ़े तीन गुना हो जाती है। साढ़े तीन गुना होने का मतलब कि चौदह वर्षों में सौ से साढ़े तीन सौ हो जाती है, यानी चौदह वर्षों में ढाई गुना ब्याज, यानी चौदह वर्षों में ढाई सौ परसेंट उसे रेट इंटरेस्ट मिला होगा। तो कहा गया in how many time will the amount become itself in at twenty eight years at the same amount. देखो आपने कहा कि भैया एक बात बताओ, चौदह साल में उसे ढाई सौ परसेंट इंटरेस्ट मिला, सिंपल इंटरेस्ट है, तो अट्ठाईस साल में कितना मिलेगा, पांच सौ परसेंट, दोनों ही तो होगा, अट्ठाईस साल में पांच सौ परसेंट, यानी अट्ठाईस साल में किसी धन पे पांच सौ परसेंट इंटरेस्ट मिलता है, यानी सौ था तो पांच सौ और इंटरेस्ट मिल गया, यानी कितना हो गया छह सौ परसेंट। पांच सौ परसेंट इंटरेस्ट मिलने का मतलब यही तो हो गया छह सौ परसेंट, छह सौ परसेंट मतलब कितना गुना। तो कई बार आप क्या करोगे, साढ़े तीन गुना चौदह साल में दुगना कर दोगे, अरे नहीं भाई <laughs> ठीक है, ये नहीं करना है, आपको ये देखना है कि कितना परसेंट हो रहा है। क्लियर, अमाउंट बिकम इटसेल्फ, ठीक है। कहा गया एक सौ दस लीटर के मिक्सचर में पानी और दूध का अनुपात। देखो यहाँ पे हम लिखते हैं वाट, पानी वाटर, और यहाँ पे लिखते हैं मिल्क। वाटर और मिल्क का रेशियो कितना है, चार रेशियो सात, एक सौ दस लीटर में, ठीक। कहा गया कितना पानी ऐड करें ताकि जो रेशियो है आठ रेशियो सात हो जाए। देखो आपको कुछ नहीं करना, आप एक बात बताओ, अगर चार रेशियो सात के रेशियो में है, अगर रेशियो को मैं कैलकुलेट करूं तो ग्यारह रेशियो बराबर आपको दिया गया एक सौ दस, यानी कि ये चालीस है, ये सब। अब हमें क्या काम करना है, हमें क्या ऐड करना है, वाटर। वाटर ऐड करने का मतलब कि हम जो मिल्क की मात्रा है वो अनचेंज्ड, यानी इसमें कुछ चेंज नहीं कर रहे, यही तो है, मिल्क की मात्रा अनचेंज है। और मिल्क की मात्रा देखो अभी बच कितनी रही है, जब नया वाला रेशियो आ रहा है तो उसमें सात रेशियो, यानी मिल्क की मात्रा जो सत्तर है वो एक्चुअली में सात रेशियो के बराबर है। अगर मिल्क की मात्रा सत्तर बराबर सात रेशियो, यानी एक रेशियो बराबर दस, तो एक रेशियो बराबर दस, तो हमें मिल्क को कितना बनाना है, आठ रेशियो, यानी मिल्क को कितना बनाना है, अस्सी लीटर, ठीक है, अस्सी लीटर। अरे देखो आपने कहा सात रेशियो, हमने कहा मिल्क था हमारे पास सत्तर लीटर, जो नया रेशियो है उसमें आठ रेशियो से सात के रेशियो में है, और मिल्क में तो कुछ चेंज हुआ नहीं है क्योंकि हमने पानी ऐड करा है। तो हमने कहा ये जो सात रेशियो है ये सत्तर लीटर के बराबर, यही सत्तर लीटर आगे वाले में सात रेशियो के बराबर होता है, यानी एक रेशियो बराबर दस, एक रेशियो बराबर दस, तो हमें मिल्क को आठ रेशियो, वाटर को आठ रेशियो तक पहुंचाना है, यानी वाटर को कितने लीटर बनाना है, अस्सी लीटर। वाटर को अस्सी लीटर बनाने के लिए चालीस लीटर वाटर में कितना ऐड करना पड़ेगा, चालीस लीटर। सिंपल सी बात, ठीक है। अगर आपको ऐसे नहीं समझ आया तो बेसिक ही देख लो। देखो हमने कहा चालीस था वाटर और मिल्क था, हमें क्या बनाना है, आठ रेशियो सात के रेशियो में पहुंचना है। हमने मान लो ये कुछ एक्स डाला, ये आठ रेशियो सात हो गया, सात से इकट्ठा दस, यानी चालीस प्लस एक्स बराबर अस्सी, यानी एक्स बराबर चालीस, सिंपल आ गया। या फिर आप ऐसे निकाल सकते हो कि चार बटे सात था, ठीक है, चार बटे सात था, मतलब देखो सॉरी एक मिनट एक मिनट एक मिनट, तीसरी मेथड देखो, चार बटे सात में, हाँ देखो अगर मैं इस पे ऑपरेट करूं वाटर की मात्रा पे, तो वाटर पहले कितना था, वाटर था पहले चार रेशियो आउट ऑफ चार सात ग्यारह, हमने जो मात्रा ऐड करी वो वाटर का हंड्रेड परसेंट वाटर ही ऐड करा, और जो मिक्सचर मिल रहा है उसमें वाटर की मात्रा कितनी पहुंच रही है, आठ रेशियो आउट ऑफ आठ सात। अब हम ये निकाल लेते हैं कि किस अनुपात में मिलाया गया। देखो अगर चार बटे ग्यारह को चार बटे ग्यारह आठ बटे पंद्रह में से घटेगा तो आप कहेंगे आठ बटे पंद्रह माइनस चार बटे ग्यारह, और इधर घटेगा सात बटे पंद्रह, ठीक है। तो पंद्रह से गुणा कर दो तो ये सात हो गया, ये आठ माइनस पंद्रह से गुणा करें साठ बटे ग्यारह, यानी ये हो गया आठ माइनस साठ बटे ग्यारह, यानी कि अस्सी माइनस ओ, ओ ग्यारह अट्ठे अठासी माइनस यानी अट्ठाईस बटे ग्यारह, ग्यारह से गुणा कर दो यानी कि सतहत्तर रेशियो अट्ठाईस हो रहा है। देखो ये मैं क्या समझा रहा हूँ ये समझिएगा। हमने कहा चार बटे ग्यारह रेशियो में पहले वाटर था, एक रेशियो यानी कि जो अभी पानी ऐड हो रहा है उसमें एक पूरा पूरा पानी ऐड हो रहा है और हम रिजल्टेंट आठ बटे पंद्रह पे पहुंचे। अब ये जो आया, ये अगर हम मिक्सचर एलिगेशन लगाएं कि चार बटे ग्यारह और एक से आठ बटे पंद्रह पे पहुंचे तो हमारा ये जो आया सतहत्तर और अट्ठाईस बटे ग्यारह, सॉरी सतहत्तर और अट्ठाईस, क्योंकि हमने वो तो कर दिया है ना, ग्यारह से गुणा किया तभी तो वो आया है, ग्यारह से गुणा करने के बाद तो ये आया है, तो यहाँ से हमारा हम कह रहे हैं सतहत्तर रेशियो अट्ठाईस के रेशियो में ये पहुंच जा रहा है। सतहत्तर रेशियो अट्ठाईस का रेशियो का मतलब कि किससे कटेगा, सात से, तो ग्यारह रेशियो चार, ग्यारह रेशियो चार का मतलब कि अगर पहले मात्रा ग्यारह थी तो अभी हम चार मात्रा ऐड कर रहे हैं, यानी कि जो चार बटे ग्यारह पहले मिक्सचर मिक्सचर की मात्रा थी, मिक्सचर की मात्रा अगर ग्यारह थी तो अभी हम चार लीटर ऐड कर रहे हैं। मिक्सचर की मात्रा कितनी थी, एक सौ दस, यानी ग्यारह बराबर एक सौ दस तो चार बराबर चालीस। आपको जो मेथड सही लगे वो कर लेना, ठीक। मिक्सचर एलिगेशन से करने का मन करे, जिससे मन करे, मुझे तो सबसे पहली वाली मेथड आसान लगी। तो अगर किसी हीरे की कीमत उसके भार के वर्ग के अनुक्रमानुपाती, मान लो कि अगर कीमत प्राइस की बात करें तो वो वेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी कि P is directly proportional to weight, weight का square, sorry P is directly proportional to weight का स्क्वायर। कहा कि प्राइस ऑफ डायमंड इतना था, कुछ वेट रहा होगा, ठीक है, और जिसका प्राइस इतना कहा गया, ये जब गिरता है तो ये दो पार्ट में टूट जाता है जिनके वेट का रेशियो पांच रेशियो आठ। तो अगर मान लेते हैं हम पांच किलो में टूटा और आठ किलो में टूटा तो, तो टोटल पहले कितना था, थर्टीन के जी, तो उसका प्राइस कुछ कितना रहा होगा, price directly proportional to weight का स्क्वायर, यानी एक सौ उनहत्तर के प्रोपोर्शनल में, यानी हम पी बराबर कह सकते हैं एक सौ उनहत्तर, जब प्रोपोर्शन को हटाते हैं तो कोई कांस्टेंट आ जाता है, यानी पी बराबर एक सौ उनहत्तर के रहा, जो कि आपको दिया गया कितना, आठ सात आठ आठ जीरो, क्योंकि प्राइस ही दिया गया। एक सौ उनहत्तर से काटे तो एक सौ उनहत्तर पंजे कितना हो जाएगा, आठ सौ पैंतालीस, ये बचेगा कितना, आठ सौ पैंतालीस, ये बचेगा तैंतीस, और ये तीन सौ अड़तीस, यानी कि ये के बराबर पाँच सौ बीस आ गया, के बराबर पाँच सौ बीस आ गया। अब आपसे कहा गया कि अगर अब हम देखो, अगर अब हम तोड़ते हैं तो जब गिरता है तो पांच रेशियो आठ के रेशियो में, यानी पहले वाले टुकड़े का वजन कितना हो जाएगा, प्राइस ऑफ पहला टुकड़ा बराबर हो जाएगा वेट का, यानी पांच के स्क्वायर का प्रोपोर्शन में, यानी पी पी वन बराबर पच्चीस के प्रोपोर्शन में, या हम कह सकते हैं यहाँ से पी वन बराबर पच्चीस के, क्योंकि प्रोपोर्शन में तो होता है। और दूसरा वाला पी टू बराबर ऐसे कितना हो जाएगा, चौसठ के। देखो पहले कितना था, पहले कितना था, पहले देखो एक सौ उनहत्तर के था, अभी कितना हो गया, अभी देखो पच्चीस और चौसठ मिलकर कितना हो रहा है, नवासी, कितना नवासी के, यानी जो चीज एक सौ उनहत्तर था वो अब नवासी बचा, ठीक है। तो अगर परसेंटेज में निकालना होता कितना नुकसान हो तो भी निकाल सकते थे, अदरवाइज आपको पता है एक के बराबर पाँच सौ बीस, तो नवासी के बराबर कितना हो जाएगा, नवासी गुणे पाँच सौ बीस, सॉल्व कर लेना, नवासी गुणे पाँच सौ बीस हो रहा है, चौसठ ये नवासी हो रहा है। अच्छा सॉरी चलो आपसे पूछा गया था लॉस्ट कितना हुआ, यानी नुकसान कितना हुआ, तो एक सौ उनहत्तर से नवासी पहुंचा, यानी अस्सी के का नुकसान हुआ, अस्सी के निकाल लेना, यानी अस्सी गुणे पाँच सौ बीस, सॉल्व कर लेना, डबल जीरो, आठ पंचे चालीस, आठ दूनी सोलह, चार सौ सोलह। समझ में आया, समझ में आया मैं क्या कह रहा हूँ? हमने कहा देखो कि प्राइस जो है वो डायरेक्टली इसके वेट के अनुपात में है, समानुपात में। तो अगर ये तेरह था पहले तो तेरह स्क्वायर के प्रोपोर्शन में था, यानी पी बराबर एक सौ उनहत्तर के, एक सौ उनहत्तर के की वैल्यू आपको दी गई थी सतासी हजार आठ सौ अस्सी, यहाँ से एक के बराबर आ गया पांच सौ बीस, इसको ध्यान रखना। अब हमने कहा कि अभी जब टूटा तो पांच रेशियो आठ के रेशियो में टूटा, यानी पहले वाले का वजन पच्चीस के, पहले वाले का प्राइस पच्चीस के, दूसरे वाले का चौसठ के इसको स्क्वायर के। अब दोनों मिलके नवासी के, यानी पहले प्राइस था एक सौ उनहत्तर, अभी हो गया नवासी, यानी कि कितने का डिफरेंस, कितने का नुकसान, अस्सी के का। एक के बराबर पांच सौ बीस तो अस्सी के बराबर निकाल सकता है। क्लियर हो गया। ये देखो दो अभाज्य संख्या, देखो अभाज्य संख्याएं क्या होती है, पहले चीज समझो। अभाज्य संख्याओं का मतलब कि उनका कोई कॉमन फैक्टर, को प्राइम ये बेसिकली देना चाहते थे, सह अभाज्य, यानी अभाज्य संख्याएं दे दी गई तो कोई मतलब नहीं, ठीक है। दो अभाज्य संख्याएं x और y हैं जिसमें y is greater than x है, इसका लघुत्तम समापन। देखो अगर दो संख्याएं अभाज्य हैं, पूरा पूरा अभाज्य है, एक तो होती है को प्राइम, एक तो होती है को प्राइम और एक होती है प्राइम। प्राइम क्या होता है, को प्राइम। प्राइम नंबर्स ऐसी नंबर्स होते हैं जिसके केवल और केवल दो फैक्टर होते हैं, एक तो वन और दूसरा वो संख्याएं। तो को प्राइम नंबर क्या होती है, जिनका कोई कॉमन फैक्टर ना हो, ऐसी दो संख्याएं जिनका कोई कॉमन फैक्टर ना हो उनको हम को प्राइम या सहभाज्य संख्याएं कहते हैं। क्लियर हो गया। हमें दिया गया दो प्राइम नंबर है एक्स और वाई। आपको अगर एक प्राइम नंबर ए दे दी जाए, दूसरी प्राइम नंबर बी, तो मैंने बहुत पहले बताया है कि अगर इन दोनों का एलसीएम की बात करें, ए और बी क्या होनी चाहिए, ए और B must belong to prime.
नंबर, अगर ए और बी दोनों प्राइम नंबर है, इनका एलसीएम कितना होता है, ए गुणे बी। तो अगर x और y दोनों प्राइम नंबर है तो इनका एलसीएम कितना हो जाएगा, x इंटू वाई, ये बराबर दिया गया एक सौ इकतालीस। अब एक सौ इकतालीस के दो फैक्टर होते हैं, एक तीन, मतलब वैसे तो चार होते हैं, एक तीन सैंतालीस और एक सौ इकतालीस, लेकिन जिनका गुणनफल एक सौ इकतालीस हो, आपने कहा तीन और सैंतालीस, तीन और सैंतालीस। अब आप कहते हैं एक और एक सौ इकतालीस क्यों नहीं लिया, क्योंकि एक अभाज्य संख्या नहीं है। अभाज्य संख्या के लिए पहला नियम है कि उसके दो फैक्टर होने चाहिए, एक तो वन और एक सेल्फ। अब इसमें दो फैक्टर नहीं हो रहे, तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या इसी वजह से दो होती है। तो आपने कहा x इंटू वाई बराबर एक सौ इकतालीस था, तो यहाँ से x इंटू वाई बराबर तीन इंटू सैंतालीस लिखी। अब आप बताओ x कौन सा होगा, y कौन सा होगा, क्योंकि आपको पता है कि y बड़ा वाला है, तो यहाँ से y की वैल्यू हो गई सैंतालीस और x की वैल्यू हो गई तीन। आपको निकालना कितना था, y माइनस पांच एक्स, यानी y सैंतालीस माइनस पांच एक्स पंद्रह, आपका उत्तर कितना हो जाएगा, क्लियर हो गया। देखो बाईस सौ रुपए पे डेढ़ वर्ष में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से संयोजित है अड़तीस सौ छत्तीस है, तो ब्याज की दर बताओ। देखो बाईस सौ रुपए पे हमने ब्याज लिया अड़तीस सौ छत्तीस का, यानी हमारा यहाँ पे देखो हमारा बाईस सौ रुपए पे अड़तीस सौ छत्तीस रुपए ब्याज मिला, यानी हमारा प्रिंसिपल कितना हो गया, प्रिंसिपल कितना था, ये देखो मैं लिखते रहा हूँ, प्रिंसिपल था बाईस सौ रुपए, मतलब प्रिंसिपल प्रधानाचार्य वाला नहीं। कंपाउंड इंटरेस्ट कितना मिला, अड़तीस सौ छत्तीस रुपए अस्सी पैसे, यानी हमारा यहाँ से अमाउंट कितना हो गया होगा, दोनों जोड़ दो, बाईस सौ अड़तीस सौ वैसे छह हजार हो गया, यानी कि छह हजार छत्तीस रुपए अस्सी पैसे। आपको पता है कि अभी हमने कहा था one plus R by hundred के पावर एन, आपको पता है हाफ ईयरली लगता है, डेढ़ साल में कितने छमाही होंगे, तीन, यानी one plus R by hundred के पावर तीन बराबर अमाउंट साठ छत्तीस पॉइंट आठ बटे में प्रिंसिपल दो दो जीरो जीरो, चूंकि पॉइंट यहाँ वाला हटाया तो यहाँ पे जीरो बढ़ जाएगा। देखो किसी से कट रहा है, आठ से काट के देखो बिल्कुल कट रहा है, क्योंकि लास्ट थ्री डिजिट से बनने वाली संख्या अगर आठ से कट रही है तो पूरा पूरा आठ से कट जाएगा, तो काटो आठ सते छप्पन, बचेगा कितना चार तैतालीस, आठ पंचे चालीस, तीन छत्तीस, आठ चौको बत्तीस, आठ छक्का अड़तालीस, आठ से काटोगे तो कितना हो जाएगा बाईस गुणे एक सौ पच्चीस हो जाएगा, बाईस गुणे एक सौ पच्चीस, क्योंकि एक हजार को मैंने। अब देखो ये किससे कट रहा है, क्या ये ग्यारह से कट रहा है, आप देखो सात चार ग्यारह, पाँच छह ग्यारह, ग्यारह ग्यारह का डिफरेंस जीरो, तो यानी कि ये ग्यारह से कट रहा है, ग्यारह से काटो ग्यारह छक्के चार छठ नौ चौरानवे, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह छक्के चार छठ, ग्यारह से दो हो जाएगा। ये किससे कट रहा है, दो से, दो से काटोगे तो कितना आ जाएगा तीन सौ तैंतालीस एक सौ। अब आपको पता है तीन सौ तैंतालीस होता है सात का क्यूब और ये पांच का क्यूब, यानी सात बटे पांच का होल क्यूब बराबर इतना, यानी यहाँ से one plus R by hundred कितना हो जाएगा, यहाँ से हम कह सकते हैं one plus R by hundred बराबर सात बटे पाँच, यानी यहाँ से आर बाई हंड्रेड बराबर दो बटे पाँच, यानी आर बराबर कितना हो जाएगा चालीस परसेंट। अब आर आया कैसा है, कंपाउंडेड हाफ ईयरली, यानी हाफ ईयरली आर बराबर चालीस परसेंट है, तो आप कहेंगे कितना हो गया आर बराबर चालीस परसेंट, तो अगर हाफ ईयरली चालीस परसेंट है तो वार्षिक कितना हो जाएगा अस्सी पर ईयर, अस्सी परसेंट पर ईयर। क्लियर हो गया, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ गया अस्सी पर ईयर। क्लियर हो गया। तो ये आपको कैलकुलेशन अगर अच्छी है तो कोई कंफ्यूजिंग प्रश्न नहीं।
देखो कहा गया एक निश्चित धनराशि पे आठ वर्ष और नौ वर्ष के लिए ग्यारह प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज के बीच का अंतर। तो आठ वर्ष में अगर सिंपल इंटरेस्ट हर साल बराबर ही मिलता है तो आठ साल में आठ इंटू एस आई मिला होगा, नौ साल में नौ इंटू एस आई मिला होगा, यानी कि डिफरेंस कितना हो जाएगा नौ एस आई माइनस आठ एस आई, यानी कि एस आई, एस आई बराबर आपको दिया गया एक सौ बत्तीस रुपए। आपको होता है सिंपल इंटरेस्ट कितना होता है, principal into rate by hundred, एक साल का principal into rate by hundred, ये बराबर आपको दिया गया एक सौ बत्तीस रुपए। रेट कितना है ग्यारह, ग्यारह से काट दोगे बारह, यानी प्रिंसिपल बराबर कितना हो जाएगा बारह गुणे सौ, यानी बारह सौ। समझ आ गया? हमने कहा नौ साल और आठ साल का डिफरेंस, यानी एक साल का ब्याज आ जाएगा। एक साल का ब्याज अगर एक सौ बत्तीस रुपए है ग्यारह परसेंट की रेट से, तो पी इंटू ग्यारह बटे सौ बराबर एक सौ बत्तीस, यानी पी बराबर बारह सौ हो गया। क्लियर? देखो अगला प्रश्न देखो, माना वीडियो बहुत लंबी है लेकिन कोई नहीं। एक आदमी जो है वो एक आर्टिकल खरीदता है और इसको दस परसेंट लॉस पे बेच देता है, दस परसेंट लॉस पे बेच देता है। अगर उसने तीस परसेंट लेस में खरीदा होता और उसको बीस रुपए ज्यादा में बेचता तो उसे चालीस परसेंट का फायदा होता। इन चीजों पे फोकस करना है बस, और कुछ प्रश्न में नहीं। कहा एक आदमी ने कुछ आर्टिकल खरीदा और उसको दस परसेंट नुकसान पे बेच दिया, ठीक है। मान लो कोई चीज सौ की खरीदी थी, उसने दस परसेंट नुकसान यानी नाइन्टी पे बेच दी। यहाँ पे ए लिख लो छोटा छोटा, यानी सौ ए की खरीदी नाइन्टी ए की बेच दी, ये इस वजह से ताकि रेशियो करना आसान। अगर अगर तीस परसेंट कम प्राइस पे खरीदता यानी सत्तर ए की खरीदता, और अभी कितने में बेचता, बीस अधिक में बेचता, यानी कि नाइन्टी ए प्लस ट्वेंटी में बेचता, तो चालीस परसेंट का लाभ अर्जित करता। देखो सत्तर ए वाली वस्तु पे चालीस परसेंट का लाभ यानी कि अट्ठाईस ए का फायदा, यानी हमें कितने का फायदा लेना है, अट्ठाईस ए, यानी कि हमें बेचना कितने में, अट्ठानवे, अट्ठानवे ए में बेचेंगे तो इसके बराबर होगा, यानी अट्ठानवे बराबर नब्बे प्लस बीस, यानी हमारा यहाँ से आठ ए बराबर हो जाएगा बीस। वस्तु का लागत मूल्य यानी कि सौ निकालना है, यहाँ से पहली चीज तो आप देख लो चार ए बराबर दस हो गया, अगर चार ए बराबर दस तो हंड्रेड ए बराबर, सॉरी चार ए बराबर, देख रहे पागलपन, अगर आठ ए बराबर बीस तो मैं कह रहा हूँ, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सही लिखा था, बोल कुछ और रहा हूँ। तो चार ए बराबर कितना आ गया दस, चार ए बराबर कितना आ गया, चार ए बराबर आ गया आपका दस। अब अगर चार ए बराबर दस है तो सौ ए कितना हो जाएगा, पच्चीस से गुणा यानी कि ढाई सौ, यानी हंड्रेड ए कितना हो गया ढाई सौ, यानी कि लागत मूल्य कितना हो गया ढाई सौ। क्लियर हो गया। देखो बाईस पुरुषों के एक समूह में दो पुरुष जिनकी आयु अट्ठावन वर्ष है के स्थान पर दो नए पुरुष आ जाते हैं, यानी अट्ठावन अट्ठावन वाले दो लोग निकल गए। बोलो क्लियर है? और दो लोग नए आ गए, तो हमारे लोगों में तो कोई चेंज हुआ नहीं, मान लो कि एक्स और वाई वाले दो अलग अलग लोग आ जाते हैं इसमें। अगर एवरेज एज दो साल से कम हो गए। एक बात बताओ, बाईस लोग थे, एक जने गए, एक जने गए, और एक जने आए, एक जने आए, तो लोगों में तो कोई चेंज हुआ नहीं, यानी लोग अभी भी बाईस है।
इन अट्ठावन अट्ठावन के निकलने के बाद नए जो आए हैं उनकी वजह से 22 लोगों की आयु दो दो वर्ष कम हो गई। यानी ये लोग इस अट्ठावन अट्ठावन के सिवा 22 दूना 44 वर्ष कम लेके आते हैं। अगर औसत में कमी हुई है यानी कि प्रत्येक के सिर पे दो दो कम किया, यानी ये लोग अट्ठावन अट्ठावन जो निकले हैं यानी कि 116 जो लेके निकले हैं उससे 44 वर्ष कम लेके आ रहे हैं, यानी ये दोनों लोग मिलके 116 से 44 वर्ष कम लेके आ रहे हैं, यानी ये लोग लेके कितना आ रहे हैं 72। यानी ये जो दोनों नए लोग आ रहे हैं ये दोनों लोग मिलके कितना वर्ष लेके आ रहे हैं 72 वर्ष। तो इनकी एवरेज आयु कितनी हो जाएगी, अगर दो लोग मिलके 72 वर्ष लेके आ रहे हैं तो इनकी एवरेज आयु बहत्तर बटे दो यानी छत्तीस ईयर्स हो जाएगी। क्लियर हो गया, यही पूछा गया। कहा गया देखो अमन अगर कार से 80 की चाल से अपने कार्यालय जाता है तो 10 मिनट पहले पहुंचता है, अगर 30 की चाल से जाता है 10 मिनट देरी से। देखो अमन का कार्यालय कुछ भी दूरी पे हो, मान लो ए दूरी पे है, अगर वो 80 से जाता है तो 10 मिनट पहले पहुंच जाता है, और 30 से जाता है, अगर 30 से जाता है तो कुछ टाइम लगता हो, तो 10 मिनट देरी से पहुंचता है। यानी कि दोनों चालों के बीच अगर चाल चेंज होती है तो कितने टाइम का डिफरेंस, पहले 10 मिनट पहले पहुंच जाता था, अब 10 मिनट बाद पहुंचता है। यानी कि एक को 30 से जाए और एक को 80 से जाए तो दोनों टाइम के बीच में डिफरेंस कितना आ रहा है, देखो 10 मिनट पहले और 10 मिनट बाद, यानी कि 20 मिनट का, 20 मिनट मतलब एक बटे तीन घंटे। तो आपसे पूछा गया कि what should be speed of car to reach office on time, यानी कि आपको टाइम पे ऑफिस पहुंचना है तो कितनी स्पीड होनी चाहिए। बोलो क्लियर है, बताओ बताओ भैया। तो यहां से आप देखो अगर सॉल्व करोगे, बेसिक पहले मेथड देख लेते हैं, तो यहाँ से हमारा हो गया, अगर एलसीएम लोगे तो 240 हो जाएगा, यहाँ पे आठ है माइनस तीन है यानी पांच है, पांच है बटे दो सौ चालीस बराबर एक बटे तीन, यानी कि हमारा यहाँ से पांच है बराबर अस्सी, यानी ए बराबर कितना हो जाएगा सोलह, यानी उसकी दूरी हो गई सोलह। ठीक है, अब सोलह हो गई। तो एक बात बताओ, अगर अस्सी के स्पीड से जाएंगे तो कितनी देर पहुंचेंगे, देखो सोलह किलोमीटर को अगर अस्सी की स्पीड से जाएंगे तो एक बटे पांच घंटे में पहुंचेंगे। एक बटे पांच घंटे का मतलब कि कितने मिनट में, बारह मिनट में पहुंचेंगे। और जब वो बारह मिनट में पहुंचते हैं तो दस मिनट लेट होते हैं, यानी कि उनको यूजुअल टाइम बाईस मिनट लगना चाहिए। यूजुअल टाइम बाईस मिनट तो लगना चाहिए। देखो हमने कहा कि दूरी आ गई सोलह, सोलह को अगर अस्सी से जाएंगे तो वो कितने मिनट में पहुंचेंगे, एक बटे पांच घंटे, यानी कि बारह मिनट। बारह मिनट में जब पहुंचे तो वो दस मिनट जल्दी है, यानी कि उनको बाईस मिनट में पहुंचना है। बाईस मिनट में सोलह किलोमीटर ट्रेवल करना है, यानी कि उनकी स्पीड कितनी होनी चाहिए, सोलह बटे बाईस बटे साठ, क्योंकि मिनट को घंटे में बदलेंगे तो साठ ऊपर चला जाएगा, यानी सोलह गुणे साठ बटे बाईस, ये एवरेज स्पीड हो जाएगी। तो ये दो से ग्यारह हो जाएगा, दो से तीस हो जाएगा, चार सौ अस्सी बटे ग्यारह आपकी स्पीड होनी चाहिए। बोलो क्लियर है, चार सौ अस्सी बटे ग्यारह आपकी स्पीड होनी चाहिए। बहुत आराम से कर सकते हैं, बेसिक चीजें अगर यूज करोगे तो आराम से कर पाओगे।
अनिल और करण मिलकर एक काम को 20 दिन में पूरा कर सकते हैं। हमने लिखा अनिल और करण मिलकर 20 दिन में पूरा कर सकते हैं। करण और हिमांशु अगर एक साथ काम करें तो 25 दिन में हो जाता है, और हिमांशु और अनिल अगर करें तो 50 दिन में हो जाता है। तो आपसे कहा गया हिमांशु अकेले कितने दिन में करेगा, 20, 25 और 50 का क्या लेना है, एलसीएम कितना हो जाएगा 100 यूनिट। ये मान लो टोटल वर्क, अगर टोटल वर्क 100 यूनिट है तो 20 दिन में 100 यानी एक दिन में 5, ये 25 दिन में 100 एक दिन में 4, ये 50 दिन में 100 एक दिन में 2। अगर तीनों को जोड़ोगे तो अनिल अनिल दो बार, के के दो बार, एच एच दो बार, यानी हम कह सकते हैं two times of A plus K plus H बराबर कितना हो जाएगा पाँच चार नौ, पाँच चार नौ दो ग्यारह, यानी यहाँ से A plus K plus H बराबर कितना हो जाएगा ग्यारह बटे दो यानी कि पाँच पॉइंट पाँच। अब हमें किसका निकालना है, हिमांशु का। आपको पता है A plus K plus H में हिमांशु एच है, यानी ए प्लस के की वैल्यू पुट कर दो, ए प्लस के बराबर कितना है पांच, ए प्लस के बराबर पांच यानी कि पांच प्लस एच बराबर आपको पता है साढ़े पांच है, यानी एच बराबर जीरो पॉइंट पांच, यानी कि हिमांशु एक दिन में जीरो पॉइंट पांच यूनिट करता है, उससे करवाना कितना है सौ यूनिट, तो सौ यूनिट करने के लिए सौ बटे जीरो पॉइंट पांच यानी कि दो सौ दिन की आवश्यकता होगी। देखो समान ब्याज दर पे चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज फिर से समझिएगा, एक वर्ष में अब सत्ताईस सौ और दो वर्ष में ये तो हम कर चुके हैं, नौ सौ पैंतालीस का ब्याज, नौ सौ पैंतालीस कितना परसेंट होता है सत्ताईस सौ का, पैंतीस परसेंट हम कर चुके हैं। बोलो क्लियर है। ये देखो ये प्रश्न देखो, कहा गया तीन संख्याओं में से पहली संख्या, प्रश्न को देखिएगा, तीन संख्याओं में से पहली संख्या जो है और दूसरी संख्या का औसत दूसरी संख्या और तीसरी संख्या के औसत से बीस अधिक है। देखो कुछ हम मानते हैं पहली संख्या हो गई फर्स्ट नंबर, सेकंड नंबर और थर्ड नंबर, ठीक है। पहली और दूसरी का जो एवरेज है, पहली और दूसरी का एवरेज जो भी है वो इससे सेकंड और थर्ड के एवरेज से बीस ज्यादा है, ठीक है। देखो इसका एवरेज अगर ए हो तो इन दोनों का एवरेज ए प्लस ट्वेंटी है, ठीक है। तो आपसे कहा कि what is difference between first and third number, तो पहली और दूसरी का अगर एवरेज ए प्लस ट्वेंटी है तो हम यहां से कह सकते हैं पहली और दूसरी का योग कितना हो जाएगा, A plus twenty into two यानी कि फर्स्ट प्लस सेकेंड बराबर टू ए प्लस फोर्टी। और ऐसे सेकंड और थर्ड का एवरेज अगर सेकंड और थर्ड का अगर एवरेज ए है तो हम कह सकते हैं सेकंड प्लस थर्ड बराबर टू ए। अब इन दोनों को घटा दो, इसको इक्वेशन एक मानो, इसको इक्वेशन टू, घटाओगे तो ये आ जाएगा first plus second minus second minus third बराबर two A plus forty minus two A यानी कि फोर्टी, तो ये कट गया यानी कि फर्स्ट माइनस थर्ड बराबर फोर्टी हो गया। क्लियर हो गया। देखो जी एच जे की वैल्यू इतनी है, देखो जी एच जे का रेशियो पांच रेशियो तीन रेशियो दो है और जे जब दो है तो के की वैल्यू पांच है। आप एक चीज देखना, मैंने हमेशा बताया रेशियो में उस पर फोकस करो जो कॉमन आ रहा है। देखो इधर भी जे इधर भी जे, जे जब दो होता है तो के की वैल्यू पांच होती है, जे के दो होने पे के की वैल्यू पांच होती है, यानी इनका रेशियो हो गया। देखो जे के दो होने पे सबकी वैल्यू देखो, जे के दो होने पे एच तीन है, जी पांच है, तो जे के दो होने पे के की वैल्यू पांच है, बस आपका काम खत्म हो गया। यानी कि जी के जे के दो होने पे सबकी वैल्यू रखो, वही आपका रेशियो हो जाएगा, यानी पांच रेशियो तीन रेशियो दो रेशियो पांच। जी रेशियो के निकालना तो पांच रेशियो पांच यानी कि एक रेशियो एक आपका आंसर हो जाएगा।
एक आयत की लंबाई में ग्यारह पॉइंट ग्यारह, देखो एक चीज परसेंटेज की अपनी बेसिक क्लास है वो देख लेना, ग्यारह पॉइंट भिन्न को दशमलव में कैसे बदलते हैं। अगर भिन्न में कहीं लिखा है एक बटे नौ तो इसका मतलब होता है ग्यारह पॉइंट एक एक। तो अगर आयत की लंबाई में ग्यारह पॉइंट एक एक परसेंट की वृद्धि की गई है, यानी अगर वो नौ थी तो अभी बढ़ा के कितनी कर दी गई, एक बटे नौवां हिस्सा बढ़ाया गया, यानी एक का बढ़ोतरी हुई, यानी कि अब वो दस हो गया। अगर कोई चीज नौ थी तो अभी दस कर दिया। तो कहा गया इसकी विड्थ को कितना घटाया जाए ताकि एरिया अनचेंज रहे। अब कुछ मान लो इन दोनों का प्रोडक्ट निकालो नाइनटी, मान लो एरिया यही था जो बढ़ने के बाद हुआ और जो शुरू में था वही आप मान लो। देखो अब यहाँ पे एक चीज देखो, हमने कहा कि जो बढ़ने के बाद हुआ और जो बढ़ने से पहले था उसको मान लेते हैं, उसका प्रोडक्ट निकाल के हम मान लेते हैं एरिया यही है, यानी एरिया नाइनटी। अगर एरिया नाइनटी है, लंबाई नौ थी तो यहाँ पे चौड़ाई कितनी थी दस, और अगर एरिया नाइनटी ही रखनी है और लंबाई अब दस हो गई तो चौड़ाई कितनी हो गई नौ, तो दस से नौ करना है यानी कितने परसेंट की कमी, दस परसेंट। बस सिंपल सी बात। अगर मान लो आपको ट्रिक से करना है कि आपको नहीं भैया ट्रिक ही बताओ, तो देखो आपको पूछा जाए कितना परसेंट, तो एक कम करना है एक प्लस नौ पे। देखो आप पहले जो परसेंटेज में दिया रहेगा उसको भिन्न में बदलना, एक बटे नौ हो गया, एक बटे नौ का मतलब एक कम करना है और किससे, नौ एक दस से, यानी एक बटे दस भिन्न में दस परसेंट के बराबर। क्लियर हो गया? श्वेता धीरे बोलो, आवाज आ रही है, धीरे बोलो, आवाज आ रही है। सॉरी यार क्लास डिस्टर्ब हो रही थी। एक व्यक्ति को सत्तर रुपए में चौवन कुर्सियां बेचने पे तीस प्रतिशत की हानि होती है। देखो सत्तर रुपए में चौवन कुर्सी, यानी एक कुर्सी का सत्तर बटे चौवन, सत्तर बटे चौवन पे बेचने पे तीस परसेंट की हानि की, यानी सीपी का ये सात बटे दस। तो कहा गया पंद्रह, अब देखो यहाँ से पहले सीपी निकाल लो, सीपी हम निकालते हैं सात इक्कम सात, सात धाम में सत्तर, यानी सीपी बराबर हो गया सौ बटे चौवन। अब कहा गया कि अगर हमें पंद्रह प्रतिशत का लाभ लेना है, यानी कि एक वस्तु पे अगर पंद्रह परसेंट का लाभ लेना है तो उसका विक्रय मूल्य कितना होना चाहिए, यानी यहाँ से अगर हमें सेलिंग प्राइस निकालना है पंद्रह परसेंट का लाभ लेते हुए तो एक सौ पंद्रह बटे सौ यानी तेईस बटे बीस ऑफ सौ बटे चौवन, ये एक कुर्सी का विक्रय मूल्य होना चाहिए। तो कहा गया कि चौवन चेयर कितने में बेची जानी चाहिए। अगर एक चेयर का एक चेयर का विक्रय मूल्य ये रखने पे पंद्रह परसेंट का फायदा होता है तो आपसे कहा गया कि चौवन चेयर का विक्रय मूल्य कितना होगा, गुणे में चौवन लगा दो, एक कट गया बीस कम बीस, बीस पंचे सौ, यानी कि तेईस पंचे एक सौ पंद्रह में बेचना पड़ेगा। देखो <laughs> एक ऐसे देखो, अब इसको अगर मैं थोड़ा सा दिखाऊं कि मैंने मूर्खता करी, तीस परसेंट का लॉस होता है, चौवन चेयर भूल जाओ, ये मान लेते हैं कि कोई आर्टिकल है ए जिसको तीस परसेंट लॉस पे बेचते हैं तो सत्तर की बिकती है, ठीक है, तीस परसेंट लॉस पे सत्तर की बिकती है, यानी उसका क्रय मूल्य सौ हो गया, तीस परसेंट लॉस पे सत्तर। तो कहा गया अगर सेम आर्टिकल को देखो चौवन चेयर लिखा था तो हमने कहा आर्टिकल ही तो लिखा है, यानी उस आर्टिकल पे अगर पंद्रह परसेंट का फायदा कमाना है तो कितना, अगर हमें पता है कि आर्टिकल का क्रय मूल्य सौ रुपए है तो पंद्रह परसेंट का फायदा कमाने के लिए एक सौ पंद्रह में नहीं बेचना पड़ेगा। तो यार कई बार क्लिक करे तो अच्छी बात है, ना क्लिक करे तो। देखो आप एक चीज याद रखना, कहा गया छप्पन संख्याओं का औसत बहत्तर है, प्रत्येक संख्या में बीस जोड़ दें। देखो हमेशा याद रखें कि अगर कहीं पे कुछ चीजों का औसत दिया गया यानी एवरेज।
ठीक है। अगर प्रत्येक संख्या में के जोड़ा जाता है तो एवरेज में भी के जुड़ जाएगा, अगर प्रत्येक संख्या में से के घटाया जाता है तो एवरेज में से भी के घट जाएगा, अगर प्रत्येक संख्या में के का गुणा किया जाता है तो एवरेज में भी के का गुणा हो जाएगा, अगर प्रत्येक संख्या में के का डिवाइड किया जाता है तो ये के एवरेज में भी के का डिवाइड हो जाएगा। तो हमने कहा कि छप्पन संख्याओं का औसत बहत्तर था, हमने बी प्रत्येक संख्या में जोड़ दिया और एवरेज एक सौ चौवालीस हो गया। आपको पता है अगर हमने प्रत्येक संख्या में बी जोड़ा तो एवरेज में भी बी जुड़ जाएगा, यानी एवरेज बहत्तर ना रख के बहत्तर प्लस बी हो जाएगा, और ये बहत्तर प्लस बी एक सौ चौवालीस के बराबर है, यानी बी बराबर कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस माइनस बहत्तर, देखिए बहत्तर, तो बी की वैल्यू यही निकाल। कहा गया एक रेलगाड़ी अपने निर्धारित समय से चार घंटे पहले चलना शुरू करती है, ये इंडिया की तो रेलगाड़ी नहीं है, और 960 किलोमीटर दूर स्थित अपने गंतव्य समय तक पहुंचने के लिए 40 किलोमीटर कम करनी पड़ती है। तो रेलगाड़ी के समान इस तरह के प्रश्न खूब पूछे गए, ठीक है। देखो एक बात बताओ, ये देखो हमने कहा कि 960 किलोमीटर दूरी थी, ठीक है, 960 किलोमीटर दूरी थी, हमने कहा 960 किलोमीटर को वो पहले एस से जाती थी और अभी कम से जाती है, यानी एस माइनस चालीस से, चूंकि चार घंटे पहले चाल कम करनी पड़ेगी, यानी 960 से 960 को एस माइनस चालीस से जाएं और 960 को एस से जाएं, तो ये चाल का जो मतलब ये भी टाइम हो गया, 960 को एस माइनस चालीस से गए तो कुछ टाइम लगा, 960 को एस से जाएंगे तो कुछ टाइम लगेगा, और इन दोनों का डिफरेंस कितना है चार घंटे। तो आपको यहाँ से नॉर्मल स्पीड निकालनी है, नॉर्मल स्पीड का मतलब कि एस की वैल्यू निकालनी है, सिंपल सी बात। आपको मैंने अभी बताया था कि 960 गुणे इन दोनों का डिफरेंस हो जाएगा 40 but S into S minus चालीस, एस इंटू एस माइनस चालीस, ये बराबर कितना हो जाएगा चार, यानी आपका यहाँ से हो गया एस इंटू एस माइनस चालीस बराबर नौ सौ साठ गुणे दस यानी छियानवे सौ। अब बताओ किसका गुणा करेंगे छियानवे सौ हो जाए, आप कहेंगे एक सौ बीस गुणे अस्सी यानी एस बराबर एक सौ बीस। जब इतना आ जाएगा तो ऑप्शन में जाएगा, आपको निकालना क्या है एस। अब एस की जगह पे एक सौ बीस रखो तो एक सौ बीस गुणे अस्सी बराबर छियानवे सौ, सिंपल। या फिर आपका यहीं पे देखो, यहाँ पे भी पुट कर सकते हो। अब अगर एस बराबर आपको पता है यहाँ पे पूर्णांक आ रहा है, यानी कि जो एस की जो भी वैल्यू होगी और एस माइनस फोर्टी की दोनों नौ सौ साठ का फैक्टर होना चाहिए। तो आपने कहा एक सौ बीस अगर रखेंगे तो एक सौ बीस माइनस चालीस अस्सी, यहाँ पे आ जाएगा बारह घंटे, और यहाँ पे आठ, बारह और आठ का डिफरेंस चार, तो एस बराबर एक सौ बीस। तो यहाँ पे आप ऑप्शन से इतने के बाद आप ऑप्शन लगा सकते हैं। क्लियर हो गया। कहा गया मफिन की एक रेसिपी में आटे और चीनी का अनुपात, यानी कि आपको क्या दिया गया, फ्लोर और शुगर का अनुपात तीन रेशियो दो है, और रेशियो ऑफ शुगर और बटर, शुगर और बटर का रेशियो चार रेशियो तीन, तो ये दो को चार बनाना है तो दो से गुणा कर दो, बस आपका रेशियो आ जाएगा। ये तीन दूनी छह हो गया, ये चार हो गया, तीन हो गया, तो आपको बटर का वो कहा गया फ्लोर और सॉरी रेसिपी में आटे और मक्खन का अनुपात, यानी कि आपको फ्लोर और बटर का रेशियो बताना था, यानी छह रेशियो तीन, यानी कि दो रेशियो एक हो जाएगा। समझ में आया ना मैंने क्या कहा, फ्लोर है यानी कि और शुगर है, ठीक है। अब आपसे कहा गया कि देखो आटे और चीनी का अनुपात तीन रेशियो दो है, चीनी और मक्खन का अनुपात, चीनी और बटर का अनुपात चार रेशियो तीन है। खाली स्थान वाले से कर लो दो, यहाँ पे खाली स्थान चार, दो से काट दो, दो दो अब इसका और इसका रेशियो पूछा गया था, तो छह और तीन का रेशियो दो रेशियो एक हो गया। एक निश्चित धनराशि पर आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो साल में ब्याज ग्यारह सौ बीस, अगर दो साल का ब्याज ग्यारह सौ बीस है तो एक साल का पांच सौ साठ हो गया। और अगर आठ परसेंट वार्षिक ब्याज पांच सौ साठ देता है, यानी किसी वस्तु पे अगर आठ परसेंट किसी चीज का आठ परसेंट पांच सौ साठ है, तो आगे आपसे क्या कैलकुलेट करने कहा गया, अगर कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होगा, सेम सम ऑफ मनी पे सेम पीरियड और सेम इंटरेस्ट है, कंपाउंड इंटरेस्ट निकाला। आपको पता है कि आठ परसेंट अगर किसी चीज का पांच सौ साठ है, देखो एक बात बताओ, आठ परसेंट अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट होगी तो आपको दो साल में कंपाउंड इंटरेस्ट कितना मिलेगा, आठ मिलेगा, प्लस आठ मिलेगा, और इस आठ पे भी आठ, आठ का आठ परसेंट जीरो पॉइंट छह चार, यानी आपको सोलह दशमलव छह चार परसेंट मिलेगा। अब आप देखो आपको आठ परसेंट दिया गया, आपको सोलह दशमलव छह चार परसेंट निकालना है। अगर आठ परसेंट बराबर इतना तो एक परसेंट बराबर सत्तर, एक परसेंट बराबर सत्तर, तो सोलह दशमलव छह चार परसेंट कितना हो जाएगा, सोलह दशमलव छह चार गुणे सत्तर, यानी एक सौ छाछठ दशमलव चार गुणे सात, सात चौको अट्ठाईस, सात छह बयालीस दो चौवालीस, सात छह बयालीस चार छियालीस और सात इक्यानवे सात चार ग्यारह, यानी कि इतना रुपये ब्याज मिल जाएगा। ऐसे भी कर सकते थे, या फिर ऐसे कहते हैं कि आपको पता है कि एक साल का ब्याज आठ परसेंट बराबर पांच सौ साठ है, यानी एक परसेंट बराबर सत्तर, यानी कि मूलधन कितना हो जाएगा सात हजार। अब अगर मूलधन सात हो गया तो आपको पता है कि सात हजार दो साल के लिए कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस क्या होता है, principal into rate by hundred का होल स्क्वायर, यानी सात हजार इंटू रेट आठ बटे सौ का होल स्क्वायर, यही हो जाएगा डिफरेंस। यहाँ से डिफरेंस कितना आता, डिफरेंस कितना आता, आप कहते हैं चौवालीस पॉइंट आठ आता। डिफरेंस अगर चौवालीस पॉइंट आठ है तो ये सिंपल इंटरेस्ट में जोड़ देते हैं, यानी कि ग्यारह सौ बीस में चौवालीस पॉइंट आठ जोड़ते तो आपका ग्यारह सौ चौसठ पॉइंट आठ आ जाता, जिस मेथड से मन करेगा। देखो प्रीति अकेले एक काम को तीस दिन में कर सकती है, प्रीति दीदी हैं ये तीस दिन में कोई कार्य निपटा सकती हैं। पायल दीदी हैं वो नब्बे दिन में पूरा कर सकती है। पायल ने शुरुआती अट्ठारह दिन तक काम कर लिया, अब देखो नब्बे दिन का काम था, अट्ठारह दिन उन्होंने कर लिया, यानी एक बटे पांच हिस्सा काम कर लिया, यानी अभी बचा कितना है, चार बटे पांच हिस्सा। अब इस चार बटे पांच हिस्सा को प्रीति को अकेले करना है। प्रीति तीस दिन में पूरा काम करती है, तीस दिन में पूरा काम, यानी एक काम करने के लिए तीस दिन लगता है, तो चार बटे पांच हिस्से को करने के लिए तीस गुणे चार बटे पांच दिन लगेंगे, यानी पांच एकम पांच, पांच छत्तीस, यानी कि चौबीस दिन लगेंगे। क्लियर हो गया? ये प्रश्न अच्छा है, देखिएगा। एक गेंदबाज शुरुआती चौदह मैचों में प्रति मैच औसतन बारह विकेट लेता है। ओ भाई क्या आदमी है, प्रति मैच औसतन बारह विकेट लेता है। उसने सभी अट्ठाईस मैचों में प्रति मैच औसतन बारह विकेट लिए, अंतिम चौदह मैचों में लिए गए विकेट। देखो आपको यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट समझने, चौदह मैच में उसके औसतन बारह विकेट थे, अट्ठाईस मैच वो खेलता है और उसका अभी भी एवरेज बारह विकेट, यानी कि चौदह लोगों का औसत वेट बारह था, अट्ठाईस लोग हुए तभी तब भी औसत वेट बारह, यानी औसत में कोई चेंज नहीं हुआ। तो जब औसत में नहीं चेंज हुआ, यानी कि जो चौदह के एक्सेट्रा, यानी अलग चौदह एक्स्ट्रा जो चौदह मैच खेले हैं उसमें अगर एवरेज में कुछ चेंज होता तो बारह से या तो बढ़ता, अगर जो अगले चौदह मैच है उसमें बारह से ज्यादा विकेट लेता तो एवरेज हमारा बढ़ता, और अगर उस चौदह बारह से कम विकेट लेता तो हमारा एवरेज घटता। लेकिन चूंकि बारह ही है, यानी कि जो चौदह मैच अगले उसने खेले उसमें कोई चेंज नहीं हुआ, यानी कि उसमें भी बारह मैच और बारह विकेट पर मैच ही ले रहा है, यानी एवरेज में कोई चेंज नहीं हो रहा है। ऐसे समझे। या फिर ऐसे देखो कि बारह मैच का एवरेज चौदह, अट्ठाईस मैच का एवरेज चौदह, तो अगले सोलह सॉरी चौदह मैच का एवरेज बारह और अट्ठाईस मैच का भी एवरेज बारह, कोई बात नहीं, जब एवरेज में चेंज नहीं हो रहा तो अगले चौदह मैच में भी कोई विकेट नहीं चेंज हुआ है, यानी एवरेज उसका भी हुआ है। ये देखो एक खिलाड़ी के छह मैचों में औसत सैंतीस रन है, उसका अपना औसत चालीस करने के लिए अगले मैच में देखो सैंतीस था, कितना करना है चालीस, यानी कितना बढ़ाना है तीन से। अभी एक चीज पे फोकस करो, अगर तीन बढ़ाना है, पहले कितने मैच थे छह, अभी एक मैच और खेलेगा यानी सात मैच में तीन तीन एक्स्ट्रा बढ़ाएगा तभी सैंतीस से औसत चालीस होगा। कि औसत बढ़ाना है, औसत बढ़ाने के लिए आपको पता है कि सब पे तीन तीन बढ़ाना पड़ेगा, यानी सात मैच पे तीन बढ़ाने के लिए उसे इक्कीस रन ज्यादा बढ़ाना पड़ेगा, किससे, जो अभी तक औसत चल रहा था उससे, यानी सैंतीस से इक्कीस रन ज्यादा बनाएगा, यानी वो अट्ठावन रन बनाएगा, तब जाके एवरेज उसका चेंज होगा। क्लियर हो गया? ये कहाँ गायब हो गया भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, हेलो भाई साहब, ठीक है, पानी चाहिए यार, पानी देने वाला कोई नहीं है, कहाँ चला गया, इसमें है कहीं, हाँ ये देखो अब बीच में आ गया। कहा कि एक व्यक्ति ने पंद्रह प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर एक निश्चित धनराशि ऋण पर दी और उस धनराशि पर छह वर्षों में प्राप्त ब्याज ऋण पे दी गई धनराशि से आठ रुपए आठ सौ रुपए कम है, धनराशि ज्ञात करो। पंद्रह प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज उधार दिया, छह वर्ष में जो धनराशि प्राप्त हुई वो मूलधन से आठ सौ रुपए कम है, ठीक है। आपको निकालना है ऋण पर दी गई धनराशि कितनी। देखो पंद्रह प्रतिशत अगर वार्षिक ब्याज की दर होगी तो छह वर्षों में कितना मिल जाएगा, नब्बे प्रतिशत। ये नब्बे प्रतिशत मिला है सिंपल इंटरेस्ट। कोई चीज अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, उससे नब्बे परसेंट किसी चीज का नब्बे परसेंट उससे कितना कम होगा, उससे दस परसेंट कम, और यही दस परसेंट ऑफ प्रिंसिपल दिया गया आठ सौ, यानी एक परसेंट ऑफ प्रिंसिपल बराबर अस्सी, हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा आठ सौ, यानी प्रिंसिपल बराबर कितना हो जाएगा आठ हजार, यानी कि मूलधन कितना था, कितना रुपया लोन दिया था आठ हजार, ठीक है। दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जिसमें पांच की वृद्धि करने पे वो चार और पांच दोनों से विभाज्य होती है। देखो चार और पांच दोनों से विभाज्य होने के लिए उसे बीस से विभाज्य होना पड़ेगा, बीस से विभाज्य होने के लिए यूनिट डिजिट जीरो हो और अगला अंक दो से डिविजिबल होना चाहिए, ठीक है। तो बीस से डिविजिबल होने के लिए अगर सौ की बात करें तो सौ या तो डिविजिबल है, देखो दो अंकों की सॉरी बीस पंचे सौ, सौ तीन अंकों की हो जाती है, तीन अंकों से तीन अंक हमें लेने नहीं है, दो अंक लेना है तो बीस चौको अस्सी, यानी कोई संख्या है दो अंकों की सबसे बड़ी जो चार और पांच से दोनों से डिविजिबल है, इसका मतलब कि वो बीस से डिविजिबल बनाना पड़ेगा, तो बीस से डिविजिबल सबसे बड़ी संख्या निकाल लो दो अंकों की अस्सी। अब कहा कि पांच जोड़ने पे अस्सी प्राप्त हो, यानी कि वो संख्या कौन सी हो जाएगी, अस्सी में से पांच निकाल दो पचहत्तर, यानी पचहत्तर में पांच जोड़ने पे वो डिविजिबल हो। ये देखो दो रेलगाड़ियां हैं साठ और छियानवे की चाल से एक ही दिशा में चल रही हैं, तेज रेलगाड़ी द्वारा धीमी रेलगाड़ी में बैठे व्यक्ति को पार करना। देखो अगर एक रेलगाड़ी में बैठा व्यक्ति दूसरी रेलगाड़ी में बैठे व्यक्ति को पार करना है, कहा गया दो ट्रेन है जो एक साठ के स्पीड से चल रही है और एक पंचानवे के स्पीड से चल रही है, सेम डायरेक्शन में चल रही है। अगर तेज रेलगाड़ी द्वारा इस रेलगाड़ी द्वारा इस में बैठे एक व्यक्ति को पार करने में टाइम लगता है। देखो अगर ये रेलगाड़ी ये रेलगाड़ी है कोई, इसमें बैठे व्यक्ति को पार करना है तो उसके द्वारा चली गई दूरी यानी कि डिस्टेंस ट्रेवल्ड हमेशा बराबर होती है लंबाई के, यानी कि उसकी लेंथ। अगर किसी व्यक्ति को पार करना है किसी ट्रेन को तो उसके द्वारा चली गई दूरी उसकी लंबाई के बराबर होगी, यानी ये कितनी दूरी, अगर इसकी लंबाई एल हो तो वो एल दूरी कवर करेगी उसको पार। अब चूंकि दोनों देखो सेम डायरेक्शन में चल रही है तो इनकी जो स्पीड होगी वो हो जाएगी पंचानवे माइनस साठ यानी पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे, रिलेटिव स्पीड पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे। अब चूंकि यहाँ पे देखो टाइम सेकंड में दिया गया तो इसको पांच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई करके मीटर पर सेकंड में निकाल लो, यानी कि पैंतीस ये किसी से कट रहा है नहीं, पैंतीस पंचे कितना होता है एक सौ पिचहत्तर बटे अट्ठारह मीटर पर सेकंड, ये आपकी स्पीड आ गई। एक सौ पचहत्तर बटे अट्ठारह मीटर पर सेकंड स्पीड है, टाइम बराबर छत्तीस सेकंड का है, तो डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, स्पीड इंटू टाइम, यानी कि एक सौ पचहत्तर बटे गुणे में छत्तीस, अट्ठारह एक कम अठारह, अठारह दूना छत्तीस, यानी एक सौ पचहत्तर गुणे तो यानी तीन सौ पचास मीटर आपकी। क्योंकि हमने डिस्टेंस को देखो स्पीड को मीटर पर सेकंड में लिया, टाइम को सेकंड में लिया, तो जो दूरी आएगी वो साढ़े तीन। तो हमेशा याद रखना कि अगर कोई ट्रेन किसी व्यक्ति को पार करना चाहिए तो उसके द्वारा डिस्टेंस जो ट्रेवल्ड होगी उसकी लंबाई के बराबर होगी, सिंपल सी बात। देखो एक दीवार को पूरा करने में विजय को रमेश से चालीस प्रतिशत अधिक समय लगता है। देखो दीवार को पूरा करना है, विजय जो भाई साहब हैं और रमेश भाई साहब, रमेश से चालीस प्रतिशत अधिक समय विजय को लगता है, यानी इनको चालीस परसेंट ज्यादा लगता है। अगर अगर दोनों एक साथ काम करते हैं तो पच्चीस दिन में पूरा हो सकता है, यानी काम को ये पच्चीस दिन में पूरा कर सकते हैं अगर दोनों एक साथ काम करें तो, ठीक है। तो कहा कि विजय अकेले करे, तो अगर इसको ज्यादा टाइम लगता है, इसका मतलब अगर देखो कि कोई कार्य अगर ये पांच दिन में करता है तो ये सात दिन में करता है, चालीस परसेंट ज्यादा समय का मतलब यही होगा। इन दोनों का गुणा कर पैंतीस, मान लो पैंतीस यूनिट टोटल कार्य, पैंतीस यूनिट टोटल कार्य है, ठीक है, या ऐसे ना मान लो, ठीक है, पहले ऐसे देखो मैं क्या समझा रहा हूं आपको। अगर विजय रमेश से चालीस परसेंट ज्यादा काम, चालीस परसेंट ज्यादा टाइम लगता है, यानी कि अगर इसको पांच दिन किसी कार्य को करने में लगता है तो इसको सात दिन लगता है। बोलो क्लियर है? यानी विजय को कोई कार्य करने में सात दिन लगता है, रमेश को पांच दिन लगता है। यानी इनकी आपको एक चीज बता दूं कि अगर लिया गया टाइम टी वन और टी टू है तो इनकी इफिशियंसी का अनुपात हो जाता है टी टू बटे टी वन। हमेशा याद रखना कि अगर अगर दो व्यक्तियों के द्वारा लिए गए समय का अनुपात टी वन और टी टू है, अगर दो व्यक्तियों द्वारा लिए गए समय का अनुपात T one ratio T two है तो उनके द्वारा एफिशिएंसी का अनुपात टी टू बटे टी वन होगा। यानी विजय अगर सात दिन लेता है और रमेश पांच दिन लेता है तो विजय द्वारा एक दिन में किया गया कार्य, इसको पलट दो, सात बटे पांच नहीं पांच बटे सात, यानी विजय एक दिन में करता है पांच यूनिट और रमेश करेगा सात।
अब दोनों एक साथ करेंगे तो बारह यूनिट एक दिन में होगा और बारह यूनिट करते हुए पच्चीस दिन लगते हैं, यानी टोटल वर्क आ गया यहाँ से। और इसको करना किसने, विजय ने। विजय एक दिन में करता है पांच, तो ये हो गया टोटल वर्क। और एक दिन में किया गया कार्य विजय द्वारा पांच है, तो टाइम कितना लगेगा, बारह गुणे पच्चीस बटे पांच, यानी बारह पंचे साठ दिन। सिंपल सी बात। रुपेश ने एक परीक्षा में बीस प्रतिशत अंक प्राप्त हुए और बीस अंकों से उत्तीर्ण हो गया, अनुत्तीर्ण हो गया, यानी फेल हो गया। रुपेश को कितने परसेंट अंक मिलते हैं? रुपेश को मिले ट्वेंटी परसेंट अंक, किसका, टोटल मार्क्स का, और फिर भी बीस अंक से फेल हो गया। यानी अगर मैं पासिंग मार्क्स की बात करूं, पासिंग मार्क्स हो जाएगा twenty percent plus twenty marks. बोलो क्लियर? कहा गया यदि वो सत्तर प्रतिशत अंक प्राप्त करता है तो उत्तीर्ण अंकों से पांच अंक अधिक प्राप्त होते हैं। यानी अगर वो सत्तर परसेंट अंक प्राप्त करता तो उत्तीर्ण अंकों से यानी पासिंग मार्क्स से कितना अंक ज्यादा होते? और अभी हमने पासिंग मार्क्स बराबर लिखा है कि बीस परसेंट प्लस ट्वेंटी मार्क्स, बीस परसेंट प्लस ट्वेंटी पीएम की वैल्यू होगी पासिंग मार्क्स की, प्लस पांच, यानी कि सत्तर परसेंट बराबर किसी परीक्षा में उत्तीर्ण किए गए ओ अर्जित किए गए सत्तर परसेंट मार्क्स बराबर हो जाएगा बीस परसेंट मार्क्स प्लस पच्चीस, यानी हम यहाँ से कह सकते हैं पचास परसेंट मार्क्स बराबर पच्चीस, यानी अगर किसी परीक्षा के पचास परसेंट मार्क्स पच्चीस हैं तो आपका परीक्षा कितने नंबर की हो रही है, पचास। अगर किसी परीक्षा के पचास परसेंट अंक पच्चीस के बराबर है तो परीक्षा पचास परसेंट की हो रही है। अब अगर पचास परसेंट की हो रही है तो आप कह रहे हैं कि पासिंग मार्क्स बीस परसेंट से बीस मार्क्स ज्यादा है, बीस परसेंट, पचास का बीस परसेंट दस, दस से बीस मार्क्स ज्यादा है, यानी कि तीस मार्क्स, पासिंग मार्क्स तीस मार्क्स। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया। देखो सत्तर परसेंट पाता है तो पासिंग मार्क्स से पांच मार्क्स ज्यादा। अब देखो एग्जाम में कैसे करना है, एग्जाम में आपको सीधे एग्जाम में ट्रिक लगानी है। क्या लगानी है? आपने कहा सत्तर परसेंट मार्क स्कोर करता है और एक जगह बीस परसेंट, यानी दोनों का डिफरेंस पचास परसेंट मार्क्स। नंबर यहाँ पे पांच नंबर ज्यादा पाता है, यहाँ पे बीस नंबर कम, यानी कि ये पच्चीस नंबर, यानी जो पचास परसेंट डिफरेंस है वो पच्चीस मार्क्स के बराबर है, यानी पचास परसेंट पच्चीस मार्क्स, यानी कि पच्चीस हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा, पचास मार्क्स, हंड्रेड परसेंट पचास मार्क्स हो जाएगा, यानी कि पचास नंबर की परीक्षा और ये पासिंग मार्क्स निकालना था, तो आप कह रहे हैं इसका बीस परसेंट प्लस बीस, यानी कि पचास का बीस परसेंट प्लस बीस, तीस मार्क्स हो जाएगा। क्लियर हो गया? श्वेता, श्वेता पानी दे दो, पानी पानी। देखिएगा कहा गया पी क्यू आर का अनुपात इतना है तो इसका देखो जब पी क्यू आर का अनुपात दिया जाए, पी रेशियो क्यू रेशियो, पानी दे दो, सुनाई नहीं पड़ रहा क्या? P ratio Q ratio R बराबर दो रेशियो तीन रेशियो पांच, ठीक है। अब आपको पी बटे दो, क्यू बटे छह, आर बटे पांच करना है, तो सीधे सीधे क्या काम करो, पी बटे यहाँ पे दो किया गया, यहाँ पे क्यू बटे छह किया गया और आर बटे पांच किया गया, आर बटे पांच किया गया, तो इसके बटे में दो कर दो, इसके बटे में छह कर दो, कैमरे में आ रही हूँ, इसके बटे में पांच कर दो, तो दो बटे दो कितना हो जाएगा एक, तीन बटे छह कितना हो जाएगा एक बटे दो, और पांच बटे पांच एक रेशियो। अब आपको पता है, एक मिनट पानी पी लेते।
देखो अगर P बटे दो, Q बटे छह और R बटे पांच की वैल्यू हमने निकाली एक रेशियो एक बटे दो रेशियो एक, तो आपको पता है रेशियो को सिंप्लीफाई करना है, जो हर रहे, हर अगर सब में हर होते तो उनका एलसीएम लेते गुणा कर देते, यहाँ पे एक में ही है तो दो से गुणा कर दो, दो रेशियो एक रेशियो दो हो जाएगा, दो रेशियो एक रेशियो दो आपका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, एक वस्तु को तैंतीस सौ रुपए में बेचने पर, एक वस्तु को तैंतीस सौ रुपए में हमने बेचा, अर्जित लाभ उस वस्तु को उनतीस सौ सत्तर में बेचने पे हानि का दस गुना। देखो तैंतीस सौ में बेचा तो प्रॉफिट हुआ होगा तैंतीस सौ माइनस सीपी का, और उनतीस सौ सत्तर में बेच रहे हैं तो कुछ लॉस हुआ है, उनतीस सौ सत्तर में बेचने पे कितने का लॉस होगा, कॉस्ट प्राइस माइनस उन्नीस सौ सत्तर। आपसे कहा गया कि ये जो प्रॉफिट है ये इस लॉस का दस गुना, ये तो कहा गया। तो आपसे कहा गया कि तीस प्रतिशत का लाभ लेने के लिए विक्रय मूल्य कितना होना चाहिए, इसको सॉल्व करो। देखो इधर सीपी इधर दस सीपी यानी ग्यारह सीपी बराबर कितना हो जाएगा तैंतीस सौ, और ये उनतीस सौ सत्तर यानी कि तैंतीस सौ और ये उनतीस सात सौ जुड़ जाएगा तैंतीस सौ। एक मिनट एक मिनट, बैटरी डिस्चार्ज होने वाली है, अभी ऑफ हो जाता है सिस्टम में, एक मिनट रुक जाओ, सॉरी अभी ओके है ना। देखो अब आपसे क्या कहा गया, यहाँ पे मैं फिर से समझा रहा हूँ। हमने कहा कि तैंतीस सौ में बेचने पे कुछ प्रॉफिट हो रहा है जो कि उनतीस सौ सत्तर में बेचने पे जो नुकसान हो रहा है उसका दस गुना है। हमने कहा इधर सीपी मैं लिख के समझा दे रहा हूँ, यानी तैंतीस सौ माइनस सीपी बराबर दस सीपी माइनस उनतीस सात सौ। बोलो क्लियर। तो ये माइनस सीपी प्लस सीपी यानी कि ग्यारह सीपी बराबर उनतीस सात सौ प्लस तैंतीस सौ, उनतीस तीन बत्तीस और एक तैंतीस हजार। अब ये कैलकुलेशन सीख जाना, ग्यारह सीपी बराबर तैंतीस हजार यानी सीपी बराबर तीन हजार, यानी वस्तु का क्रय मूल्य कितना हो गया तीन हजार। अब हमें कितने पे बेचना था, हमें तीस परसेंट का लाभ लेना है, तो तीन हजार का तीस परसेंट कितना हो जाएगा नौ सौ, यानी कि तीन हजार में नौ सौ लेके बेचेंगे यानी उनतालीस सौ रुपए का बेच देंगे। क्लियर हो गया, समझ रहे हो? देख रहे हो शादी के बाद कितनी जिंदगी खराब होती है, तुम्हारी ना हो यार, ठीक है। देखो दो संख्याओं का गुणनफल इकतालीस सौ सात है, इन संख्याओं का महत्तम समापवर्तक सैंतीस है। देखो दो संख्याओं का गुणनफल इकतालीस सौ सात है, उनका एचसीएफ, अगर एचसीएफ दिया ग्रेट, जहां पे दिया जाए ग्रेटेस्ट कॉमन मल्टीपल, इसका मतलब हो गया जीसीएम या हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है। ग्रेटेस्ट कॉमन मल्टीपल मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर।
किसी चीज का एचसीएफ, दो संख्याओं का एचसीएफ सैंतीस है, पहली संख्या सैंतीस ए के फॉर्म की हो जाएगी, दूसरी संख्या सैंतीस बी के फॉर्म की हो जाएगी। यहाँ पे ए और बी जो दोनों होंगे वो को प्राइम नंबर होंगे। क्यों? क्योंकि अगर को प्राइम नंबर ना होते, सहभाज्य संख्याएं ना होती, तो इनका जो एचसीएफ है वो सैंतीस ना होकर सैंतीस से बड़ा होता। अब आपको पता है कि जो संख्याएं सैंतीस ए और सैंतीस बी आ गई तो हम कह सकते हैं सैंतीस ए इंटू सैंतीस बी, ठीक है। आपको पता है, देखो अगर हम कहें दो संख्याओं का, दो संख्याएं आगे सैंतीस ए और सैंतीस बी, ठीक है, तो हमने कहा कि इनका हमें निकालना क्या है, ग्रेटर नंबर निकालना, ठीक है। हमने कहा इनका प्रोडक्ट कितना है, सैंतीस ए और सैंतीस बी का प्रोडक्ट दिया गया इकतालीस सौ सात, इनका प्रोडक्ट सैंतीस से काटो, सैंतीस से काटोगे सैंतीस से कम सैंतीस, चार चालीस सैंतीस एक सौ ग्यारह, सैंतीस से कटेगा तीन, यानी ए इंटू बी बराबर तीन है, यानी हम कह सकते हैं ए गुणे बी बराबर एक गुणे तीन। हमें बड़ी वाली संख्या निकालनी है, हम मान लेते हैं बी बराबर तीन हो गया, बी बराबर तीन हो गया तो बड़ी वाली संख्या कितनी हो जाएगी, सैंतीस इंटू बी, यानी कि एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह सॉरी एक सौ ग्यारह। समझ में आ गया, समझ में आ गया। तो ग्रेटेस्ट कॉमन मल्टीपल जहां कहीं पे दिया जाए वहां पे समझ जाना। आगे नौ क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का औसत, देखो प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना होता है, n into n plus one by two, पता है ना, पता है ना, यानी कि यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूं sum of first n natural numbers, यानी प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग एस एन बराबर होता है n into n plus one by, पता है ना। अगर इनके स्क्वायर का सम पूछा जाए, अगर स्क्वायर का सम यानी कि लिख लेना sum of squares of first n natural numbers, ये बराबर होता है n into n plus one into two n plus one by में, सॉरी एक मिनट, हो n into n plus one, ठीक है अब सही, n into n plus one by में two n into two n plus one बटे छः। और अगर इसके क्यूब का सम पूछा जाए तो इसी का स्क्वायर कर देना। बोलो क्लियर हो गया। अब हमें क्या निकालना है, हमें दिया गया, अब ये सब भूल जाओ क्या क्या चीजें थी, पहले तो हम इस पे आ जाते हैं, हमें जो प्रश्न में निकालना था उस पर आ जाते हैं, उसके बाद हम अपना क्रियाकलाप शुरू करते हैं। हमें निकालना था, हमें कहा गया था average of nine consecutive natural numbers. आपको पता है कि sum of first n natural number अगर इतना होता है तो इसका एवरेज अगर मैं कहूँ तो ये सम हो गया। आपको पता है एवरेज बराबर क्या होता है, एवरेज बराबर होता है सम बटे नंबर ऑफ नंबर्स। आपको पता है सम है n into n plus one by two और बटे में एन करेंगे तो एन ही आ जाएगा, यानी हम कह सकते हैं कि average of first n natural numbers ये बराबर हो जाएगा एन प्लस वन बाई टू। तो आपसे क्या कहा गया, average of nine consecutive natural numbers, ये क्या हुआ, ठीक है, ये फर्स्ट का निकाल रहा हूँ, ठीक है। तो कहा गया what is smallest number among दो। देखो हमेशा समझो, ये मैं क्यों समझा रहा था आपको, ताकि आगे वाले आने वाले प्रश्नों में जरूरत पड़ेगी। अब कहा गया, इस प्रश्न में कहा गया नौ क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का औसत। देखो अगर पदों की संख्या विषम, यहाँ पे ऐसा याद रखना, अगर नंबर ऑफ टर्म्स।
बराबर विषम यानी कि ऑड। तो जो औसत होता है, एवरेज होता है, अगर कॉन्जिक्यूटिव नंबर से यानी कि क्रमागत संख्या है तो होता है ऑड यानी number n plus one by two term जो होगा वही एवरेज हो जाएगा। तो नौ प्लस एक बटे दो यानी कि दसवां, दस बटे दोवां यानी पांचवा पद जो होगा, फिफ्थ टर्म जो होगा वो आपका एवरेज हो जाएगा। अब नौ क्रमागत संख्या लिखी है जिसमें पांचवा टर्म इक्यावन है, तो चार संख्या इससे पहले होगी, चार संख्या इसके बाद, तो सबसे छोटी संख्या कौन सी हो जाएगी, इक्यावन माइनस चार, सबसे बड़ी संख्या इक्यावन प्लस चार। आपसे क्या पूछा गया था, व्हाट इज स्मॉलेस्ट नंबर, तो इक्यावन माइनस चार सैंतालीस आपका संख्या हो जाएगी, ठीक है। और अगर मान लो यहाँ पे दस दिया गया होता कि एवरेज ऑफ दस कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर, तो आप कहते कि तब एवरेज क्या होता, तब एवरेज बराबर हो जाएगा, अगर एन इवन है तो होता है n by two term plus n by two plus one term, जैसे मीडियन निकालते हैं बटे में दो, यानी कि तब होता पांचवा पद प्लस छठवां पद बटे दो, ये जो होगा वो एवरेज आता है, यानी पांचवें और छठे पद का योग ये हो। क्लियर हो गया? तो इस तरह से निकालेंगे। अगर एक आदमी ने आठ किलोमीटर, सोलह किलोमीटर, चौबीस और बत्तीस की चाल से सात किलोमीटर की चार दूरियां तय करी, उसकी औसत चाल क्या है? देखो हमें दूरी से मतलब ही नहीं है, हमें ये याद रखना है आठ, सोलह, चौबीस और बत्तीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, छियानवे। हम मान लेते हैं छियानवे टोटल दूरी तय करी, पहले छियानवे, छियानवे एक बार, छियानवे दो बार, छियानवे तीन बार, छियानवे चार बार, यानी कि छियानवे को चार बार वो ट्रिपल कर। छियानवे को अगर आठ से जाएगा तो बारह घंटे लगेंगे, छियानवे को सोलह से जाएगा तो छह घंटे लगेंगे, छियानवे को चौबीस से जाएगा तो चार घंटे लगेंगे, छियानवे को बत्तीस से जाएगा तीन घंटे लगेंगे। यानी कितने भी टुकड़े में हमें छियानवे से बस मतलब रखना, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, छियानवे गुणे चार, ओहो सॉरी सॉरी छियानवे किलोमीटर नहीं गया है ना यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे मैं समझा क्या रहा था, मैं समझा क्या गया, एक ये अभी छोड़ो, ये अभी इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं, इसको अभी अलग रखो, हम आते हैं पहले इस पे, ठीक है। हमसे कहा गया सात किलोमीटर की दूरी, देखो सात सात चार बार गया, यानी कि सात गुणे चार और बटे पहला सात जाने में कितना टाइम लगा होगा, सात बटे आठ घंटे का, दूसरा सात जाने में कितना टाइम लगा होगा, सात बटे सोलह घंटे का, तीसरा सात जाने में सात बटे चौबीस घंटे का, और चौथा सात बटे बत्तीस। अगर सात हर जगह से काट दो तो आपको एक बटे सोलह, एक बटे, यानी इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, इसका एलसीएम हो जाएगा छियानवे। यहाँ पे किससे गुणा होगा, बारह से, यहाँ पे छह से, यहाँ पे चार से, यहाँ पे तीन से, और ऊपर चार हो जाएगा। यानी ये छियानवे गुणे चार बटे बारह धन छह गुणे धन चार गुणे तीन, यही आपकी एवरेज स्पीड हो जाएगी। यही तो मैं समझा रहा था। एवरेज स्पीड के लिए आप क्या काम किया करो, पहले जितने टुकड़े हैं, कितने टुकड़े थे, चार, तो इनका एलसीएम लो, यानी एलसीएम गुणे जितने टुकड़े हैं चार बटे में आठ से छियानवे जाने में बारह, आठ से सोलह से छियानवे जाने में छह, चौबीस से छियानवे जाने में चार और बत्तीस से छियानवे जाने में तीन। ये सीधे मैं लिख सकता था, तो यही मैंने लिखा था। अब इसी को सॉल्व करना है, यानी चार गुणे छियानवे बटे में बारह छह अट्ठारह चार बाईस तीन पच्चीस, चार गुणे छियानवे कितना हो जाएगा, चार गुणे सौ कितना होता है चार सौ, चार सौ में से कितना घटा देंगे सोलह, यानी कि तीन सौ चौरासी बटे पच्चीस, यही आपका एवरेज स्पीड हो जाएगी। बोलो क्लियर है?
कहा गया average of five numbers is 75, average of first two, देखो एवरेज ऑफ फाइव नंबर्स कितना दिया गया 75। पहली दो संख्याओं का, इसमें से पहली दो फर्स्ट और सेकंड का एवरेज जो है वो थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ के एवरेज से छह गुना है, यानी कि पहली दो का एवरेज सिक्स एक्स है अगर तीसरे, चौथे और पांचवें का एवरेज एक्स है। अब एक बात बताओ, सिंपल सी बात, <clears throat> इसको थोड़ा मैं क्लियर लिख देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। देखो पहली दो का एवरेज कितना है छह एक्स और लास्ट तीन का एवरेज कितना है एक्स। तो अगर मैं एवरेज निकाले जाऊँ तो पहली दो का योग कितना हो जाएगा बारह एक्स और लास्ट तीन का योग कितना हो जाएगा तीन एक्स। तो ये टोटल योग हो गया और बटे संख्याओं की संख्या पांच, तो ये तीन एक्स इनका एवरेज हो जाएगा और तीन एक्स बराबर पचहत्तर दिया गया, यानी यहाँ से एक्स बराबर कितना आ गया पच्चीस। जब एक्स बराबर पच्चीस हो गया तो आपसे कहा गया था प्रथम दो संख्याओं का योग, यानी कि सिक्स एक्स आपसे पूछा गया था, अगर एक्स बराबर पच्चीस तो सिक्स एक्स बराबर डेढ़ सौ। ओहो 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 चलिए <laughs> ये एवरेज आ गया डेढ़ सौ, क्योंकि इनका योग तो डेढ़ सौ नहीं है ना इनका। अगर आपको पता है x बराबर पच्चीस आ गया, पहली दूसरी संख्या का एवरेज छह एक्स है, यानी इनका योग कितना है बारह एक्स, छह एक्स बराबर अगर दो सौ डेढ़ सौ तो बारह एक्स बराबर तीन सौ। देख लो पढ़ाते पढ़ाते दिमाग ही हिल गया, सौ प्रश्न करवाना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। कहा गया एक मनी है जो तीन गुना हो जाता है सात साल तीन महीने में, सात साल तीन महीने मतलब सात सही एक बटे चार साल में कितना हो जाता है तीन गुना, यानी कि दो सौ परसेंट ब्याज मिलता है। सौ से तीन सौ हुआ यानी कि दो सौ परसेंट ब्याज, दो सौ परसेंट ब्याज अगर सात चौको अट्ठाईस एक उनतीस बटे चार वर्ष में मिलता है तो ब्याज की वार्षिक दर कितनी हो जाएगी दो सौ बटे उनतीस बटे चार, यानी चार ऊपर चला जाएगा बटे में उनतीस, यानी दो सौ चौको आठ सौ बटे उनतीस, टेबल पढ़ देना तो उनतीस, उनतीस दूना अट्ठावन बचेगा कितना बाईस, दो सौ बीस, उनतीस सत्ते कितना होता है दो सौ तेरह, दो सौ तीन, ये कितना बचा था अट्ठावन, दो सौ तीन, ये सत्रह बचेगा, यानी कि सत्रह बटे उनतीस, यानी कि सत्ताईस से सत्रह बटे उनतीस। अब सत्रह चौदह से ज्यादा है, चौदह पॉइंट पांच है, तो ये पांच से थोड़ा बड़ा, यानी सत्ताईस पॉइंट पांच आठ परसेंट आपका आंसर हो जाएगा। एक वस्तु का अंकित मूल्य उसके लागत मूल्य के साठ प्रतिशत से सात साठ प्रतिशत अधिक है, यानी कि सीपी अगर सौ था, अंकित मूल्य मार्केट प्राइस इससे साठ परसेंट ज्यादा है एक सौ साठ। अगर वस्तु को तीन सौ में बेची जाती है, ठीक है, if the article is sold for three hundred after offering a discount of twenty, देखो तीन सौ में तब बेची गई जब बीस का डिस्काउंट दिया गया, यानी कि मार्केट प्राइस कितनी हो गई तीन सौ में तब बेची गई जब बीस का डिस्काउंट, मार्केट प्राइस बराबर क्या होता है सेलिंग प्राइस प्लस डिस्काउंट, यानी कि मार्केट प्राइस तीन सौ, यानी जो हमने एक सौ साठ लिखा हुआ एक सौ साठ ना होकर कितना है तीन सौ बीस है, यानी कि कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा दो सौ। अगर एक सौ साठ बराबर तीन सौ बीस है तो सीपी दो सौ हो गया। अब आपसे कहा गया कि दो सौ, उसको लाभ कितना होता है, दो सौ की वस्तु है तीन सौ में बेची गई, आपको दिया गया है, कितना परसेंट लाभ पचास परसेंट, सिंपल सी बात।
Prince is thrice as good a workman as Raman, यानी कि प्रिंस जो है रमन का तीन गुना अच्छा काम करता है, यानी प्रिंस बराबर तीन रमन है। प्रिंस को कोई कार्य करने में रमन से अट्ठाईस दिन कम भी लगते हैं, वो कोई बात नहीं। यानी कि अगर मैं यहाँ से मानूं कि रमन एक यूनिट करता है तो प्रिंस तीन गुना करता है, यानी प्रिंस तीन यूनिट करता है। अगर रमन एक्स दिन में करता है और एक्स प्लस अट्ठाईस दिन में करता है तो ये एक्स दिन में करता है, ये थ्री इंटू एक्स बराबर एक्स प्लस अट्ठाईस, यानी टू एक्स बराबर, क्योंकि वर्क डन थ्री एक्स, और ये एक यूनिट पर डे करते हुए एक्स प्लस अट्ठाईस दिन में करता है, यानी कि वर्क डन तो बराबर है, एक ही काम तो करते हैं, तो थ्री एक्स बराबर एक्स प्लस अट्ठाईस यानी टू एक्स बराबर अट्ठाईस, यानी एक्स बराबर चौदह हो गया। अब आपसे कहा कि अगर दोनों मिलकर काम करें कितने दिन में हो जाएगा, आपने कहा टोटल काम कितना है, आपने कहा टोटल काम है बयालीस यूनिट, क्योंकि थ्री एक्स ही तो टोटल काम था, तो बयालीस यूनिट टोटल काम है, दोनों मिलके एक करता है एक, एक करता है तीन, तो दोनों मिलके चार यूनिट करेंगे। अरे देखो मेरे मालिक आका, थ्री एक्स टोटल वर्क हो गया, तो एक्स बराबर चौदह, टोटल वर्क बयालीस। अब दोनों मिलके एक दिन में करते हैं चार, तो कितने दिन लगेंगे, साढ़े दस दिन। छत्तीस संख्याओं का औसत पचास है, प्रत्येक संख्या में से टी घटा देते हैं। आपको पता है, मैंने बताया कि एवरेज में से कुछ घटाए कुछ जोड़े, हमें कोई मतलब नहीं। हमारा जो एवरेज है, मान लो कि एवरेज में कुछ के जोड़ा जाता है, मतलब प्रत्येक संख्या में के जोड़ा जाता है, एवरेज में के जुड़ जाएगा, के घटाएंगे तो एवरेज में से के घट जाएगा, अगर के से गुणा करेंगे प्रत्येक संख्या में तो एवरेज में के जुड़ जाएगा, गुणा हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर प्रत्येक संख्या में से टी घटाते हैं तो एवरेज में से टी घट जाएगा, यानी पचास माइनस टी हो जाएगा एवरेज, जो कि सत्ताईस देगा, तो टी बराबर तेईस। तीन संख्याएं ए बी सी जो इस रेशियो में है, सी अठारह कम है ए और बी के सम से। देखो इस प्रश्न को थोड़ा सा, एक मिनट यार, मतलब को थोड़ा और कलर चेंज करते हैं, कलरफुल दिखे ना, ठीक है, जिंदगी आसान। देखो ए बी सी पांच अनुपात चार अनुपात तीन के अनुपात है, ए बी और सी पांच चार और तीन के रेशियो में। देखो अगर मैं इनका रेशियो रेशियो में बात करूं तो ए पांच रेशियो, बी चार रेशियो और सी तीन रेशियो। कहा गया सी ए और बी के योग से, ए और बी का योग नौ रेशियो और सी तीन रेशियो, डिफरेंस कितना हो जाएगा सिक्स रेशियो, सिक्स रेशियो बराबर अट्ठारह, रेशियो एक रेशियो बराबर तीन। तो आपसे कहा गया था value of B, value of B कितनी है चार रेशियो, तो चार तीन बारह, क्लियर। तो इसी वजह से प्रश्नों को आराम से करो। ये देख रहे हो वो नोट पहली बार मैंने चेंज किया, ये अलग ही जिंदगी चल रही है इसकी। साठ प्रश्न अभी आधे पे पहुंचे हैं। अगर एक परीक्षा में नवीन को इक्कीस प्रतिशत अधिक प्राप्त अंक प्राप्त हुए और वो पच्चीस अंकों से उत्तीर्ण हो गए, यानी हम कहें पासिंग मार्क्स जो है वो कितना हो जाएगा इक्कीस परसेंट उसे प्राप्त हुए, पच्चीस अंक से फेल, यानी पच्चीस अंक और पाता तब वो पासिंग मार्क्स के बराबर। कहा गया अगर वो छियालीस परसेंट मार्क्स पाता तो वो पांच मार्क्स से फेल होता, यानी पासिंग मार्क्स जो है इसको छियालीस परसेंट और प्लस पांच मार्क्स पाता, ये दोनों पासिंग मार्क्स बराबर, तो ये दोनों आपस में राशियां बराबर हो जाएंगी, यानी इक्कीस परसेंट प्लस पच्चीस बराबर छियालीस परसेंट प्लस पांच, यानी हम यहाँ से कह सकते हैं कि पच्चीस परसेंट बराबर बीस। ये तो हो गया। अब देखो डिफरेंस लोगे परसेंटेज का तो छियालीस और इक्कीस का डिफरेंस पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट बराबर बीस। अगर किसी चीज का पच्चीस परसेंट बीस है तो वो संख्या पूर्णांक कितना हो जाएगा अस्सी। यही पूछा गया था मैक्सिमम मार्क्स कितने होंगे, बोलो क्लियर।
कहा गया गौरव शंभू से चार गुना अधिक कुशल, यानी कि जो गौरव भाई साहब हैं ये कुछ शंभू से चार गुना अधिक कुशल हैं, चार टाइम्स में शंभू के बराबर है, ठीक है। अगर गौरव को एक काम पूरा करने में शंभू से सड़सठ पॉइंट पांच दिन कम लगते हैं। अब देखो यहाँ से इनकी एफिशिएंसी पता चल गई, लाभ पता चली कि नहीं पता चली। आपने कहा अगर गौरव बराबर चार शंभू है तो गौरव चार यूनिट करते हैं और शंभू करते हैं एक यूनिट, ठीक है। एक यूनिट करते हुए अगर इनको एक्स, चार यूनिट करते हुए इनको एक्स दिन लगते हैं तो इनको x plus sixty seven point five days लगता है। ये तो दिया गया क्योंकि इनको sixty seven point five days ज्यादा लेते हैं गौरव से। तो आपसे कहा गया अगर दोनों एक साथ काम करें तो फोर एक्स बराबर एक्स प्लस यानी थ्री एक्स बराबर कितनी हो जाएगा, वर्क डन बराबर करेंगे यानी फोर एक्स बराबर वन इंटू इतना, तो थ्री एक्स बराबर यानी एक्स बराबर कितना हो जाएगा, टोटल वर्क कितना हो गया। अगर एक्स बराबर बाईस पॉइंट पांच तो हमने यही तो कहा था कि टोटल वर्क कितना हो गया फोर एक्स, यानी कि फोर एक्स कितना हो जाएगा बाईस पॉइंट पांच गुणे चार यानी कि कितना हो जाएगा नब्बे, नब्बे यूनिट टोटल काम है, इनको करवाना है। ये चार यूनिट करते हैं, ये एक यूनिट करते हैं, दोनों मिलकर पांच यूनिट करेंगे, नब्बे बटे पांच दिन लगेगा। क्लियर हो गया। अविनाश विपिन से ग्यारह गुना तेजी से एक मशीन चला सकते हैं, ठीक है। अविनाश जो है कलर चेंज करें, चलो कलर चेंज करते हैं। अविनाश विपिन से ग्यारह गुना तेजी से मशीन चला सकता है, इसका मतलब हो गया अविनाश जो है, यार ये कौन सा कलर चूज कर लिया, हाँ अविनाश जो है विपिन का ग्यारह गुना अगर काम कर लेता है तो अविनाश बराबर ग्यारह विपिन हमने कर दिया। और मशीन बनाने में उसे विपिन से सौ दिन कम, वही वाला समय हो गया कि इनको एक्स प्लस हंड्रेड लगता है, इनको एक्स लगता है, तो ये ग्यारह यूनिट पर डे करते हो, ग्यारह इंटू एक्स बराबर एक्स प्लस हंड्रेड यानी दस एक्स बराबर सौ, यानी एक्स बराबर दस, एक्स बराबर दस हो गया। तो कहा गया दोनों एक साथ करते हुए टोटल वर्क कितना हो गया एक सौ दस, दोनों एक साथ काम करेंगे तो बारह करेंगे, अच्छा नहीं एक को दस दिन लगा, एक को एक सौ दस दिन। यही पूछा गया था कि अविनाश और विपिन कितने कितने दिन में कर लेंगे, तो एक ने हमने कहा था एक्स दिन में, एक एक्स प्लस हंड्रेड दिन में, एक्स बराबर अगर दस हो तो एक दस दिन में, एक एक सौ दस दिन, ठीक है। बासठ नंबर प्रश्न पे आते हैं। ये प्रश्न देखो अब अच्छे प्रश्न आ रहे हैं, मैं ऊब गया यार ऐसे सड़े सड़े प्रश्न, इतने सड़े प्रश्न आए थे ना, मैं भी क्या करूं, मेरी कोई गलती नहीं है मालिक, ठीक है, मेरी कोई गलती नहीं दी जानी चाहिए। चलो ये प्रश्न देखो क्या कहा गया, एक समचतुर्भुज, समचतुर्भुज क्या होता है, एक ऐसा चतुर्भुज जिसके जिसकी चारों भुजाएं बराबर, ठीक है, समचतुर्भुज यानी वर्ग भी एक समचतुर्भुज है, इसके दो विकर्ण होते हैं, ये इसको इसको मिला दो, इसको इसको मिला दो। अगर मैं कहूँ थोड़ी देर के लिए इसका नामकरण, एक मिनट, अगर मैं इसका नामकरण डी वन कर दूं और इस वाले विकर्ण का नामकरण डी टू कर दूं, तो तीन चीजें जानना, क्या क्या जानना है। अगर इनके विकर्ण डी वन और डी टू हैं, पहली चीज होती है कि इनके डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर यानी विकर्णों के स्क्वायर का सम फोर टाइम्स ऑफ साइड के स्क्वायर के बराबर होता है, पहली चीज। दूसरी चीज जो इनकी एरिया होती है, एरिया बराबर होती है half into D one into D two. और तीसरी चीज आपको ये पता होना चाहिए कि पेरीमीटर बराबर होता है फोर इंटू साइड, ये तो सबको पता होगा। अब आपसे कहा कि समचतुर्भुज के विकर्ण दस और तीस है, तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल कितना, तो आप सीधे सीधे डी वन डी टू दिया गया था यानी half into D one into D two यानी दस इंटू तीस, तो दस तीस, तीन सौ का आधा डेढ़ सौ, क्लियर हो गया।
देखिएगा, कहा गया तीन संख्याओं का, एक मिनट में देख ले रहा हूँ रिकॉर्डिंग, हाँ ठीक है। कहा गया तीन संख्याओं x, y और z का औसत चौवन है। अच्छा प्रश्न, ध्यान से देखिएगा। देखो मैं लिख दे रहा हूँ, x, y, z का औसत चौवन है, यानी कि x plus y plus z बराबर एक सौ बासठ दे दिया गया। हमें नहीं मतलब क्या है क्या नहीं है, अभी बात छोड़ो। कहा गया x जो है y और z के औसत से दस अधिक है, यानी x बराबर है y और z का औसत, यानी y प्लस z बटे दो और प्लस दस चार, ठीक है। कहा गया y के बारे में बात की गई, y के बारे में बात करी गई तो y बराबर दिया गया y, y और z के औसत से, यानी y plus z by two से बारह अधिक है। तो आपसे कहा गया x माइनस जेड की वैल्यू निकालनी, यानी आपको निकालना क्या है x माइनस जेड, ठीक है। देखो अगर इसको और इसको मैं सॉल्व करूं, दोनों को घटा लूं, तो यहां से हमारा y माइनस एक्स बराबर बारह माइनस दस यानी कि दो मिल जाएगा, पहली चीज। और अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो यहां से दो से गुणा कर दो तो टू वाई बराबर y प्लस जेड प्लस चौबीस मिलेगा। यानी अगर इसको पूरे टर्म को इधर भेज दूं तो two y minus y minus z यानी y माइनस जेड बराबर चौबीस मिल जाएगा। अब देखो इसको देखो और इसको देखो, हमें z माइनस एक्स तक पहुंचना है, तो z माइनस एक्स तक पहुंचने के लिए अगर मैं इसमें से इसको घटा दूं क्या मिल जाएगा बताओ, z माइनस एक्स या x माइनस जेड निकालते हैं। हम क्या काम करते हैं, x माइनस जेड निकालते हैं। तो हम क्या काम करते हैं, इसमें से इसको घटा देते हैं, इसमें से इसको घटा देते हैं, तो ये कितना हो जाएगा y minus z minus y plus x बराबर चौबीस में से दो जाएगा बाईस, यानी y y कट गया, x माइनस जेड बराबर बाईस। नाइस क्वेश्चन, ये मेंस लेवल का प्रश्न है, नोट कर लेना इसको, ठीक है। अच्छा प्रश्न है, ट्रिकी प्रश्न है, ठीक है। अगले प्रश्न में पूछा गया, देखो आपको जब डेसिमल इसको क्या बोलते हैं, इसको बार वाली नंबर्स को, रिकरिंग डेसिमल को जब डेसिमल में बदलना हो, मतलब फ्रैक्शन में बदलना हो, तो आप पहले लिखो वो संख्या पांच बटे में कितने अंकों पे बार लगा है, एक अंक पे, तो उतनी बार नौ लगा दो, प्लस तीन के पावर बार यानी तीन बटे नौ, तो कितना हो गया आठ बटे नौ। अब आठ बटे नौ का मतलब आठ पे बार, ठीक है, जीरो पॉइंट आठ पे बार, तो ऐसे हो जाए जो भी हो जाए। कहा गया सतहत्तर सौ रुपए को ए बी सी के बीच इस प्रकार से बांटा जाता है कि ए के हिस्से का चार गुना, ए के हिस्से का चार गुना बी के हिस्से के दो गुना के बराबर है, यानी कि फोर टाइम्स ऑफ ए बराबर टू टाइम्स ऑफ बी, यानी हम कह सकते हैं बी बराबर टू ये दिया गया है। बोलो क्लियर, जो कि सी के हिस्से के छह गुना के बराबर है, यानी कि ये सी के हिस्से के छह गुना के बराबर है। तो आपको बताना है बी का हिस्सा कितना है। तो आप ऐसे देखो ना, फोर ए बराबर टू बी बराबर सिक्स सी को हम लिख सकते हैं टू ए बराबर बी बराबर थ्री सी लिख सकते हैं, और इन सबको छह के बराबर कर लो तो ए बराबर कितना आ जाएगा तीन, बी बराबर कितना आ जाएगा से सी बराबर आ जाएगा दो। हमें पता है कि तीनों का रेशियो, तीनों का सम तीन छह नौ दो ग्यारह, यानी ए बी सी के हिस्से का योग कितना हो गया ग्यारह, ग्यारह बराबर सतहत्तर सौ, यानी एक रेशियो बराबर है सात सौ, क्योंकि तीनों का मिलके तो सतहत्तर सौ रुपए मिले हैं हमें, और हमें पता है ग्यारह रेशियो बराबर सतहत्तर सौ यानी एक रेशियो बराबर सात सौ। आपसे पूछा क्या गया था, बी का शेयर, बी का हिस्सा कितना छह, यानी सात छह बयालीस सौ रुपए, सिंपल सी बात है। अगला प्रश्न यहाँ पे है, छाछठ नंबर पे पहुंच गए, आप थोड़ा तेज करते हैं, ठीक। डब्ल्यू और एक्स किसी कार्य को पच्चीस और पचहत्तर दिन में पूरा कर सकते हैं, डब्ल्यू पच्चीस दिन में और एक्स जो है पचहत्तर दिन में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। उन्होंने एक साथ काम करना शुरू किया, लेकिन डब्ल्यू ने कुछ दिन बाद काम छोड़ दिया और शेष कार्य एक्स ने पंद्रह दिन में किया। देखो सिंपल सी बात है, अगर कोई कार्य एक्स पंद्रह दिन तक करता है, यानी एक्स पचहत्तर दिन में पूरा कर सकता है, तो पंद्रह दिन में उसने कितना काम किया होगा, पंद्रह बटे पचहत्तर, यानी कि एक बटे पांच हिस्सा इसने अकेले किया, यानी इन दोनों ने मिल के चार बटे पांच हिस्सा किया होगा, क्योंकि ये अकेले अगर एक बटे पांच करता है तो दोनों ने मिलकर चार बटे पांच हिस्सा किया होगा। तो कहा गया शुरुआत के कितने दिनों में डब्ल्यू ने काम छोड़ा, आपको पता है डब्ल्यू करता है पच्चीस पच्चीस दिन में, ये पचहत्तर दिन में, दोनों का एलसीएम ले लो, यानी पचहत्तर आएगा, मान लेते हैं पचहत्तर यूनिट टोटल वर्क है। अगर पचहत्तर यूनिट टोटल वर्क है, डब्ल्यू एक दिन में तीन करेगा और ये एक दिन में एक करेगा। हमें पचहत्तर का चार बटे पांच हिस्सा इनने करवाना है, पचहत्तर का चार बटे पांच हिस्सा यानी पचहत्तर गुणे चार बटे पांच यानी साठ यूनिट हमसे करवाना है। हमें पता है शुरुआत के दिनों में ये दोनों एक साथ काम करते थे, यानी तीन यूनिट ये करता था, एक यूनिट ये, यानी दोनों मिलकर चार यूनिट करते थे, तो साठ यूनिट करने में कितना दिन लगा होगा, पंद्रह दिन, यानी पंद्रह दिन तक इन्होंने एक साथ काम किया, पंद्रह दिन तक इन्होंने एक साथ काम किया, बस सिंपल सी बात है। कहा गया एक पचास ओवर के गेम में ए ने तीन दशमलव छह रन पर ओवर पंद्रह ओवर में, यानी पंद्रह ओवर में औसत दिया गया, पंद्रह ओवर तक उनका औसत जो था वो तीन दशमलव छह रन प्रति ओवर था। कहा गया प्रत्येक प्रति रन प्रति ओवर कितना रन बनाया ताकि पैंतीस ओवर में दो सौ निन्यानवे का लक्ष्य, मतलब दो सौ निन्यानवे रीच द टारगेट ऑफ दो सौ निन्यानवे रन, यानी कि उनको दो सौ निन्यानवे रन तक पहुंचना है, तो अगले पैंतीस ओवर में कितना रन, मतलब कितने के औसत से बना। आपको पता है पंद्रह में तीन दशमलव छह के औसत से कितना बना होगा, पंद्रह गुणे तीन दशमलव छह, यानी पंद्रह छक्के नब्बे, पंद्रह तीन पैंतालीस नौ चौवन, यानी कि फिफ्टी फोर रन उन्होंने ऑलरेडी स्कोर कर लिया। उन्हें बनाना कितना था दो सौ निन्यानवे, यानी अभी कितना बनाना दो सौ निन्यानवे माइनस चौवन, यानी कि दो सौ पैंतालीस रन। दो सौ पैंतालीस रन उन्हें कितने ओवर में बनाना है, देखो पैंतीस ओवर में, कितने ओवर में, पैंतीस ओवर में। तो अभी टारगेट कितना होना चाहिए, इतने रन बनाने हैं, पैंतीस ओवर पड़े हैं, तो हमारे पास प्रति रन कितना, पांच से काट दो, पांच सत्ते पैंतीस, पांच से काटोगे पांच पच्चीस उनसठ, उनसठ बटे सात, ओहो सॉरी सॉरी पांच चौको बीस, पांच नौ पैंतीस, यानी कि उनचास बटे सात, यानी सात रन प्रति ओवर अगर बनाएंगे तभी वो कितने दो सौ निन्यानवे तक पहुंच पाएंगे। क्लियर हो गया।
ये इधर होगा प्रश्न, देखो ये भी अपने आप में एक पजल है सॉल्व करना। कहाँ चला गया उनहत्तर नंबर प्रश्न, भैया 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 मिल जाओ मिल जाओ भैया, ये है, ठीक है। क्या कहा गया, दो बटे पांच of market price is equal to three by दो बटे पांच मार्केट प्राइस का बराबर है तीन बटे चार ऑफ सेलिंग प्राइस। बस इसी को सॉल्व कर लो, यानी कि चार का यहाँ गुणा आठ मार्केट प्राइस बराबर पंद्रह सेलिंग प्राइस। मैंने क्या बताया, जिसके साथ जो लिखा हो वो उल्टा कर दो, यानी मार्केट प्राइस यहाँ से पंद्रह हो गया और सेलिंग प्राइस आठ हो गया। पंद्रह रुपया लिखा था, आठ में बेचा, यानी कितने की छूट, सात की, कितने पे, पंद्रह पे, तो परसेंटेज में पचास परसेंट से थोड़ी, यानी कि छियालीस परसेंट के करीब आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया। आपको अगला प्रश्न पता है, इधर लिखा हुआ था, तो आ जाते हैं सत्तर नंबर प्रश्न पे। स्वप्निल सोलह दिनों में एक सोफा बना सकता है। स्वप्निल के बारे में बात की गई, स्वप्निल सोलह दिनों में एक सोफा बना सकता है। हमने लिख दिया कि स्वप्निल जो है, स्वप्निल, ठीक है, स्वप्निल कोई है जो सोलह दिन में सोफा बना सकते हैं, और रेवती के साथ अगर काम करते हैं यानी स्वप्निल प्लस रेवती, तो एक सौ अट्ठाईस बटे सत्रह दिन में पूरा काम हो जाता है। तो सोलह और एक सौ अट्ठाईस बटे सत्रह, तो आपको पता है भिन्न का एलसीएम लेने के, भिन्न और आ, मतलब इंटीजर का एलसीएम लेने के लिए आप पहले अंश का एलसीएम ले लो, बस दैट्स इट. तो एक सौ अट्ठाईस एलसीएम है, हम मान लेते हैं एक सौ अट्ठाईस यूनिट टोटल वर्क है, यानी कि एक सौ अट्ठाईस यूनिट टोटल वर्क है। अगर सोलह दिन में एक सौ अट्ठाईस यानी एक दिन में आठ, ये एक सौ अट्ठाईस बटे सत्रह दिन में यानी एक दिन में सत्रह, दोनों मिलके सत्रह, एक अकेले आठ, यानी रेवती एक दिन में कितना करती है, नौ यूनिट। अब कहा गया रेवती को अगर एक सौ अट्ठाईस यूनिट पूरा करना हो तो कितने दिन लगेंगे, एक सौ अट्ठाईस बटे नौ। क्लियर हो गया। देखो पी क्यू आर के बीच में चौरासी सौ रुपए बांटे गए, पी क्यू आर, इनका अनुपात दो बटे तीन, तीन और एक बटे तीन। मैंने क्या बताया, हर का एलसीएम लो या हर से गुणा कर दो, तो तीन से गुणा कर दो तीनों जगह, यहाँ पे एक हो गया, यहाँ पे नौ हो गया, यहाँ पे दो, तो यही रेशियो हो गया। अब इनका रेशियो आ गया, आपसे आर का शेयर पूछा गया, आर को कितना मिलता है, एक हिस्सा आउट ऑफ दो नौ ग्यारह एक बारह, यानी एक बटे बारह हिस्सा चौरासी सौ का मिलेगा, कितना हो जाएगा, सात सौ रुपए। देखो ये अच्छा प्रश्न है, कहा कि तीन सौ चौरासी मीटर लंबी एक रेलगाड़ी एक बिजली के खंभे को बारह सेकंड में पार करती है। देखो अगर कोई रेलगाड़ी किसी बिजली के खंभे, किसी पॉइंट, किसी व्यक्ति, खड़े व्यक्ति को पार करती है, या मान लो व्यक्ति है इसको पार करती है, तो उसके द्वारा चली गई डिस्टेंस डी बराबर होती है उसकी लंबाई के, ठीक है। तो उसकी लंबाई कितनी दी गई, तीन सौ चौरासी मीटर। वो कितने सेकंड में पार करती है, यानी टाइम कितना दिया गया है, बारह सेकंड, यानी यहाँ से स्पीड कितनी हो जाएगी, तीन सौ चौरासी बटे बारह, यानी कि कितना हो जाएगा, बत्तीस मीटर पर सेकंड उसकी स्पीड हो गई। कहा गया वो एक और ट्रेन को पार करती है जिसकी लंबाई उतनी ही है और बारह सेकंड। देखो एक ट्रेन जब दूसरी ट्रेन को पार करती है और अपोजिट डायरेक्शन में मूव करती है तो उनके द्वारा चली गई दूरी, अगर इसकी लंबाई L1 हो इसकी लंबाई L2 हो तो इनके द्वारा चली गई दूरी L1 प्लस L2 के बराबर होती है। साथ ही साथ अगर इसकी स्पीड S1 हो तो इसकी स्पीड S2 हो तो इनकी रिलेटिव स्पीड जब अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगे तो S1 प्लस S2 हो जाएगी। हमसे क्या कहा गया, स्पीड ऑफ सेकंड ट्रेन निकालना है। आपको पता है स्पीड कितनी हो जाएगी, S1 प्लस S2 बराबर distance L1 plus L2। क्योंकि आपको पता है एक ट्रेन की लंबाई तीन सौ चौरासी और दूसरी ट्रेन भी कहा गया सेम लेंथ की है, देखो सेम लेंथ की, यानी ये दोनों S1 plus S two, L1 plus L two कितना हो जाएगा, तीन सौ चौरासी का दो गुना, यानी कि सात सौ अड़सठ। ये हो गया दूरी। आपको पता है स्पीड निकाल, स्पीड बराबर दूरी बटे समय। समय कितना है आपको पता है, इन दोनों को पार करने में बारह सेकंड लगता है, तो ये हो गई दूरी, और दूरी में समय से डिवाइड कर देंगे तो चाल आ जाएगी, बारह एक कम बारह, ये चौसठ हो जाएगा। S one plus S two बराबर चौसठ, तो अगर एस वन बत्तीस है तो ये क्लियर। अब ये भी नहीं निकालना था, आपको पता है, आपको पता है कि बारह सेकंड में पार करती थी, अब जब दोनों अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रही है तो दोनों की चाल भी जुड़ रही है और फिर भी बारह सेकंड लग रहे हैं, यानी एल वन और एल टू अगर दोनों बराबर है तो एस वन एस टू की भी बराबर हो जाएगा, क्योंकि टाइम बराबर लग रहा है, ऐसे भी कर सकते थे। अगर विद्यार्थियों की अधिकतम संख्या, अब देखो यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट है। अधिकतम संख्या का मतलब हाईएस्ट नंबर निकालना, हाईएस्ट मतलब एचसीएफ निकालना, हाईएस्ट नंबर बताने जिसके बीच एक हजार तीन चॉकलेट और सत्ताईस सौ तीन कैंडी इस प्रकार बांटी जाती है कि प्रत्येक विद्यार्थी को प्रत्येक चॉकलेट और कैंडी समान संख्या में। देखो अगर आपको ऐसा निकालना हो कि हाईएस्ट नंबर क्या हो सकता है तो आप दो नंबर जो दिए गए हैं एक हजार तीन और सत्ताईस सौ तीन का निकाल दो एचसीएफ। एचसीएफ कैसे निकलेगा, इससे इसमें डिवाइड करो, दो बार जाएगा तो ये कितना हो जाएगा दो हजार छह, बचेगा कितना, ये सात बच जाएगा, ये सत्तानवे बच जाएगा, छह सौ सत्तानवे, छह सौ सत्तानवे में से एक हजार तीन में डिवाइड करोगे एक बार जाएगा, छह सौ सत्तानवे बचेगा, ये कितना बचेगा देखो सात सौ, ये तीन सौ तीन और तीन सौ छह हो जाएगा, तीन सौ छह से छह सौ सत्तानवे में डिवाइड करोगे दो बार जाएगा, छह सौ बारह बचेगा, ये कितना बचेगा पचासी बचेगा, पचासी से तीन सौ छह में डिवाइड करोगे पचासी चौको चार बार नहीं जाएगा तीन बार जाएगा, ये दो सौ पचपन हो जाएगा, ये बचेगा कितना एक, और ये बचेगा आपका इक्यावन, इक्यावन से पचासी में डिवाइड करोगे इक्यावन इक्यानवे इक्यावन, ये कितना बचेगा आपका चौंतीस, चौंतीस से फिर इक्यावन में डिवाइड करोगे चौंतीस इक्यानवे चौंतीस, ये सत्रह बचेगा, सत्रह से चौंतीस को डिवाइड करो सत्रह दूना चौंतीस, ये कट जाएगा, यही आपका एचसीएफ हो जाएगा। अगर आप ऐसे नहीं निकाल पाए तो आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि एक हजार तीन को हम लिख सकते हैं सत्रह गुणे कितना उनसठ, सत्ताईस सौ तीन को लिख सकते हैं, सॉरी एक मिनट यहाँ पे लिख देता हूँ, एक हजार तीन को हम लिख सकते हैं सत्रह गुणे उनसठ, और ऐसे इसको मिटा देते हैं, ऐसे हम लिख सकते हैं, ऐसे हम सत्ताईस सौ तीन को लिख सकते हैं सत्रह गुणे कितना, कितना लिख सकते हैं एक सौ उनसठ। अब इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, एचसीएफ निकालना था, हमने कहा एचसीएफ हो जाएगा इन दोनों का जो कॉमन वाली राशि है, यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, बोलो क्लियर हो गया। अगला प्रश्न यहाँ पे है, अगले प्रश्न पे आ जाते हैं।
कहा गया ए और बी को कोई कार्य चौदह बटे तीन दिन में पूरा करने में लगता है, यानी ए और बी अगर कार्य को करें तो चौदह बटे तीन दिन लगते हैं। बी और sorry while B and C, यहाँ पे बी एंड सी का ले लें, बी और सी उसी कार्य को करते हैं तो उनको बारह बटे पांच दिन लगते हैं, और सी और ए वही कार्य करते हैं तो उनको सोलह बटे तीन दिन लगते हैं। कहा गया कि हाउ मच वह तीनों एक साथ काम करें तो काम का कितना हिस्सा दो दिन में पूरा कर सकते हैं। देखो चौदह बटे तीन, बारह बटे पांच और सोलह का एलसीएम लेना, चौदह बारह सोलह का एलसीएम लेने जाओगे, चौदह बारह सोलह का एलसीएम चौदह बारह सोलह लिखो। अगर मैं सोलह से काट दूं तो यहाँ का पूरा पूरा चार निकल जाएगा, यहाँ पे बचेगा तीन, यहाँ पे बचेगा सात, यानी सोलह गुणे सात गुणे तीन इनका एलसीएम हो जाएगा। टोटल वर्क मान लो सोलह गुणे सात गुणे तीन। अब चौदह बटे तीन दिन में इतना करते हैं तो एक दिन में किया गया कार्य कितना हो जाएगा, इसमें चौदह से डिवाइड करोगे तो ये कितना हो जाएगा, यानी देखो चौदह यानी सात इधर कटेगा और दो इधर, यानी आठ या चौबीस या बहत्तर यूनिट ये दोनों मिलकर करेंगे। बारह से डिवाइड करोगे तो बारह से कटने के लिए यहाँ से चार कट जाएगा, यहाँ से तीन कट जाएगा, यानी चार सत्ते अट्ठाईस पंचे एक सौ चालीस यूनिट ये दोनों मिलकर करेंगे। और सोलह से डिवाइड करोगे तो ये इक्कीस या तिरसठ यूनिट तीन। अब अगर तीनों को जोड़ दें तो यहाँ से टू टाइम्स ऑफ ए आ जाएगा, टू टाइम्स ऑफ बी आ जाएगा और टू टाइम्स ऑफ सी, यानी अगर जोड़ें तो यहाँ से हमें A plus B plus C बराबर कितना मिल जाएगा, ये दोनों जोड़ोगे तीन दो पाँच छह चार दस सात सत्रह, हासिल आई एक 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 दो और बटे में दो आ जाएगा। दो सौ पचहत्तर बटे दो ये कर सकते हैं एक दिन में। तो अगर ये दो दिन करते हैं तो दो सौ पचहत्तर बटे दो गुणे दो यानी दो सौ पचहत्तर यूनिट कर पाएंगे। अब दो सौ पचहत्तर यूनिट टोटल का कितना हिस्सा है, आप कहेंगे सोलह गुणे सात गुणे तीन, यानी हमारा काम कितना था सोलह गुणे सात गुणे तीन, यानी सोलह गुणे इकतीस काम, सोलह गुणे इक्कीस हमारा काम था। हमने कहा कितना हिस्सा किया, दो सौ पचहत्तर काम करते हैं किसमें से, सोलह गुणे इक्कीस में से, यानी तीन सौ छत्तीस में से। काट पीट दो, किससे कट रहा है, ये नौ से कट रहा है, सात पाँच बारह दो चौदह, नहीं किससे कट रहा है भाई, आपका आंसर हो गया दो सौ पचहत्तर बटे तीन से, से तीन सौ छत्तीस। बोलो क्लियर है। पांच शर्ट का क्रय मूल्य तीन शर्ट के विक्रय मूल्य के बराबर है, यानी पांच कॉस्ट प्राइस बराबर तीन सेलिंग प्राइस, यानी कि सेलिंग प्राइस कितना हो गया पांच, कॉस्ट प्राइस हो गया तीन, तीन में खरीद के पांच में बेची जाती है, दो का फायदा दो बटे तीन कितना परसेंट होता है, छाछठ पॉइंट छह सात परसेंट, ये आपका आंसर हो जाएगा। एक पुस्तक को, ये देखो ये प्रश्न देखो, एक पुस्तक को उसके अंकित मूल्य के पांच बटे बारह पे बेचने पे पचास परसेंट की हानि, अंकित मूल्य यानी कि मार्केट प्राइस के पांच बटे बारह पे अगर हम बेचते हैं तो पचास परसेंट की हानि, यानी कि सीपी के आधे पे बिकती है। यहाँ से हमारा सी एक चीज रिलेशन आ जाएगा, यानी सीपी इंटू छह बराबर पांच इंटू मार्केट प्राइस, कह सकते हैं नहीं कह सकते, हमने कहा बिल्कुल। तो कहा गया what will be ratio of market price and cost price, तो मार्केट प्राइस बटे कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा छह बटे पांच, ये इधर आ जाएगा पांच इधर आ जाएगा, ठीक है। ए एक काम को सात घंटे में, बी और सी इक्कीस बटे चार घंटे में, सी और ए सात बटे दो घंटे में, बी अकेले कितनी देर में। देखो ए कोई कार्य सात घंटे में, बोलो क्लियर है, बी और सी मिलके इक्कीस बटे चार घंटे में, ठीक है, और सी और ए मिलके सात बटे दो घंटे में। अब इसका एलसीएम ले लो, एलसीएम लोगे तो इक्कीस यूनिट आएगा।
इक्कीस यूनिट टोटल वर्क। अगर ये सात दिन में इक्कीस, एक दिन में तीन, ये इक्कीस बटे चार दिन में यूनिट, इक्कीस यूनिट एक दिन में चार, और ये सात बटे दो दिन में इक्कीस यानी एक दिन में छह यूनिट करेंगे। अब आप अगर आपसे कहा गया कि बी अकेले कितना कार्य कर लेगा, बी अकेले कितना टाइम में काम कर लेगा, देखो आपको पता है कि ए अकेले तीन यूनिट करता है, मैं पेन का कलर चेंज कर दे रहा हूँ, ए अकेले तीन यूनिट, ओ भाई ए अकेले तीन यूनिट करता है, ठीक है, और सी और ए मिलके छह यूनिट करते हैं, यानी कि यहाँ से सी कितना हो जाएगा तीन यूनिट, बी और सी मिलके चार यूनिट करते हैं, तो हमें बी तो निकालना है, बी और सी मिलके चार, सी अकेले ए तीन, तो बी अकेले एक, बी अगर अकेले एक करता है तो इक्कीस यूनिट करने में इक्कीस घंटे या इक्कीस दिन लगेंगे, जो भी हो। बोलो क्लियर हो गया मेरे भाई? अगले प्रश्न पे आ जाएं, चलो दुहाई दें। चलो यहाँ पे दो प्रश्न दिए गए हैं, पता नहीं क्या SSC कैसे करती है, ठीक है। देखो एक्स बिंदु पी से 12 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलना शुरू करता है, 12 प्रति 12 किलोमीटर प्रति घंटे से वो चाल चलना शुरू करता है। उसके 6 घंटे बाद वाई उसी बिंदु पी से 16 की स्पीड से चलना, देखो ये कोई बिंदु था, यहां से पी चलना शुरू किया, ठीक है, 12 की स्पीड से 6 घंटे चल चुका है, यानी यहाँ कहीं पे होगा 12 गुणे छह यानी कि बहत्तर किलोमीटर आगे होगा कहीं। बोलो क्लियर है? ये कौन है? एक्स, ये पी बिंदु। अब वाई यहां से चलना शुरू करता है, वाई 16 के स्पीड से चल रहा है इसी दिशा में, 16 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से, और ये भाई साहब एक्स भाई साहब 12 के स्पीड से इसी दिशा में चल रहे हैं। आपको पता है जब सेम दिशा में चलेंगे तो इनकी रिलेटिव स्पीड बराबर होती है S one minus S two, यानी चार किलोमीटर प्रति घंटे इनकी रिलेटिव स्पीड हो जाएगी। रिलेटिव स्पीड मतलब एक घंटे अगर ये चलेंगे तो इनके बीच की दूरी चार किलोमीटर कम होगी। इनके बीच की दूरी ऑलरेडी कितना है? बहत्तर किलोमीटर। तो बहत्तर किलोमीटर अगर चार किलोमीटर कवर करने में एक घंटे लगते हैं तो बहत्तर किलोमीटर में अठारह घंटे, यानी अट्ठारह घंटे बाद मिलेंगे। यानी वाई सोलह की स्पीड से अट्ठारह घंटे जब चल चुका होगा तब मिलेगा, यानी कितनी दूर बाद यहाँ कहीं पे मिलेंगे, जिसकी वैल्यू हो जाएगी सोलह की स्पीड से अट्ठारह घंटे। अट्ठारह का अट्ठे एक सौ चौवालीस दूना दो सौ अट्ठासी, यानी दो सौ अट्ठासी किलोमीटर दूर स्टार्टिंग पॉइंट से कहीं पे ये मिलेंगे। क्लियर हो गया? उन्यासी देख लेते हैं। चार संख्याओं का औसत चौबीस है, प्रथम दो संख्या और अंतिम दो संख्या, देखो चार संख्याओं का औसत चौबीस, प्रथम दो संख्याओं का औसत यानी फर्स्ट और सेकंड का औसत अंतिम दो संख्याओं के औसत से यानी थर्ड और फोर्थ के औसत से दो गुना, इनका औसत अगर एक्स है तो इनका औसत टू एक्स। योग निकाल लो, इन दोनों का योग कितना हो जाएगा चार एक्स, इन दोनों का योग कितना हो जाएगा दो एक्स, टोटल योग छह एक्स, छह एक्स बराबर कितना है, चार संख्याओं का औसत अगर चौबीस है तो छह एक्स बराबर छियानवे, यानी एक्स बराबर सोलह। तो आपसे क्या कहा गया था, what is sum of last two numbers, last two numbers का सम यानी कि टू एक्स निकालना, तो बत्तीस हो जाएगा। बोलो क्लियर है? बहुत सुंदर। ये भाई साहब पीछे लिखे हुए हैं कुछ लोग। टाइम एंड वर्क के प्रश्नों से मैं ऊब गया हूं, लेकिन मैं फिर भी करवा रहा हूं।
देखिएगा, अमन अकेले प्रतिदिन चार घंटे काम करके सात दिन में काम कर सकता है, यानी हम कह सकते हैं अमन के चार सते अट्ठाईस घंटे का काम है वो। गीता अकेले सात घंटे सात घंटे पर डे काम करे तो दो दिन में पूरा पूरा कर सकती है, यानी गीता के सात दूनी चौदह घंटे का काम है। अगर उस काम को सात दिनों पे पूरे करने के लिए उन्हें प्रतिदिन कितने घंटे काम करना होगा, सात दिन में पूरा करना। देखो अट्ठाईस और चौदह तो दोनों का एलसीएम ले लोगे, अट्ठाईस मान लेते हैं, जो एलसीएम आया अट्ठाईस या अट्ठाईस यूनिट टोटल काम। अब अट्ठाईस यूनिट को हमें कितने दिन में करवाना है इनसे, सात दिन में, यानी पर डे कितना दिन यूनिट काम होना चाहिए, पर डे चार यूनिट होना चाहिए। आपको पता है कि अगर ये एक यूनिट करते हैं, ये दो यूनिट करते हैं, ठीक है, ये एक, अरे अट्ठाईस घंटे में अट्ठाईस यूनिट यानी एक घंटे में एक यूनिट करते हैं, और ये चौदह घंटे में अट्ठाईस यूनिट यानी एक घंटे में दो यूनिट करते हैं। तो दोनों अगर एक घंटे काम करेंगे एक दिन में तो ये तीन यूनिट करेंगे। दोनों अगर एक दिन में एक घंटे काम करेंगे तो ये एक यूनिट ये दो यूनिट ये, यानी एक घंटे में तीन यूनिट। इन्हें करना कितना है पर डे, चार यूनिट, यानी कितना घंटे काम करना पड़ेगा, चार बटे तीन घंटे। अरे देखो भैया, एक घंटे में वो तीन यूनिट, तो चार यूनिट करने के लिए चार बटे तीन घंटे लगेंगे। क्लियर हो गया। ए एक दीवार को आठ दिन में और बी उसे तीन दिन में तोड़ सकता है। देखो ए भाई साहब आठ दिन में बना सकते हैं, प्लस लिख दिया यानी बना सकते हैं। बी उसे तीन दिन में तोड़ सकते हैं, यानी ये तीन दिन में ये डिस्ट्रक्टिव काम करते हैं। ए ने चार दिन तक काम किया यानी आधा काम हो गया होगा। फिर बी ने केवल दो दिन के लिए काम किया। देखो क्या कहा गया, ए ने चार दिनों तक काम किया और फिर बी केवल दो और दिनों के लिए ए के साथ काम करने के लिए शामिल हो जाता है। देखो पहले ये भूल जाओ, आधा काम ऑलरेडी हो चुका है, बोलो क्लियर है। अब अगर कहा गया कि ए मतलब जब ये आधा काम हो चुका है यानी ए ने चार दिन तक काम कर लिया, उसके बाद क्या होता है, बी जो है दो और दिनों के लिए ए के साथ शामिल हो जाता है, यानी कि ए करेगा एक दिन में एक बटे आठ हिस्सा और बी एक दिन में एक बटे तीन हिस्सा तोड़ेगा, यानी कि होगा कितना काम, एक बटे आठ, एक बटे तीन टूट रहा है और एक बटे आठ हो रहा है, यानी कि अगर आप देखेंगे तो पांच बटे चौबीस हिस्सा डेली टूट रहा है। दो दिन ऐसे टूटा यानी कि पांच बटे बारह हिस्सा काम का टूट चुका है। एक दिन में पांच बटे चौबीस टूट रहा है, यानी दो दिन में पांच बटे बारह हिस्सा टूट, यानी कि एक बटे दो हो चुका था, यानी छह बटे बारह हो चुका था, जिसमें से पांच बटे बारह इन्होंने तोड़ दिया। यानी जब बी दो दिन काम कर चुका होता है, यानी अब देखो ये छह बटे बारह था, ठीक है, पांच बटे बारह इसमें टूट गया, यानी अब एक बटे बारह दिन, एक बटे बारह हिस्सा काम का हो रखा। अब इस एक बटे बारह को ए को कंप्लीट करना है तो कितनी देर में हो जाएगा, यानी एक बटे बारह हो रखा है, करना कितना है, एक बटे बारह तो अभी भी हो रखा है ना, यानी कि ग्यारह बटे बारह करना है। ए एक दिन में करता है एक बटे आठ, तो ग्यारह बटे आठ करने के लिए ग्यारह बटे बारह बटे एक बटे आठ, चार तिया बारह, चार दूनी आठ, यानी कि बाईस बटे तीन दिन की आवश्यकता होगी। प्रश्न समझ में आया? देखो मैं फिर से समझा रहा हूँ, ये प्रश्न अच्छा है इस वजह से टाइम ले रहा हूँ।
ए आठ दिन में कर सकता है, बी उसे तीन दिन में तोड़ सकता है। हमने लिख दिया ए आठ दिन में, बी तीन दिन में। बोलो क्लियर हो गया। अब हमसे कहा गया ए ने चार दिन तक काम किया, चार दिन तक काम करेगा तो आधा काम वो हो जाएगा। फिर कहा गया बी दो दिन तक ए के साथ काम करता है। देखो ए एक दिन, बी एक दिन में एक बटे तीन हिस्सा तोड़ता है और ए एक दिन में एक बटे आठ हिस्सा बनाता है। यानी अगर हम कैलकुलेट करें दोनों एक साथ काम करेंगे तो पांच बटे चौबीस हिस्सा एक दिन में टूटेगा। दो दिन तक ये काम करते हैं यानी पांच बटे बारह हिस्सा इन्होंने तोड़ दिया। हमारे पास आधा काम हो रखा था, यानी कि छह बटे बारह कहें, छह बटे बारह हो रखा था, जिसमें से इन्होंने इस छह बटे बारह में से इन्होंने क्या काम किया, पांच बटे बारह तोड़ दिया, यानी बचा एक बटे बारह। एक बटे बारह हिस्सा अभी भी हो रखा है, यानी अभी कितना करना है ग्यारह बटे बारह, एक दिन में हो कितना रहा है एक बटे आठ, तो टाइम कितना लगेगा, काम खत्म। ठीक है, कहा कि प्रिंस रमन से तीन गुना अच्छा कारीगर है, ये तो हम कर चुके हैं ना, ऐसे प्रश्नों को बार बार क्यों करें। कहा कि यदि वार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज की चौवालीस प्रतिशत दर अर्धवार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज की एक्स प्रतिशत दर के समतुल्य, तो एक्स का मान कितना। देखो समझो, अगर रेट आर हो, ठीक है, तो अगर छमाही आर परसेंट लगता हो तो इसका रिजल्टेंट कितना हो जाता है, R plus R plus R गुणे आर बटे सौ, यही होता है। तो ये बराबर चौवालीस दिया गया, तो आप सीधे कहेंगे आर बराबर बीस, क्योंकि बीस प्लस बीस चालीस और ये चार चौवालीस हो जाएगा। यानी कि अगर हम कहें कि चौवालीस परसेंट कंपाउंड इंटरेस्ट एनुअल है तो हाफ ईयरली में कितना हो जाएगा, आप कहेंगे हाफ ईयरली में चौवालीस के आधे से तो कम होगा, यानी कि बाईस से तो कम होगा। देखो बाईस से कम ये दोनों ऑप्शन तो हो नहीं सकते थे, तुक्का मारना था तो भी इससे आते, तुक्का मारना था तो बीस का सक्सेसिव निकालते, बीस प्लस बीस और प्लस बीस गुणे बीस बटे सौ, यानी कि चार चौवालीस हो जाता है। क्लियर हो गया। ये देखो ये प्रश्न अच्छा है। देखिएगा अगले प्रश्न में क्या कहा गया, कहा गया एक कंपनी में बयालीस कर्मचारी हैं, सत्ताईस कर्मचारियों का औसत वेतन इकतालीस सौ रुपए प्रति माह है। देखिएगा क्या कहा गया, मैं पेन लेता हूं, ठीक है। बयालीस कर्मचारी हैं जिनका एवरेज सैलरी सत्ताईस लोगों की कितना है, इकतालीस सौ रुपए महीने। यानी जो ये सत्ताईस लोग हैं, मैं थोड़ा सा इसको ऊपर कर रहा हूँ, ठीक है। देखो ये सत्ताईस जो लोग हैं ये लोग औसत से कितना कम लेके आ रहे हैं, बहत्तर सौ से इकतालीस सौ कितना कम है, इकतीस सौ रुपए, यानी कि इकतीस सौ रुपए। पहले ऐसे देखो, सत्ताईस कर्मचारियों का वेतन इकतालीस सौ रुपए प्रति माह, तेरह कर्मचारियों का औसत वेतन इकसठ सौ रुपए प्रति माह है, सभी कर्मचारियों का औसत वेतन बहत्तर सौ रुपए प्रति माह। यानी कि ये जो सत्ताईस कर्मचारी हैं वो पूरे ओवरऑल वेतन से कितना रुपया कम लेके आ रहे हैं, इकतीस सौ रुपया। यानी ये सत्ताईस लोग मिलके कितना कम कर रहे हैं, जीरो जीरो सत्ताईस इक्यानवे सत्ताईस और सत्ताईस तिया कितना होता है इक्यासी और दो तिरासी, यानी तिरासी हजार सात सौ रुपए ये लोग कम कर रहे हैं। बचे जो तेरह लोग हैं, यानी कि जो तेरह लोग हैं वो लोग कितना कम कर रहे हैं, उनकी एवरेज सैलरी इकतालीस सौ है, जो कि कितना कितना है, इकसठ सौ रुपए है। इकसठ सौ रुपए कितना कम है एवरेज से, आप कहेंगे बहत्तर सौ से इकसठ सौ रुपए कितना कम है, ग्यारह सौ रुपए, यानी कि ये ग्यारह लोग, तेरह लोग ग्यारह सौ रुपए कम है। फिर से समझिएगा, सत्ताईस लोग जो हैं वो औसत से इकतीस सौ रुपए महीने कम कमाते हैं और तेरह लोग औसत से ग्यारह सौ रुपए महीने कम, यानी ये लोग कितना कम कर रहे हैं, तेरह गुणे ग्यारह, यानी कि ये हो गया डबल जीरो, तेरह एक नम तेरह और तेरह एक नम तेरह एक चौदह, यानी बाकी के जो दो लोग हैं वो इसको तो बैलेंस कर ही रहे होंगे और प्लस साथ में एवरेज कमा रहे होंगे, तब जाके एवरेज बहत्तर सौ पहुंच रहा है। यानी वो लोग इसको बैलेंस करने के लिए इन दोनों को सम कर दो, तो ये हो गया डबल जीरो, सात तीन दस, चार तीन सात एक आठ और आठ एक नौ, अट्ठानबे हजार रुपए दोनों मिलके एक्स्ट्रा कमाएंगे। दोनों मिलके अगर अट्ठानबे हजार एक्स्ट्रा कमा रहे हैं, यानी कि पर हेड उन्हें उनचास हजार रुपए एक्स्ट्रा कमाना है, किससे, एवरेज से। यानी वो जो व्यक्ति आ रहे हैं, दोनों जो बचे हुए व्यक्ति हैं वो उनचास हजार एवरेज से ज्यादा कमाते हैं, एवरेज है हमारा बहत्तर सौ, तो वो कितना कमा रहे हैं, उनचास हजार प्लस बहत्तर सौ, यानी कि छप्पन हजार दो सौ रुपए वो कमा रहे हैं। क्लियर हो गया? ऐसे करना है इस प्रश्न को। देखो नौ सेंटीमीटर एक त्रिज्या वाले एक ठोस धातु गोले, धातु के गोले को पिघलाया जाता है। देखो अगर एक चीज को पिघला के, एक चीज को मेल्ट करके दूसरी चीज बनाई जाती है तो हमेशा याद रखना कि क्या कांस्टेंट होता है, वॉल्यूम कांस्टेंट होता है। आपने कहा पिघलाया किसे, स्फीयर को, बनाया क्या जा रहा है, देखो हमने पिघलाया किसे, स्फीयर को, किसको पिघलाया, स्फीयर को, और बनाया किसे, कोन। बस दोनों का वॉल्यूम कांस्टेंट करना है बस, और आपको कुछ करना नहीं। स्फीयर का वॉल्यूम कितना होता है, चार बटे तीन गुणे पाई गुणे रेडियस कितनी थी, नौ, तो नौ का क्यूब यानी नौ गुणे नौ गुणे नौ। इससे हमने बनाया क्या, कोन, कोन का वॉल्यूम एक बटे तीन पाई गुणे radius square, base radius, base diameter अगर नौ है तो ये हो जाएगा नौ बटे दो रेडियस नौ बटे दो, और गुणे ऊंचाई आपको निकालनी है, बस यही निकालना था। तो काट पीट दो, पाई बटे तीन से पाई बटे तीन कट ही जाएगा, पाई बटे तीन से पाई बटे तीन कट गया, नौ नौ से नौ नौ कट गया, यानी एच बराबर हो गया, ये हो गया चार, ये हो गया नौ, ये हो गया ये वाला चार भी, यानी कि चार गुणे चार गुणे नौ, यानी कि चार चौका सोलह और नौ या एक सौ चौवालीस सेंटीमीटर। क्लियर हो गया। एक चीज को पिघला के दूसरी चीज बनाई जाएगी तो ये हालात होगी। अगर रमेश सोलह की स्पीड से चाल चलता है तो अपने स्कूल चार मिनट की देरी से, बीस की स्पीड से जाता है तो बारह मिनट की दूरी से, उसके घर से उसके स्कूल की दूरी। आपको देखो अगर सोलह की स्पीड से ए दूरी जाता है तो चार मिनट ज्यादा बाद पहुंचता है, यानी अगर दोनों चालों से टाइम का डिफरेंस देखें, यानी अगर उसके स्कूल से उसके घर की दूरी ए हो तो ए को अगर वो बीस से जाता है और ए को जब वो सोलह से जाता है, यानी इसी ए को जब वो सोलह से जाता है और इसी ए को जब बीस से जाता है तो दोनों के टाइम में डिफरेंस देखो, पहले चार मिनट लेट होता था और अभी बारह मिनट पहले, यानी कि दोनों से सोलह मिनट डिफरेंस आ रहा है। सोलह मिनट घंटे में बदलेंगे तो सोलह बटे साठ हो जाएगा। अब यहाँ से सॉल्व करो, सोलह और बीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, अस्सी, यानी अस्सी यहाँ पे पांच से गुणा यहाँ पे चार से, यानी ए बटे अस्सी बराबर सोलह बटे साठ, या हम कह सकते हैं कितना हो जाएगा, दो से काट देंगे आठ बटे तीस।
तो यहाँ जीरो जीरो कट गया, यानी ए बराबर हो गया चौसठ बटे तीन किलोमीटर, यानी उनके घर से उनके स्कूल के बीच की दूरी चौसठ बटे तीन किलोमीटर हो जाएगी। ई अकेले एक काम को पंद्रह दिन में करता है, ठीक है। ई अकेले एक काम को कितने दिन में करता है, यानी ई कितने दिन में दिया गया, पंद्रह दिन में। एफ और जी एक साथ करते हैं तो दस दिन में करते हैं, अगर तीनों एक साथ काम करें। अब देखो एफ और जी को एक ही व्यक्ति अगर हम मान लें तो हम कहेंगे एक व्यक्ति पंद्रह दिन में, एक व्यक्ति दस दिन में। आपको पता है अगर एक व्यक्ति ए दिन में करता है, दूसरा व्यक्ति बी दिन में, तो दोनों मिलकर ए गुणे बी बटे ए धन बी दिन में करेंगे, यानी कितना हो जाएगा पंद्रह गुणे दस डेढ़ सौ बटे पंद्रह धन दस पच्चीस, यानी छह। तो हमने इसको एक व्यक्ति माना था, इसको एक व्यक्ति, यानी ई और एफ और जी को एक व्यक्ति, तो ई और एफ और जी मिलके कितने दिन में कर रहे हैं, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ दिन, ठीक है। दो रेलगाड़ियां समान चाल से विपरीत दिशा में चल रही हैं, प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई 160 मीटर, वो एक दूसरे को बत्तीस सेकंड प्रत्येक रेलगाड़ी की चाल। तो दो रेलगाड़ियां समान चाल से विपरीत दिशा में, यानी उनकी जो रिलेटिव स्पीड होगी यानी एस बराबर हो जाएगी S one plus S two, और दोनों बराबर है, यानी कि एस डैश बराबर हो जाएगा टू एस, यानी उनकी रिलेटिव स्पीड बराबर टू एस हो जाएगी। अगर लेंथ 160 मीटर है और वह एक दूसरे को बत्तीस सेकंड में, आपको मैंने बताया कि अगर एक रेलगाड़ी दूसरी रेलगाड़ी को पार करेगी तो उनके द्वारा चली गई दूरी L one plus L two हो जाएगी। आपको पता है एल बराबर 160, यानी वो दोनों मिलकर कितनी दूरी ट्रेवल करेंगे, 160 का दो गुना, किस स्पीड से, टू एस स्पीड से। ये बराबर टाइम कितना लगता है, बत्तीस सेकंड, तो यहाँ से टू एस बराबर दस मीटर पर सेकंड, वो दस सेकंड, यानी एस बराबर पांच पांच मीटर पर सेकंड हो जाएगा। एस बराबर पांच मीटर, एस है क्या, हमने कहा 320 यानी कि दूरी बटे चाल बराबर आ गया समय, तो 320 बटे टू एस यानी कि बराबर बत्तीस, यानी कि टू एस बराबर दस, यानी एस हमने माना क्या था, एक ट्रेन की स्पीड पांच मीटर पर सेकंड आई है। अगर पांच मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना है तो आप सीधे सीधे अट्ठारह बटे पांच से गुणा कर दो, पांच पांच कट जाएगा, यानी स्पीड बराबर हो जाएगी पांच कितना, अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटे। समझ में आया? क्योंकि मीटर पर सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटे में जाने के लिए अठारह बटे पांच से गुणा होता है। क्लियर हो गया। ए एक काम को बीस पचपन दिन में पूरा कर सकता है, वो बीस दिन तक काम करता है, यानी उसने कितना काम कर लिया होगा, बीस बटे पचपन हिस्सा कर लिया होगा। अब बीस बटे पचपन करने का मतलब चार बटे ग्यारह हिस्सा कर लिया, ठीक है। Then complete the remaining works in eight days alone. फिर शेष कार्य को बी, ये थोड़ा सा प्रश्न गलत लिखा है, the remaining work is completed by B in forty nine days, यानी रिमेनिंग वर्क कितना है, चार बटे ग्यारह हो चुका है, यानी सात बटे ग्यारह बचा है। कौन करता है, बी, कितने दिन में, उनचास दिन में। अब देखो कहा गया अगर वो दोनों एक साथ, अगर बी सात बटे ग्यारह काम को उनचास दिन में करता है तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं, सात बटे ग्यारह को उनचास दिन में, यानी कि एक बटे ग्यारह को सात दिन में, यानी बी पूरे काम को सतहत्तर दिन में कर सकता था। ये सतहत्तर दिन में, एक पचपन दिन में, तो दोनों मिलके कितना दिन में करेंगे, पचपन। अगर एक पचपन दिन में करता है दूसरा सतहत्तर, तो दोनों मिलके पचपन गुणे सतहत्तर बटे पचपन धन सतहत्तर, बस सिंपल सी बात है। ग्यारह से काट दो पहले, ग्यारह पच्चीस पचपन, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, यानी पचपन गुणे सात कितना हो जाएगा, तीन सौ पिचासी और बटे पांच सात बारह, यही दिन लगेंगे, तीन सौ पिचासी बटे बारह दिन लगेंगे। क्लियर हो गया। ग्यारह संख्याओं के और ग्यारह छात्रों के एक समूह का औसत प्राप्तांक तिरपन है, तेरह छात्रों के अड़तालीस है, सभी चौबीस छात्रों का। देखो सिंपल सी बात जानो।
हमारा ज्यादा देखो ऐसे देखो, पहले तो इसका एक मेथड देखो, मैं यहाँ पे ये कर, ठीक है। देखो पहले तिरपन था और अड़तालीस था, इसका रिजल्टेंट मान लो x पहुंच रहा है। अब तिरपन कितने लोगों का था, ग्यारह लोगों का, और ये अड़तालीस कितने लोगों का था, तेरह लोगों का। आप कहेंगे तिरपन माइनस एक्स इधर हो जाएगा, मिक्सचर एलिगेशन लगा रहे हैं, तिरपन माइनस एक्स इधर हो गया और एक्स माइनस अड़तालीस इधर हो गया, और इन दोनों का रेशियो ग्यारह रेशियो तेरह के बराबर होगा। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, यानी तेरह टाइम्स ऑफ एक्स माइनस अड़तालीस, लिखो लिखो तेरह टाइम्स ऑफ एक्स माइनस अड़तालीस, ये अलग मेथड बता रहा हूँ, बाकी अभी शॉर्टकट भी बता दूंगा। ग्यारह टाइम्स ऑफ तिरपन माइनस एक्स, तो ग्यारह एक्स इधर निगेटिव में, इधर तेरह एक्स पॉजिटिव में, यानी चौबीस एक्स बराबर हो जाएगा। ग्यारह गुणे तिरपन ये पाँच सौ पचास और पाँच सौ तिरासी हो जाएगा, और तेरह गुणे तेरह गुणे अड़तालीस ये कितना हो जाएगा, छह सौ पचास में से छब्बीस घट जाएगा, यानी कि छह सौ चौबीस, तो ये प्लस में छह सौ चौबीस हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, अरे देखो इधर सत्रह यानी कि पांच के बारह सौ सात हो जाएगा, ठीक है। चौबीस एक्स बराबर बारह सौ सात यानी एक्स बराबर कितना हो जाएगा, बारह सौ सात बटे चौबीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस, पचास पॉइंट तीन के करीब आपका औसत आ जाएगा, ठीक है। ये देखो हमने मिक्सचर एलिगेशन से लगा लिया, ठीक है। एक्स हमने वही तो माना था कि तिरपन और अड़तालीस का, यानी इस तिरपन और अड़तालीस का रिजल्टेंट अगर इतना हो तो ये जो रेशियो हमने निकाला ये किसका रेशियो होता है, इनकी संख्याओं का अनुपात होता है। हमने ऐसे कर लिया। अगर ऐसे नहीं करना है तो देखो कैसे करेंगे। हमने कहा ग्यारह संख्या, ग्यारह लोगों का औसत तिरपन था, जो आगे वाले तेरह ज्वाइन करते हैं उनका औसत अड़तालीस है। अब हम ये एक चीज जानेंगे, देखो समझिएगा कि करीब किसके जाएंगे हम, करीब किसके जाएंगे। आप कहेंगे कि करीब उसके जाएंगे जिसका ज्यादा, या छोड़ो तिरपन था, ठीक, अब चौबीस लोग हो गए। अब ये जो आगे वाले तेरह लोग आते हैं ये पांच पांच कम लेके आते हैं, पांच पांच कम लेके आते हैं, कितने लोग, तेरह लोग, यानी कि पैंसठ कम लेके आते हैं। ये पैंसठ चौबीस लोगों पे डिस्ट्रीब्यूट होगा, बस सिंपल सी बात है, क्योंकि ये जो पैंसठ कम लेके आते हैं चौबीस लोगों पे तो कम करते हैं, यानी ओवरऑल औसत जो है वो तिरपन से पैंसठ बटे चौबीस कम हो जाएगा। पैंसठ बटे चौबीस कितना होता है, चौबीस दूना अड़तालीस और चौबीस सत्रह, चौबीस सत्ते एक सौ अड़सठ, यानी दो दशमलव सात से कम हो जाएगा। तिरपन से दो दशमलव सात कम करोगे कितना हो जाएगा, पचास दशमलव तीन के करीब आपका आंसर आ जाएगा। एक आदमी अपनी आय का अट्ठावन परसेंट खर्च करता है, यानी अगर वो सौ कमाता था तो वो अट्ठावन खर्चा कर देता था, उसकी आय में तीस परसेंट वृद्धि हो जाती है, यानी अभी वो एक सौ तीस कमाता है, और उसके व्यय में पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट मतलब एक चौथाई, यानी चौदह पॉइंट पांच की वृद्धि हो जाती है। चौदह पॉइंट पांच बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा, बहत्तर पॉइंट पांच हो जाता है। तो कहा कि उसकी बचत में पहले बचत कितनी थी, बयालीस, अभी बचत कितनी होती है एक सौ तीस से बहत्तर पॉइंट पांच, यानी तीस इधर और अट्ठाईस सत्ताईस इधर, यानी सत्तावन पॉइंट पांच की, तो बयालीस से सत्तावन पॉइंट पांच कोई हो रहा है, पंद्रह की वृद्धि बयालीस पे, यानी कि तीस परसेंट से ज्यादा की वृद्धि हो रही है। देख लो ऑप्शन में तीस परसेंट से जस्ट ज्यादा कौन सा है, सॉल्व कर लो। वैसे पांच बटे चौदह लिखो, पांच बटे चौदह गुणे सौ यानी पांच सौ बटे चौदह, या हम कहें सात, ये ढाई सौ बटे सात, ढाई सौ बटे सात कितना हो जाएगा, सात तिया इक्कीस, सात छह बयालीस, यानी कि छत्तीस परसेंट के करीब हो जाएगा।
ये भी वही वाली बात है कि 220 लीटर का मिश्रण था जिसमें पानी और दूध, वाटर और मिल्क कितना था, छह रेशियो पांच के रेशियो, ग्यारह रेशियो बराबर 220 यानी एक रेशियो बराबर 20, यानी कि ये 20 छक्के 120 ये था और 100 लीटर ये था। बोलो क्लियर हो गया। अगर कितना वाटर ऐड करें ताकि वाटर और मिल्क, क्या ऐड किया जा रहा है, वाटर, क्या अनचेंज रहेगा, मिल्क। अब आपको पता है मिल्क अब जो नया रेशियो बन रहा है उसमें मिल्क चार रेशियो में, देखो पांच रेशियो चार दिया गया, यानी ये जो मिल्क है सौ लीटर वो वास्तव में चार रेशियो के बराबर, नए वाले, नया वाला चार रेशियो बराबर सौ यानी एक रेशियो बराबर पांच यानी पांच रेशियो बराबर एक सौ पच्चीस, यानी हमें वाटर को एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस करना है तभी ये पांच रेशियो चार के रेशियो बनेगा, यानी कितना लीटर ऐड करेंगे, पांच लीटर। सिंपल सी बात है। देखो कहा एक नाव एक समान चाल से चौवन किलोमीटर की दूरी तय करती है, अगर नाव की चाल में तीन किलोमीटर की वृद्धि कर दी जाए तो तीन घंटे कम लगेंगे। देखो अब आप ऐसे देखो, चौवन को वो किसी स्पीड से तय करती थी एस से, अब चौवन को एस प्लस थ्री से तय करेगी और डिफरेंस कितना आया दोनों चालों का, तीन घंटे। ओहो तीन घंटे आया। तो आपको कहा गया ओरिजिनल स्पीड निकालो। अब एस की वैल्यू ऑप्शन पे आके चेक कर लो, अगर छह रखेंगे, मान लो नौ रखते तो ये यहाँ छह आता, यहाँ पे नौ तीन बारह, बारह से चौवन करता लगभग पांच के करीब आता, तो छह में से पांच ये ना होता, तीन रखते तो चौ ये अट्ठारह माइनस नौ, नौ घंटे आता, ये भी तीन भी ना होता। अगर हम छह रखते हैं तो चौवन बटे छह, नौ माइनस ये छह, तो तीन हो जा रहा है। अभी वैल्यू पुटिंग, एस की जगह पे वैल्यू पुट करके, यानी कि वैल्यू पुटिंग से आप आराम से कर सकते हो। देखो एस वन और एस टू द्वारा प्राप्त अंकों का औसत एस टू और एस थ्री द्वारा प्राप्त अंकों के औसत से पैंतीस और क्या औसत से पैंतीस अधिक, यानी हम कह सकते हैं S one plus S two का औसत बटे दो, ये बराबर है S two plus S three का औसत बटे दो प्लस पैंतीस, ठीक है। एस थ्री का प्राप्तांक पचहत्तर है, एस थ्री का प्राप्तांक पचहत्तर है, यहाँ पे पुट कर दो, यानी एस वन प्लस दो से गुणा कर दो, पहले दो से हम करते हैं गुणा, दो से गुणा करने का मतलब ये हुआ मेरे भाई कि यहाँ पे दो से गुणा जैसे करोगे तो यहाँ पे हो जाएगा एस वन, ओ सॉरी यहाँ पे क्या हो जाएगा S one plus S two बराबर S two plus S three और प्लस सत्तर। हमने किससे गुणा करा, दो से। अब हमारा एस टू कुछ कट रहा है, हमने कहा बिल्कुल S two S two cut गया, यानी यहाँ से हमारा एस वन बराबर हो गया एस थ्री प्लस सेवेंटी, और अगर एस थ्री बराबर पचहत्तर है तो यहाँ से एस वन बराबर हो जाएगा पचहत्तर प्लस सत्तर यानी एक सौ पैंतालीस। क्लियर हो गया। देखते हैं अगला, ओहो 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 गलत हो जाता अभी तो। हमारा अगला प्रश्न कहाँ पे है, यहाँ पे है, ठीक है, पंचानवे पे पहुंचे हैं अभी, ठीक है। कहा गया पी वन पी टू और पी थ्री तीन विद्यार्थी हैं, पी वन और पी टू, पी वन को पी टू से बासठ पॉइंट पांच प्रतिशत कम अंक प्राप्त होते हैं। देखो P one P two P three की बात की गई, एक पी वन है, एक पी टू है, एक पी थ्री है, ठीक है। अब हम आते हैं प्रश्न पे। तो क्या P one P two P three तीन विद्यार्थी, पी वन को पी टू से बासठ पॉइंट पांच परसेंट अंक कम प्राप्त हुए, पी थ्री से सत्तर परसेंट अधिक अंक, यानी पी थ्री को अगर सौ प्राप्त हुए हैं तो इससे सत्तर परसेंट अधिक किसको, पी वन को, यानी कि पी वन को एक सौ सत्तर प्राप्त हुए। और पी वन के जो अंक है वो पी टू के अंक से बासठ पॉइंट पांच परसेंट कम, यानी पी टू के सैंतीस पॉइंट पांच बटे सौ, यानी बासठ पॉइंट पांच परसेंट कम होने का मतलब सैंतीस पॉइंट, देखो।
बासठ पॉइंट पांच परसेंट कम होने का मतलब देखो बारह पॉइंट पांच परसेंट होता है एक बटे आठ, एक बटे आठ होता है बारह पॉइंट पांच। तो अगर बासठ पॉइंट पांच है तो यानी कि पांच गुना, यानी पांच बटे आठ हिस्सा कम अंक, यानी पांच बटे आठ हिस्सा कम मतलब P2 के तीन बटे आठ के बराबर है एक सौ सत्तर, ये कहा गया। तो कहा गया P3 को कितने अंक प्राप्त होते हैं। कहा गया अगर P2 को इक्यासी सौ साठ अंक प्राप्त होते हैं, यानी P2 को इक्यासी सौ साठ अंक, पहले देखो P2 के तीन बटे आठ को दिया गया एक सौ सत्तर, वास्तव में P2 का एक बटे आठ, तीन बटे आठ एक सौ सत्तर हमने माना, यानी P2 के अंक बराबर कितने हो जाएंगे एक सौ सत्तर गुणे आठ बटे तीन, और ये बराबर दिया गया है आपको इक्यासी सौ साठ के। तो आठ से काट दो, आठ आठ सॉरी आठ इक्कम आठ, आठ दूनी सोलह, ये सत्रह से कटेगा ये छह हो जाएगा, यानी एक रेशियो, समझ में आ रहा है ना। हमने कहा P2 के अंक हमने रेशियो मेथड से निकाले एक सौ सत्तर गुणे आठ बटे तीन है, एक सौ सत्तर गुणे आठ बटे तीन वास्तव में इक्यासी सौ साठ के बराबर है, यानी एक यहां से हो जाएगा एक रेशियो बराबर, एक रेशियो बराबर अट्ठारह, एक रेशियो बराबर अट्ठारह हो गया तो P3 के अंक पूछा गया था यानी कि अठारह सौ हो जाएगा। या आप ऐसे करते या फिर ऐसे कर सकते थे। देखो आपको इक्यासी सौ साठ पता चल गया था, यहाँ पे लिखते P1, यहाँ पे लिखते P2, यहाँ पे लिखते P3। P2 के अंक है इक्यासी सौ साठ, इक्यासी सौ साठ से कितना हिस्सा कम, बासठ पॉइंट पांच परसेंट, यानी इसका तीन बटे आठ हिस्सा P1 को मिलता है, इसका एक बटे आठ हिस्सा एक हजार बीस, यानी कि इसको तीन हजार साठ अंक, और तीन हजार साठ जो है वो P3 के अंक से कितना ज्यादा है, सत्तर परसेंट ज्यादा है, यानी इसका सत्रह सत्रह बराबर अगर तीन हजार साठ है तो दस बराबर आपको निकालना है, तो आप कहेंगे दस बटे सत्रह कर देंगे, सत्रह एक नम सत्रह, तेरह, सत्रह अट्ठे अठारह सौ हो जाएगा, क्योंकि P1 अगर P3 के दस है तो P1 के सत्रह है, तो सत्रह बराबर तीन हजार साठ तो निकाल सकते हैं, बहुत आसान होता है ये। डब्ल्यू एक्स और वाई की औसत ऊंचाई इतनी है, देखो आपको दिया गया डब्ल्यू एक्स और प्लस वाई मिला के इनकी औसत ऊंचाई एक सौ पचासी गुणे तीन, अगर औसत एक सौ पचासी है तो इनका सम एक सौ पचासी गुणे तीन हो जाएगा। डब्ल्यू प्लस एक्स आपको औसत एक सौ तिरपन दिया गया, यानी डब्ल्यू प्लस एक्स बराबर एक सौ तिरपन गुणे दो, और x plus Y, x plus Y कितना दिया गया एक सौ बावन औसत, तो एक सौ बावन गुणे दो इनका योग हो जाएगा। अब एक्स की ऊंचाई पूछी गई, अगर हम इन दोनों को जोड़ दें मेरे भाई, इन दोनों को जोड़ देते हैं, तो अगर हम इन दोनों को जोड़ते हैं तो हमें एक्स एक्स टू एक्स मिल जाएगा, यानी एक्स को अलग लिखते हैं, plus x plus W plus Y बराबर ये कितना लिखा हुआ है एक सौ तिरपन गुणे दो तीन सौ छह प्लस तीन सौ चार, ये हो गया। X plus W plus Y यहां से देखो एक सौ पचासी गुणे तीन यानी कि पांच सौ पचपन, यानी कि एक्स प्लस पांच सौ पचपन बराबर छह सौ दस, यानी एक्स बराबर कितना हो जाएगा पचपन। क्लियर हो गया, ये हमारा प्रश्न साफ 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 समझ आ रहा है आपको, बहुत सुंदर है। अब अगले प्रश्न पे आते हैं।
कहा गया एक त्रिभुज का क्षेत्रफल 1470 सेंटीमीटर स्क्वायर है। देखो एक त्रिभुज का क्षेत्रफल जो है वो 1470 सेंटीमीटर स्क्वायर है। इस त्रिभुज का आधार इस आधार के संगत ऊंचाई के तीन बटे पांचवें भाग के बराबर है। देखो आपको पता है कि किसी भी त्रिभुज के लिए जो एरिया होता है वो बराबर कितना होता है, किसी भी त्रिभुज के लिए एरिया होता है वो बराबर होता है एक बटे दो गुणे बेस और गुणे हाइट। यानी ये जो एरिया दिया गया 1470, ये half into base into height के बराबर हो गया, यानी हाफ इंटू बेस तीन बटे पांच गुना हाइट का, यानी हम लिख सकते हैं बेस की जगह पे तीन बटे पांच एच और गुणे एच बराबर 1470, ये आपको दिया गया। तीन से काट दो, तीन से काटोगे तो ये कितना आ जाएगा, तीन चौको बारह, ये चार सौ नब्बे आ जाएगा। यानी कि यहां से हमारा एच स्क्वायर बटे टेन बराबर चार सौ नब्बे, यानी हमारा एच बराबर कितना, एच स्क्वायर बराबर उनचास सौ, यानी एच बराबर सत्तर हो जाएगा। हाइट कितना आ गया सत्तर, यही निकालना। दो संख्याओं के बीच का अनुपात सात अनुपात आठ है। देखिएगा प्रश्न को, दो संख्याओं के बीच का अनुपात जो है वो सात अनुपात आठ है। प्रत्येक संख्या में हमने चार ऐड किया तो कहा गया अनुपात नौ अनुपात दस हो जाता है। देखो हमारा रेशियो कितने से बढ़ रहा है, नौ बटे दस हुआ, यानी कि रेशियो बढ़ रहा है दो से। और क्या कर रहे हैं हम, जब चार ऐड कर रहे हैं, यानी कि दो रेशियो बढ़ाने के लिए हमें चार ऐड करना पड़ता है, समझ रहे हो। तो आपसे क्या कहा गया, संख्याओं के बीच का अंतर, यानी हमारा दो रेशियो वास्तव में चार के बराबर है। तो डिफरेंस पूछा गया है, यानी सात और आठ का डिफरेंस एक रेशियो हो जाएगा। अगर दो रेशियो बराबर चार है तो एक रेशियो बराबर दो, यही डिफरेंस हो जाएगा। कहा गया मिश्रण में पानी और वाइन, यानी कि वाटर और वाइन का कुछ मिक्सचर है, ठीक है, सात और उन्नीस के रेशियो में यह है। कहा गया वॉल्यूम ऑफ वाइन क्या होगा अगर बारह लीटर मोर वाइन मिला दिया जाए। पहली चीज, एक चीज समझिएगा कि ये थोड़ा सा अंग्रेजी वाला प्रश्न ना देखिएगा। आपसे कहा गया एक मिश्रण में पानी और वाइन का अनुपात सात अनुपात उन्नीस है। कहा गया मिश्रण में पानी की तुलना में बारह लीटर अधिक वाइन, कितना वाइन, देखो रेशियो में निकालो तो ये कितना है बारह, यानी बारह रेशियो बराबर बारह लीटर दिया गया। तो आपसे कहा गया कि मिश्रण में वाइन की मात्रा क्या है, मिश्रण में वाइन की मात्रा अगर बारह रेशियो बारह है, उन्नीस रेशियो उन्नीस लीटर के बराबर हो जाएगा। ये देखो साठ विद्यार्थियों के एक समूह में पचास प्रतिशत इतिहास में रुचि रखते हैं, यानी हिस्ट्री वाले कितने हो गए, साठ में से पचास परसेंट हिस्ट्री वाले, यानी कि कितना, तीस लोग हिस्ट्री वाले हो गए। रिमेनिंग जियोग्राफी में, यानी जियो वाले कितने हो गए, तीस। अब क्या कहा गया, यदि इतिहास का औसत स्कोर पिचासी है, तीस लोगों का पिचासी, और भूगोल का औसत स्कोर पचहत्तर है, तो पूरे क्लास का कितना होगा। देखो ये लोग कितना ज्यादा है, अगर मैं बात करूं तो ये पचहत्तर से दस ज्यादा है। कितने लोग, तीस लोग। तीस लोग दस दस ज्यादा लेके आ रहे हैं, यानी कि ये तीन सौ ज्यादा लेके आ रहे हैं। किससे, अगर एवरेज पचहत्तर होता तो उससे तीन सौ ज्यादा लेके आ रहे हैं। और ये तीन सौ किस पे बटना है, पूरे पूरे क्लास में बटना है, यानी कि साठ लोगों पे तीन सौ बटना है, यानी कि कितना बढ़ा देगा, पांच से, किसको, एवरेज को, यानी पचहत्तर को पांच से बढ़ा देगा, यानी पूरे क्लास का एवरेज कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। क्लियर हो गया।
देखो कहा गया अगर कोई रेलगाड़ी अपनी मूल चाल की छह बटे सातवीं चाल से, देखो अगर कहीं पे स्पीड एस वन बटे एस टू बराबर छह बटे सात कर दिया जाए, यानी पहले चाल सात थी तो अभी छह कर दी जाए, तो टाइम जो होगा यानी टी वन बटे टी टू बराबर सात बटे छह हो जाएगा, क्योंकि टाइम स्पीड के प्रोपोर्शन में, मतलब आ, क्या बोलते हैं यूनिवर्स क्या होता है यार, मतलब व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं अगर टाइम बढ़ेगा तो स्पीड कम होगी, स्पीड बढ़ेगी तो टाइम कम होगा। आपसे कहा गया अगर छह बटे सात हिस्से से दौड़ती है तो अब अगर पहले टाइम टी लगता होगा तो अभी अगर छह बटे सात स्पीड हुई तो सात बटे छह टाइम हो जाएगा, यानी अभी टाइम सात बटे छह है, पहले टी लगता था, और दोनों का डिफरेंस बीस मिनट यानी एक बटे तीन घंटे, यानी कि टी बाई टू, देखो T sorry T by six बराबर एक बटे तीन, यानी टी बराबर कितना हो जाएगा दो घंटे, ठीक है। तो टी बराबर दो घंटे जो आया वो क्या है, औसत, यानी कि जो यूजुअल टाइम लगता है। देखो यूजुअल टाइम अगर टी लगता था तो अगर छह बटे सात चालू हुई तो सात बटे छह टी अब लग रहा होगा, तो वही का डिफरेंस यानी सात बटे छह टी माइनस टी बराबर एक बटे तीन घंटे, यानी यहाँ से टी बराबर दो घंटे यानी एक सौ बीस मिनट होगा। आगे वो न्यूनतम संख्या कौन सी है जिसको पंद्रह अस्सी बीस पचहत्तर से भाग देने में प्रत्येक स्थिति में चौदह शेषफल। देखो जब ऐसा कहा जाए कि इससे डिवाइड करने पे प्रत्येक स्थिति में चौदह शेषफल बचता है, इसका मतलब क्या होता है कि आप पहले इसका पंद्रह अस्सी बीस और पचहत्तर से डिवाइड करने पे, यानी वो संख्या होनी चाहिए इससे डिविजिबल और प्लस चौदह छोड़े, तो सबसे छोटी यानी कि लीस्ट नंबर निकालनी है जो इससे डिविजिबल हो, यानी इनका एलसीएम निकाल दो और चौदह जोड़ दो। पंद्रह और पचहत्तर का एलसीएम तो पचहत्तर हो जाएगा, बीस और अस्सी का एलसीएम अस्सी हो जाएगा, और पचहत्तर और अस्सी का एलसीएम पांच से काटोगे तो यहाँ पे सोलह बचेगा, यहाँ पे पंद्रह बचेगा और पांच इधर आ जाएगा, यानी इनका एलसीएम हो जाएगा पांच गुणे सोलह गुणे पंद्रह, यानी कितना हो जाएगा अस्सी गुणे पंद्रह, यानी कि बारह सौ, और बारह सौ में चौदह जोड़ देंगे तो वो संख्या मिलेगी जो इनके एलसीएम से चौदह ज्यादा, यानी वो छोटी से छोटी संख्या मिलेगी जिनमें इन सबसे डिवाइड करने पे शेषफल चौदह आता है। क्लियर हो गया। एक मैच में चार बल्लेबाजों का औसत इकसठ है, तीन बल्लेबाजों का औसत इतना है, तो चौथे खिलाड़ी ने कितना रन बनाया? तो चारों का औसत इकसठ है। अब देखो एक ने सात ज्यादा बनाया, एक ने तीस कम बनाया और एक ने चौबीस कम बनाया। तो देखो सात माइनस तीस माइनस चौबीस, यानी आप ओवरऑल निकालोगे तो सैंतालीस हो जाएगा। देखो तीस चौबीस चौवन माइनस का चौवन प्लस का सात यानी माइनस सैंतालीस, यानी चौथा वाला जो आएगा वो एवरेज मेंटेन करने के लिए उसको माइनस सैंतालीस को प्लस सैंतालीस करके बैलेंस करना पड़ेगा, यानी वो औसत से प्लस सैंतालीस रन ज्यादा बनाएगा, यानी उसके द्वारा बनाए गए रन हो जाएंगे इकसठ प्लस सैंतालीस, आप निकालना एक सौ आठ हो जाएगा। आ, कितना हुआ तीस चौवन सैंतालीस, ठीक है, ये चौवन होना चाहिए, चौसठ, एक बार देखना, सात एक आठ, एक सौ आठ होना चाहिए यार, क्योंकि एक सौ आठ अगर वो बनाएगा, हमने किया सात और ये कितना हो गया तीस और ये चौंतीस होगा, सॉरी सॉरी यहाँ पे चौंतीस कर लेना, ठीक है, ये चौंतीस हो जाएगा और ये सत्तावन हो जाएगा, इसको सत्तावन रन ज्यादा बनाना पड़ेगा, यानी कि इकसठ प्लस सत्तावन यानी एक सौ अट्ठारह रन उसको बनाना पड़ेगा। क्लियर हो गया।
अब आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारा कहाँ पे दिख रहा है भैया? यहाँ कहीं पे दिखेगा। हम पहुंच चुके हैं काफी करीब अपने लक्ष्य के, तो हम आते हैं उस लक्ष्य पे। देखो कहा गया हाउ मेनी कंपोजिट नंबर, यानी एक से उन्नीस तक कितनी भाज्य संख्या है। देखो एक से उन्नीस तक कितनी भाज्य संख्या है, एक भाज्य नहीं, दो अभाज्य संख्या है, तीन अभाज्य संख्या है, चार भाज्य संख्या है, पांच अभाज्य संख्या है, छह भाज्य संख्या, सात अभाज्य संख्या, आठ भाज्य संख्या, नौ भाज्य संख्या, दस भाज्य संख्या, ग्यारह बारह भाज्य संख्या, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह, बस यही हो गई जो भाज्य संख्याएं हैं। तो कैलकुलेट कर लेना, तीन तीन छह तीन नौ एक दस हो जाएंगे। आधार की त्रिज्या तिरसठ और ऊंचाई 20 सेंटीमीटर वाले बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल आपको क्या निकालना है? यहाँ पे देखो कर्व सरफेस एरिया। बेलन क्या होता है? ये इस शेप में बेलन होता है, इसका आधार रेडियस अगर आर हो और हाइट एच हो तो यहाँ पे कर्व्ड सरफेस एरिया कितना होता है? टू पाई आर एच। अगर टोटल सरफेस एरिया होता है तो two pi r into h plus r होता है। ये टोटल सरफेस एरिया होता है, ये कर्व्ड सरफेस एरिया होता है। बोलो क्लियर है? हमसे कहा गया दो गुणे पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, रेडियस कितनी दी गई है? रेडियस देखो तिरसठ और गुणे हाइट बीस, सात से कटेगा नौ, यानी ये कितना हो गया चौवालीस गुणे नौ, चौवालीस गुणे नौ कितना हो जाएगा तीन सौ चौरासी, नौ चौको छत्तीस, नहीं सॉरी <laughs> चौवालीस गुणे नौ, नौ चौको छत्तीस, नौ चौको छत्तीस और तीन उनतालीस, तीन सौ छियानवे, सॉरी तीन सौ छियानवे गुणे बीस, तो तीन सौ छियानवे गुणे बीस सात सौ बानवे के बाद जीरो लग जाएगा, क्योंकि वो एरिया है तो सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। क्लियर हो गया? ये देखो टाइम एंड वर्क के इतने प्रश्न आए हुए हैं कि कसम लगे, मतलब मजा ही आ गया। एक्स और वाई किसी कार्य को साठ दिन में कर सकते हैं, दोनों ने एक साथ काम किया लेकिन तीस दिन के बाद एक्स ने, अब देखो साठ दिन में वो दोनों मिलकर कर सकते थे, तीस दिन कर लिया, यानी कि तीस बटे साठ हिस्सा उन्होंने कर लिया, यानी अब बचा कितना, एक बटे दो हिस्सा बचा हुआ है। तो एक बटे दो हिस्सा को पूरा करने के लिए, यानी शेष कार्य को वाई को पूरा करने के लिए पचहत्तर दिन लगते हैं, यानी वाई पूरा कार्य कितने दिन में कर सकता है, डेढ़ सौ दिन में। तो अगर वाई डेढ़ सौ दिन में कर सकता है और एक्स और वाई मिलकर साठ दिन में कर सकते हैं तो एक्स कितने दिन में करेगा? आपने कहा एक्स और वाई मिलकर साठ दिन में, हम लिख देते हैं एक्स प्लस वाई साठ दिन में, वाई अकेला डेढ़ सौ दिन में, तो वाई कितने दिन? आप कहेंगे डेढ़ सौ गुणे साठ बटे डेढ़ सौ माइनस साठ, नब्बे, ये कटा ये कटा, ठीक है, पंद्रह छक्के नब्बे, नौ सौ बटे नौ, यानी कि सौ दिन। क्लियर हो गया। पांच क्रमागत विषम संख्याओं का औसत, आपको मैंने बताया था कि अगर पांच संख्याएं दी गई हैं तो औसत क्या होता है, पांच plus one by twoth number, क्रमागत होनी चाहिए, उनका कॉमन डिफरेंस सेम होना चाहिए, यानी थर्ड नंबर आपका एवरेज हो जाएगा। थर्ड नंबर उन्नीस है, तो कहा गया तीसरी संख्या, यानी इसमें क्या जोड़ देंगे, छह जोड़ देंगे, क्योंकि सॉरी पांच ही संख्या है ना, तो दो इधर होंगी और दो इधर होंगी, तो उन्नीस चार जोड़ देंगे तो तेईस सबसे बड़ी मिल जाएगी, चार घटा देंगे उन्नीस से तो सबसे छोटी मिल जाएगी।
अट्ठाईस हजार में एक रेफ्रिजरेटर बेचने पे अनुराग को तीस परसेंट की हानि, तीस परसेंट का हानि मतलब कि कॉस्ट प्राइस का सात बटे दस बराबर है अट्ठाईस हजार। बोलो क्लियर है? यानी यहां से हम कह सकते हैं सीपी बटे दस बराबर चार के, यानी सीपी बराबर के कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा चालीस के। अब कहा गया पच्चीस परसेंट का फायदा कमाना है, यानी एक चौथाई का फायदा, यानी दस के का फायदा कमाना है, तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा चालीस दस पचास के। मैंने आपको क्या बताया था कि सम चतुर्भुज के अगर डायगोनल D1 और D2 हो तो D1 का स्क्वायर प्लस D2 का स्क्वायर बराबर टू टाइम्स ऑफ ए का होल स्क्वायर। बोलो क्लियर है? यानी कि अड़तालीस का स्क्वायर प्लस चौसठ का स्क्वायर बराबर चार ए स्क्वायर कह सकते हैं। चार से डिवाइड कर दो तो ये चौबीस का स्क्वायर बचेगा और ये कितना बचेगा बत्तीस का स्क्वायर। बोलो क्लियर है? ये बराबर ए स्क्वायर बचेगा। यानी यहां से हमारा ए बराबर कितना हो जाएगा अंडर रूट में चौबीस का स्क्वायर पांच सौ छिहत्तर प्लस हजार चौबीस, यानी सोलह सौ हो जाएगा। यानी हमारा ए बराबर क्या कितना आ जाएगा चालीस। अब ए बराबर चालीस हमें पेरीमीटर निकालने कहा गया तो कितना होता है फोर टाइम्स ऑफ ए, यानी कि चार गुणे चालीस। ठीक है, ठीक है भैया। दस ग्यारह कहाँ यार, ये देखो ये दस देख लो। एम एन पी का रेशियो इतना है, पी और क्यू का एक रेशियो दो है। देखो पी के पांच होने पे एन और एम की वैल्यू पता है, या ऐसे लिख लो एम एन पी तीन सात पांच और क्यू एक रेशियो दो है, यहाँ पे खाली है कौन पांच, यहाँ पे खाली है एक का कब्जा, तीन एकम तीन, सात एकम सात, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस। एम रेशियो क्यू पूछा गया था तो तीन रेशियो दस हो जाएगा। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया ना? बहुत सुंदर। गायब हो गया क्या कोई सा? नहीं, सही है, सही तो चल रहा है। देखो W और X, अगला प्रश्न देखिएगा। W और X एक काम को 40 दिन में, X और Y, देखो इसको ऐसे करते हैं, W और X मिलके 40 दिन में करते हैं। अगर X और Y की बात करें तो ये 60 दिन में करते हैं। आगे W, X और Y तीनों मिलके 30 दिन में करते हैं। 40 60 30 का एलसीएम ले लोगे 120 यूनिट, टोटल काम मान लेते हैं 120 यूनिट, और आप कलर भी चेंज करते हैं। अगर 40 दिन में 120 तो एक दिन में 3, ये 60 दिन में 120 एक दिन में 2, ये 30 दिन में 120 एक दिन में 4। जोड़ेंगे तो देखो अगर हम इन दोनों को जो किससे पूछा गया है, हमसे कहा गया W और Y मिलके उस कार्य को कितने दिन में करते हैं। एक बात बताए, अगर मैं इन तीनों को जोड़ूं तो यहां से हमारा कितना आ जाएगा W plus X plus Y और एक बार X ज्यादा आ जाएगा, ये बराबर 5 यूनिट आ जाएगा। आपको पता है W plus X plus Y चार यूनिट के बराबर है, यानी चार यूनिट प्लस X बराबर पांच, यानी X की वैल्यू आ गई एक, यानी X एक दिन में एक यूनिट, ठीक है, X बराबर एक यूनिट। अब आप इसमें देखो W X Y मिलके चार यूनिट, X एक यूनिट, यानी कि W प्लस Y एक दिन में कितना करता है तीन यूनिट। अगर W और Y एक दिन में तीन यूनिट करते हैं तो 120 यूनिट करने के लिए 120 बटे तीन यानी 40 दिन की आवश्यकता होगी। अगला प्रश्न देख लें, X रेशियो y बराबर ग्यारह रेशियो पांच दिया गया, ठीक है, यानी x की वैल्यू ग्यारह, y की वैल्यू पांच। आपको निकालना, या ऐसे लिख लो x बटे y बराबर ग्यारह बटे पांच। अब आपको x माइनस वाई बटे x plus y componendo dividendo लगा दो, यानी अंश में एक बार हर को घटाओ, ये कितना हो जाएगा x माइनस वाई बटे अंश में हर को जोड़ो x प्लस वाई बराबर ग्यारह माइनस पांच छः, ग्यारह प्लस पांच सोलह, दो तीन छः, दो आठ सोलह, यानी तीन रेशियो आठ हो जाएगा। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया ना, सारी चीजें क्लियर होती चल रही हैं। एक सौ चौदह पे आ जाते हैं। देखो इसको क्या करना है, भिन्न में परिवर्तित करना। अच्छा प्रश्न, देखो अगर इसको भिन्न में परिवर्तित करना है तो आप पहले इसको लिखो, देखो बार बार छोड़ दो, पहले जो संख्या लिखी है उसको लिखो, इकतालीस लिखा। अब एक बात बताओ, कितने अंकों पे बार है? आपने कहा एक अंक पे, तो जिस पे बार नहीं है उसको घटा दो। इसमें से पहले वो संख्या लिखो पूरी पूरी, फिर जिस पे बार नहीं उसको घटा दो, बटे में जितने अंकों पे बार है उतनी बार नौ लिखो, और जितने अंकों पे बार नहीं है डेसिमल से पहले, डेसिमल के बाद, उस पे जीरो लगा। हमने क्या काम करना है, जैसे फोर वन था, अब अगर फोर और वन दोनों पे बार होता तो हम इकतालीस बटे निन्यानवे लिख देते, लेकिन यहाँ पे फोर पे बार नहीं है, तो हमें पहले फोर्टी वन लिखना है, फिर जिस पे बार नहीं उसको इसमें से घटा देना है, तो बटे में नाइन नाइन लिखा, और जितने पे बार नहीं उतना जीरो, यानी कि आपका सैंतीस बटे नब्बे आपका उत्तर हो गया। सिंपल सी बात है, ठीक है। बोलो इसमें कुछ समझना नहीं था, इसको बस थोड़ा सा कॉन्सेप्ट था, अगर आपको वो आता है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं आता तो आपके अपनी बुरी बात है, ठीक है। ये प्रश्न देखो, कहा गया बारह सोलह बारह छियालीस ग्यारह और तैतालीस में क्या संख्या जोड़ी जाए ताकि ये परिणाम समानुपाती हो। देखो हमने क्या कहा, बारह में कुछ जोड़ा गया और छियालीस में कुछ जोड़ा गया, ग्यारह में कुछ जोड़ा गया और तैतालीस में कुछ जोड़ा गया, और ये समानुपाती हो गई, यानी कि ये बराबर। तो देखो इसका ट्रिक क्या है, <clears throat> डिफरेंस अगर लेने जाओगे तो इधर कितना आ जाएगा, चौंतीस का डिफरेंस। इधर अगर डिफरेंस लेने जाओगे तो कितने का डिफरेंस आएगा, तैतालीस में से ग्यारह घटेगा, बत्तीस का डिफरेंस। यानी आप क्या काम करो, अब आप ऐसे चौंतीस और बत्तीस को बराबर बनाने के लिए तो इधर आप गुणा कर दो सोलह से और इधर गुणा कर दो सत्रह से। क्यों? क्योंकि देखो चौंतीस और बत्तीस का एलसीएम लोगे तो दो गुणे सोलह गुणे सत्रह होगा, तो चौंतीस को दो गुणे सोलह गुणे सत्रह बनाने के लिए सोलह से गुणा होगा और बत्तीस को दो गुणे सोलह गुणे सत्रह बनाने के लिए सत्रह से गुणा होगा, और इसके अंश में गुणा करके और आपस में बराबर कर दो, यानी सोलह टाइम्स ऑफ बारह प्लस एक्स यानी सोलह एक्स प्लस एक सौ बानवे बराबर सत्रह टाइम्स ऑफ ग्यारह प्लस एक्स यानी एक सौ सत्तासी प्लस सत्रह एक्स, यानी हमारा एक्स बराबर आ जाएगा एक सौ बानवे माइनस एक सौ सत्तासी पांच। समझ में आया? हमने डिफरेंस लिया, चौंतीस इधर आया इधर बत्तीस, दोनों का एलसीएम लिया, दो गुणे सोलह गुणे सत्रह है। अब अगर हमें चौंतीस को, इस चौंतीस को दो गुणे सोलह गुणे सत्रह बनाना है, किससे गुणा करना पड़ेगा, सोलह से। ऐसे बत्तीस को अगर दो गुणे सोलह गुणे सत्रह बनाना है, किससे गुणा करना पड़ेगा, सत्रह से। सिंपल सी बात है। क्लियर हो गया। अगला प्रश्न देखो, ये देखो, ये अच्छा प्रश्न। अगर आपसे कहा जाए, ये प्रश्न मैंने बहुत शुरू में बताया था कि प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होता है, n plus one by two, ये ध्यान रखना, ठीक। कहा कि नौ के प्रथम पांच विषम गुणकों का औसत निकालो। विषम गुणक क्या होता है?
यानी विषम गुणक क्या होता है, यानी कि नौ पहला हो गया, फिर नौ दूनी अठारह नहीं, नौ तिया सत्ताईस, फिर नौ चौको छत्तीस, नौ सॉरी नौ चौको छत्तीस नहीं, नौ चौको छत्तीस नहीं, नौ पचे पैंतालीस, नौ छके चौवन नहीं, नौ सते तिरसठ, नौ अटे बहत्तर नहीं, नौ नौ इक्यासी। इनका एवरेज निकालो। यानी अगर हम इसमें नौ कॉमन ले लें तो बचा एक प्लस तीन प्लस पांच प्लस सात प्लस नौ, और इसका एवरेज लेना है, कितनी संख्या है पांच, तो नौ सात सोलह पांच इक्कीस तीन चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस पांच से कट जाएगा पांच, नौ पचे पैंतालीस आपका उत्तर हो जाएगा। बोलो क्लियर है? हमने क्या काम किया, औसत विषम गुणजों, विषम गुणजों मतलब कि नौ में एक से गुणा करो, तीन से गुणा करो, पांच से गुणा करो, सात करो, जितने बार कहा जाए, तो एक से शुरू करो, तीन पांच सात नौ, पांच हो गया, और बटे में पांच लगाओ तो नौ सात सोलह पांच इक्कीस और तीन चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस में पांच से डिवाइड करोगे पांच आएगा, और किसका गुणक निकालना है नौ का, तो नौ पचे पैंतालीस आपका उत्तर हो जाएगा। क्लियर। एक सौ सत्रह पे आ गया। यार ये बहुत गंदा बनाया है मैंने, वर्ड में तो बढ़िया चल रहा है, इधर गड़बड़ हो रहा है। कहा गया नौ सदस्यों के एक समूह की औसत आयु बयालीस वर्ष है, नौ सदस्यों के एक समूह की औसत आयु बयालीस वर्ष है, ठीक है। सबसे बड़े सदस्य की आयु अट्ठावन वर्ष है, देखो बयालीस उनकी औसत आयु चल रही थी, सबसे बड़ा वाला अट्ठावन साल। कहा गया इसको निकाल दे, मर गया बेचारा, तो ये कितना ज्यादा लेके बैठा था, सोलह ईयर्स इसकी औसत से ज्यादा थी। इसके जाने के बाद हमारा सोलह ईयर्स कम हो जाएगा, लेकिन पहले नौ लोग थे, अगर इसको निकाल दिया तो अभी कितना बचा, आठ लोग। ये जो सोलह कम था, सोलह इसके जाने से कम हुआ है, ये आठ लोगों पे बैलेंस होगा। यानी ये जो सोलह लेके ज्यादा लेके बैठा था, ये अब सोलह लेके, मतलब सोलह ये, ये इसके सोलह लाने के बाद हमारा बैलेंस हो रहा था, तो ये जब चला गया तो हमारे पास सोलह निगेटिव, तो सोलह की रिक्ति तो हो गई, और वो आठ लोगों पे बटना है, तो आठ लोगों पे लोगों पे अगर सोलह बटेगा तो सोलह बटे आठ यानी कि दो दो कम कर देगा, यानी औसत पहले कितना था बयालीस, अभी दो कम कर देगा तो कितना हो जाएगा चालीस। क्लियर हो गया। कहा गया एक निश्चित यात्रा का एक तिहाई भाग चौबीस से, एक चौथाई भाग छत्तीस से और शेष भाग, तो एक तिहाई चला गया, एक चौथाई चला गया, यानी कि देखो टोटल कितना ट्रेवल कर चुके हैं, एक बटे तीन इधर, एक बटे चार इधर, यानी कि सात बटे बारह ट्रेवल कर चुके हैं, यानी अब पांच बटे बारह हिस्सा बचा हुआ। पांच बटे बारह को साठ से जाते हैं, ठीक है। अब आप ऐसे देखो ना, चौबीस छत्तीस और साठ का एलसीएम ले लो, चौबीस और छत्तीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस होगा, नहीं चार सौ अस्सी होगा, ठीक है। यानी कि इसका एलसीएम कितना हो जाएगा चार सौ अस्सी, और चार सौ अस्सी और साठ का एलसीएम चार सौ, ये मान लो कि चार सौ अस्सी किलोमीटर टोटल दूरी थी, तो चार सौ अस्सी का एक तिहाई भाग एक सौ साठ को हो गया चौबीस से, तो एक सौ साठ को चौबीस से गया, फिर एक चौथाई भाग एक सौ बीस को छत्तीस से गया, तो एक सौ बीस बटे छत्तीस, और शेष भाग यानी कि दो सौ अस्सी चल चुका है, दो सौ को साठ से गया, तो आपकी पूरे यात्रा के लिए औसत चाल, तो टोटल डिस्टेंस अपॉन टोटल, तो आप यहाँ सॉल्व करोगे चौबीस छत्तीस और साठ का एलसीएम, पहले इसको काट लो, तो ये किससे कट रहा है आठ से, आठ तिया चौबीस, आठ से बीस बटे तीन हो गया, ये किससे कट रहा है बारह से, बारह तिया छत्तीस, बारह धाम में, ये किससे कट रहा है बीस से, बीस तिया साठ, बीस धाम में, तो दस बटे तीन, दस बटे तीन, बीस बटे तीन, यानी बीस बीस चालीस बटे तीन, यानी कि चार सौ अस्सी बटे चालीस।
बटे तीन, तो चालीस से कटेगा बारह, बारह तिया छत्तीस, आपका आंसर आ जाएगा। मेरे हिसाब से तो ये भी निकालने की जरूरत नहीं थी, आप एक तिहाई को चौबीस से ऐसे करके कर सकते थे, बट चलो कोई नहीं। देखो यहाँ पे क्या दिया गया, फाइव एम प्लस एन बटे फाइव एम माइनस एन बराबर पांच बटे दो है। अब कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दो, यानी अंश में हर को जोड़ो तो ये दस एम, अंश में से हर को घटाओ टू एन, सेम इधर कर दो सात माइनस पांच माइनस दो तीन, तो एम बटे एन ये पांच हो गया, ये एक हो गया, इधर आ जाएगा, यानी यहाँ से एम बटे एन बराबर ये पांच, ये वाला जो पांच है इधर तीन में गुणा हो जाएगा, यानी सात बटे पांच जाएगा। एम बटे एन कितना हो जाएगा, सात बटे पांच, क्लियर हो गया। एक क्रॉकरी का अंकित मूल्य पंद्रह हजार चार सौ, उस पर बारह परसेंट की छूट दी जा रही थी। हर्ष ने दूसरी छूट पाके दस हजार एक सौ चौसठ में खरीदी। देखो ऐसे समझो, पंद्रह हजार चार सौ की कोई वस्तु थी, बारह परसेंट का तो ऐसे डिस्काउंट था, यानी अठासी परसेंट में मिलनी थी, यानी इसको बाईस बटे पच्चीस में ऑलरेडी मिलनी थी, और कुछ और डिस्काउंट मिला, या मान लो एक्स परसेंट का मिला, और वो वस्तु कितने की पड़ी, दस हजार एक सौ चौसठ की पड़ी। तो एक्स की वैल्यू निकालनी, देखो पहले एक जीरो दो जीरो एक जीरो दो जीरो हटा दो, ठीक है। एक सौ चौवन किससे कटता है, सात से कटेगा, सात से कट जाएगा, सात एक सात दूना चौदह, सात दूनी चौदह, सात से काटोगे सात इक्यानवे सात, सात चौको अट्ठाईस, सात पच्चीस पैंतीस, चौदह सौ बावन हो जाएगा। बाईस से कटेगा ये, बाईस से काट के देख लेते हैं, बाईस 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 छक्के एक सौ बत्तीस, बाईस छक्के एक सौ बत्तीस, फिर इस वाले बाईस से काट दो, बाईस तिया छाछठ, यानी आपका आया कितना, सौ माइनस एक्स बटे पच्चीस बराबर तीन, यानी हमारा यहाँ से हो गया सौ माइनस एक्स बराबर पच्चीस तिया पचहत्तर, यानी हमारा एक्स बराबर कितना हो गया पच्चीस। क्लियर। तो अगला डिस्काउंट कितने का मिला, पच्चीस परसेंट का। कहा कि किसी भी धनराशि पर पहले वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज छह सौ, दूसरे वर्ष, देखो दूसरे वर्ष के लिए क्या होता है, मैंने आपको क्या बताया कि जो कंपाउंड इंटरेस्ट होता है वो जैसे पहले ए मिला, अगले साल ए तो मिलेगा ही और साथ में ए पे ए परसेंट मिलेगा, यानी कि पहले साल मान लो छह सौ मिला तो दूसरे साल भी छह सौ मिलना चाहिए, लेकिन ये साठ एक्स्ट्रा क्यों मिला, क्योंकि ये छह सौ पे ब्याज, और छह सौ पे अगर एक साल का ब्याज साठ रुपए मिलता है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो गया, दस परसेंट। अरे देखो छह सौ पहले साल मिलता और दूसरे साल भी छह सौ मिलना चाहिए, लेकिन साठ रुपए एक्स्ट्रा मिला। साठ क्या होता है, इस छह सौ पे आर परसेंट रेट से ब्याज, यानी कि ब्याज पे ब्याज, इस छह सौ पे साठ ब्याज लेने के लिए कितना परसेंट होना चाहिए, दस परसेंट, तो वही रेट ऑफ इंटरेस्ट हो गया, समझ रहे हो। यानी कि ये छह सौ मिलता, अगले साल भी अगर छह सौ मिलता तो कोई बात नहीं, सिंपल इंटरेस्ट था, लेकिन साठ रुपए ज्यादा मिला। साठ क्यों ज्यादा मिला, क्योंकि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट उससे छह सौ पे यानी आर परसेंट छह सौ का मिला, छह सौ का आर परसेंट साठ है, यानी आर बराबर दस हो गया। क्लियर हो गया। सागर किसी धनराशि पर दो वर्ष के लिए छह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज दो वर्ष में नौ सौ साठ रुपए, यानी एक वर्ष का चार सौ अस्सी हो गया। अगर किसी चीज का छह परसेंट चार सौ अस्सी है, वो वस्तु आठ हजार, मतलब छह परसेंट चार सौ अस्सी यानी एक परसेंट अस्सी, हंड्रेड परसेंट नौ। तो क्या गया, समान अवधि पे समान ब्याज दर से क्या निकालना है, चक्रवृद्धि ब्याज का। अब देखो छह परसेंट की रेट से दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज कितना हो जाएगा, छह प्लस छह प्लस छह गुणे छह बटे सौ, यानी कि जीरो पॉइंट तीन छह परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा। तो जीरो पॉइंट तीन छह परसेंट इसका निकाल लो, इसका एक परसेंट अस्सी, तो पॉइंट तीन परसेंट चौबीस।
अरे सीधे गुणा कर दो यार, यहाँ पे लिख लो अस्सी गुणे जीरो पॉइंट तीन छः, यानी कि आठ गुणे तीन दशमलव छः, यानी कि अट्ठाईस दशमलव आठ मेरे हिसाब से हो जाएगा, यानी अट्ठाईस दशमलव आठ रुपये और ब्याज मिलेगा, नौ सौ साठ के एक्स्ट्रा अट्ठाईस दशमलव आठ, बस सिंपल सी बात है। तो ये थे भैया अपने 122 प्रश्न जो हमने करने थे, ठीक है। और आई होप आपको सारे प्रश्न समझ में आ गए होंगे। अगर समझ में आ गए हैं तो आपको क्या काम करना है भैया, अपने चैनल पे कुछ प्लेलिस्ट है स्टार बैच, ठीक है, स्टार बैच प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके वो देखें और कितना समझ में आता है कितना नहीं समझ में आता वो स्टार बैच का एडवांस मैथ्स सारी चीजें कर, कवर करने के बाद आपको पता चलेगा। आई होप आपको सारा सब कुछ मजा आया हो। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, Telegram Channel की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लेना। और बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all. लगातार क्लास रिकॉर्ड करते करते दिमाग खराब हो गया, bye bye, love you all.